दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है Unacademy के इस प्लेटफॉर्म Unacademy Abhiyaan पर। आ, हमारी क्लास 9 बजे नहीं हो पाई, उसका सिर्फ एक कारण था कि पीपीटी एरर हो गया था, जिसकी वजह से मैं पिछले 3-4 घंटे से लगातार पीपीटी को ठीक कर रहा था। यही कारण है कि ये क्लास हमें 11 बजे ही करनी पड़ी। चलिए दोस्तों, क्लास को शुरू करते हैं। तो पिछली क्लास में आपको याद होगा, लूसेंट की पिछली क्लास तक हमने मौर्य साम्राज्य के राजाओं के बारे में जाना था। हमने देखा था कि मौर्य साम्राज्य के जो तीन सबसे महान राजा हुए, जिसमें पहला नाम आता है चंद्रगुप्त मौर्य का, दूसरा नाम आता है बिंदुसार का, नाम आता है अशोक का। इन तीनों के बारे में हमने कुछ बेसिक बातें जानी थी। तो पहले हम इन बातों को रिवाइज करते हैं और फिर दोस्तों आज की क्लास में हम मौर्यकालीन प्रशासन, उनकी सैन्य व्यवस्था, उनका न्याय प्रशासन, अर्थव्यवस्था, सामाजिक जीवन और स्थापत्य कला के बारे में कुछ बातें जानेंगे। इस टॉपिक में मैंने कुछ चीज़ें लूसेंट के बाहर से जोड़ी हैं। इसका एक ही रीज़न ये है कि यहाँ से जो प्रश्न बनते हैं वो सारे के सारे प्रश्न लूसेंट से कवर नहीं हो रहे थे और हमारा पर्पस सिर्फ ये नहीं है कि हम लूसेंट को ही पढ़ते चलें, हमें प्रश्नों को भी देखना है। तो कुछ टॉपिक मैंने बाहर से भी इसमें जोड़े हैं, तो प्लीज़ ध्यान से आपको ये लेक्चर देखना है, उससे भी ध्यान से आपको पीडीएफ पढ़ना है। तो चलिए दोस्तों टॉपिक को शुरू करते हैं। ओके, तो सबसे पहले कल हमने चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में कुछ बातें जानी थी। मेरे साथ आप चीजों को रिवाइज कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिएगा, ठीक है। जल्द ही यहाँ पर मैं कमेंट के लिए एक पूरा सेटअप लगवा रहा हूं, तब तक आप कमेंट में आंसर कीजिए। मान लीजिए कि मैं आपके कमेंट देख रहा हूं। तो चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में जो पहला पॉइंट हमने पढ़ा था वो ये पढ़ा था कि ये मौर्य साम्राज्य के संस्थापक थे। He was the founder of Mauryan empire और इन्होंने नंद वंश के अंतिम शासक, नंद डायनेस्टी के लास्ट रूलर घनानंद को मार करके मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। फिर हमने ये देखा था कि इनके जो प्रधानमंत्री थे या फिर कहा जाए कि इनके गुरु थे, उनका नाम चाणक्य था। इनको विष्णुगुप्त और कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है। और चाणक्य के द्वारा एक किताब की रचना की गई और किताब का नाम है अर्थशास्त्र। और अर्थशास्त्र मौर्य साम्राज्य की जानकारी का एक प्रमुख स्रोत माना जाता है। इससे हमें मौर्य काल के प्रशासन, समाज और अर्थव्यवस्था की जानकारी। तीसरी बात हमने ये देखी थी कि चंद्रगुप्त मौर्य का एक युद्ध हुआ था सेल्यूकस निकेटर के साथ। सेल्यूकस निकेटर के साथ युद्ध हुआ था। उस युद्ध में सेल्यूकस निकेटर को चंद्रगुप्त मौर्य ने हरा दिया था और जब हराया था तो सेल्यूकस ने अपनी बेटी कार्नेलिया की शादी जो है वो चंद्रगुप्त मौर्य से कर दी थी। और चंद्रगुप्त मौर्य को जो पश्चिम उत्तर भारत वाला इलाका है, जिसमें कांधार पंजाब के इलाके आते हैं, काबुल का इलाका आता है, वह चंद्रगुप्त मौर्य को दे दिया था। ठीक, इसके बाद हमने यह भी देखा था कि चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म के अनुयायी थे और जैन धर्म का, जैन धर्म के अनुयायी होने के कारण जो इन्होंने अपना जीवन त्यागा वो संलेखना विधि के द्वारा त्यागा और इन्होंने अपने जीवन का त्याग श्रवण बेलगोला वाले स्थान पर किया। चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में जब विशाख दत्त ने एक किताब लिखी, विशाख दत्त की किताब का नाम है दोस्तों मुद्रा राक्षस, और मुद्रा राक्षस में विशाख दत्त ने चंद्रगुप्त को निम्न कुल का बताया है। हालांकि बहुत सारे अलग-अलग नाम चंद्रगुप्त मौर्य के दिए गए हैं। तो ये कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन है जो चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में हमें पता होनी चाहिए। इन्होंने जीवन का अंतिम समय जैन धर्म की संलेखना पद्धति के द्वारा अपने जीवन का त्याग किया, अंतिम समय श्रवण बेलगोला में बिताया और जैन धर्म की दीक्षा भद्रबाहु नाम के गुरु से इन्होंने ली थी। ठीक, ये तो हो गई चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में सारी जरूरी बातें। राजधानी पाटलिपुत्र थी। इसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र बिंदुसार मौर्य वंश का शासक बना। और बिंदुसार के बारे में तीन चार बातें हमने देखी थी कि अगर इनके नामों की चर्चा करें तो इन्हें एक अमित्र घात नाम के नाम से जाना गया है, अमित्र घात कहा गया है, ठीक है। दूसरा इन्हें भद्र, इन्हें सहसेन कहा गया है, तो जैन ग्रंथ है उसमें सहसेन के नाम से कहा गया है। और एक बौद्ध भिक्षु हैं तारानाथ, तो तारानाथ ने इनके बारे में कहा है कि ये 16 राज्यों के विजेता हैं। तो अलग-अलग नामों से इन्हें जाना गया है, तो इन्हें अमित्रघात भी कहा गया है, जैन धर्म में इनको सहसेन के नाम से जाना गया है। याद रखेंगे दोस्तों, बिंदुसार के बारे में एक ही पॉइंट आपको यहाँ पर याद रखना है कि बिंदुसार आजीवक संप्रदाय के अनुयायी थे। किसके अनुयायी थे? आजीवक संप्रदाय के अनुयायी थे। आजीवक सेक्ट को ये फॉलो करते थे। और आजीवक संप्रदाय की जो स्थापना है वह भी आप याद रखेंगे कि वो मोखली पुत्र, ठीक है, गोसाल के द्वारा की गई थी। मोखली पुत्र गोसाल के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। इसके बाद फिर हमने देखा था कि बिंदुसार के जो पुत्र हैं उनका नाम था अशोक, और अशोक ना सिर्फ मौर्य साम्राज्य के बल्कि भारत के महानतम राजाओं में से एक है। तो अशोक के बारे में पहली इंफॉर्मेशन, अशोक के पिता का नाम दोस्तों बिंदुसार था, ठीक है, सारी बातें याद करते जाइएगा। अशोक की माता का नाम शुभद्रांगी था, शुभद्रांगी। और ये जानकारी कहां से मिलती है सर हमको? तो ये जानकारी आपको याद रखना है, एक बौद्ध ग्रंथ है, ये भी प्रश्न पूछा गया है, एक बौद्ध ग्रंथ है दिव्यावदान। तो दिव्यावदान से आपको ये इंफॉर्मेशन मिलती है कि अशोक के पिता का नाम बिंदुसार था और अशोक की माता का नाम शुभद्रांगी था। तीसरा पॉइंट आप याद रखेंगे कि अशोक लगभग 269 बीसी में मौर्य साम्राज्य बनता है, मौर्य सम्राट बनता है। उससे पहले अशोक अवंती का राज्यपाल था। राज्यपाल भी कह सकते हैं आप, युवराज भी कह सकते हैं आप, अवंती का चीफ मिनिस्टर या मुख्यमंत्री या अवंती का शासक भी कह सकते हैं। इसके बाद अशोक के जो नाम है, तो गुर्जरा जो अभिलेख मिला, मास्की जो अभिलेख मिला है, तो इस अभिलेख में अशोक के नाम से ही जाना गया है। अगर आप पुराणों की बात करें तो पुराणों में दोस्तों क्या कहा गया है? अशोक वर्धन कहा गया है, ठीक है। और कुछ अभिलेखों में देवनाम पियदस्सी भी कहा गया है। क्या कहा गया है? देवनाम पियदस्सी भी कहा गया है। कर्नाटक में भी एक अभिलेख मिला है। कर्नाटक के अभिलेख में रानियो अशोक या राजा अशोक के नाम से संबोधित किया गया है। भाब्रू जो अभिलेख है, भाब्रू एडिक्ट में अशोक ने अपने आप को कहा है कि वह मगध का राजा है। तो अशोक के अलग-अलग नाम भी आपको देखने के लिए मिलते हैं। दोस्तों अशोक की जब भी बात की जाती है तो अशोक के जीवन की जानकारी हमको अभिलेखों से मिलती है, एडिक्ट से मिलती है। और अशोक के समय तीन प्रकार के अभिलेख हैं, तीन प्रकार के एडिक्ट हैं। एक है शिलालेख, जिसको रॉक एडिक्ट कहा जाता है, मतलब आपने एक चट्टान ली और उस चट्टान को पहले आपने प्लेन किया और प्लेन करने के बाद उस पर कुछ बातें आपने लिख दी। दूसरा है स्तंभ लेख, जिसको पिलर एडिक्ट कहा जाता है। इसका मतलब होता है कि पहले आपने एक पिलर बनाया, अर्थात आपने एक खंबा बनाया, फिर उस पर आपने कुछ जानकारी लिख दी। और तीसरा होता है गुहा अभिलेख, जिसे केव एडिक्ट कहा जाता है, गुफाओं के अंदर जाकर के आपने कुछ जानकारी लिख दी। तो ऐसा ही एक बहुत महत्वपूर्ण अभिलेख है जिसे कहा जाता है जूनागढ़ अभिलेख। हालांकि इसमें ज्यादातर चीजें रुद्रदामन के द्वारा लिखवाई गई हैं, लेकिन जूनागढ़ अभिलेख से, जो कि जूनागढ़ अभिलेख है, इसके बारे यहां से बहुत सारी जानकारी मिलती है। पहली चीज तो यह है कि जूनागढ़ अभिलेख संस्कृत भाषा का सबसे बड़ा अभिलेख है। जब हम शक शासकों के बारे में बात करेंगे, सीथियन रूलर्स के बारे में हम बात करेंगे, तो वहां इसकी बात कर रहे होंगे। फिलहाल याद रखना कि रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख संस्कृत भाषा का सबसे बड़ा अभिलेख है और यह गद्य और पद्य दोनों ही शैलियों में पाया जाता है और इसे चंपू शैली में लिखा गया है। देखिए, रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख में एक झील का जिक्र है जिसे सुदर्शन झील कहा जाता है। सुदर्शन झील का निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य के जो गवर्नर रहे हैं पुष्यगुप्त, उन्होंने करवाया था। फिर अशोक ने इसको रिकंस्ट्रक्ट करवाया और रुद्रदामन ने भी इसको रिकंस्ट्रक्ट करवाया। तो कई बार पूछ लिया जाता है कि सुदर्शन झील की जानकारी कहां से मिलती है, तो रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से आपको ये इंफॉर्मेशन मिलती है। सुदर्शन झील कहां पर स्थित है, तो सौराष्ट्र वाले इलाके में सुदर्शन झील स्थित देखने के लिए आपको मिलेगी। दोस्तों अशोक से जुड़ी हुई दो तीन बातें और हैं। अशोक के धर्म के बारे में भी काफी सारे प्रश्न बनते हैं, क्योंकि अशोक को बौद्ध धर्म के सबसे बड़े प्रचारक के रूप में जाना जाता है। तो अशोक के धर्म के बारे में जो पहला पॉइंट कहा जाता है वो ये है कि अशोक प्रारंभ में शुरुआत में ब्राह्मण धर्म को फॉलो करता था, ऐसी जानकारी महावंश नाम के एक ग्रंथ से आपको मिलती है। फिर राजतरंगिणी, जो कि कल्हण ने लिखी थी, संस्कृत भाषा में इतिहास की पहली पुस्तक है। राजतरंगिणी में कहा गया है कि अशोक शैव धर्म का उपासक था, लेकिन बौद्ध ग्रंथों में कहा गया है, बौद्ध साहित्य में कहा गया है और अहरोर अभिलेख में कहा गया है कि अशोक बौद्ध धर्म का उपासक था और उपगुप्त नाम के उपगुप्त नाम के एक बौद्ध भिक्षु ने अशोक को बौद्ध धर्म की शिक्षा और दीक्षा दिलवाई थी। तो यहां से भी एक प्रश्न बनता है कि अशोक को बौद्ध धर्म की शिक्षा किसने दिलाई? तो उपगुप्त नाम के व्यक्ति ने अशोक को बौद्ध धर्म की शिक्षा दिलाई। सर, क्या अशोक बौद्ध बन के यहीं पर रुक गया? नहीं दोस्तों, जैसे ही अशोक ने बौद्ध धर्म धारण किया वह इससे बहुत ज्यादा प्रभावित हुआ और पूरी दुनिया में इसको फैलाने का बीड़ा उसने उठा लिया, अर्थात बौद्ध धर्म का बहुत ज्यादा प्रचार प्रसार किया। बौद्ध ग्रंथ कहते हैं कि बौद्ध धर्म को आगे बढ़ाने के लिए अशोक ने चौरासी हजार स्तूपों का निर्माण कराया। अशोक ने अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा, पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को श्रीलंका अर्थात सिलोन वाले इलाके में भेजा ताकि वहां पर बौद्ध धर्म का प्रचार किया जा सके। ठीक है, इसके अलावा भी उसने कई प्रकार के स्तूपों का निर्माण करवाया। इसी के समय बौद्ध संगति का आयोजन किया गया पाटलिपुत्र वाले इलाके में, बुद्धिस्ट काउंसिल को ऑर्गेनाइज किया गया। तो इस तरह से अशोक के बारे में हमने धर्म के बारे में यह जानकारी ली थी। अब होता यह है कि अशोक सारे धर्मों का अध्ययन कर रहा है। ऐसा नहीं है कि अशोक सिर्फ बौद्ध धर्म के बारे में बात कर रहा है। अशोक ने सारे धर्मों का अध्ययन किया और सारे धर्मों का अध्ययन करने के बाद उसने सोचा कि यार सभी धर्मों में कुछ अच्छी बातें हैं, तो जितनी भी अच्छी बातें थीं तो सभी नैतिक नियमों का, सभी नैतिक नियमों की एक संहिता का निर्माण किया, एक कोड बनाया उसने कुछ इथिकल रूल का या कुछ मोरल रूल का एक कोड बनाया जिसे मोरल रूल ऑफ कंडक्ट भी कहा जा सकता है। और नैतिक नियमों की इस संहिता को क्या कहा गया दोस्तों? इसे कहा गया कि ये अशोक का धम्म है और इसकी जानकारी हमें अशोक के ग्यारहवें शिलालेख से मिलती है। 11 नंबर के रॉक एडिक्ट से हमको इसकी इंफॉर्मेशन मिलती है। तो अशोक का धम्म कुछ नहीं बल्कि नैतिक नियमों का एक संकलन है। It is a code of a moral rule जो कि एक व्यक्ति को अपनाने चाहिए अगर वो बेहतर जीवन चाहता है। अशोक के जीवन की आखिरी बड़ी जो घटना है जिसका हमने कल उल्लेख किया था वो है कलिंग विजय।
ठीक है, तो इसके बारे में पहला पॉइंट हमने यही देखा था कि कलिंग जो है वो उड़ीसा में, हाँ दक्षिण उड़ीसा में स्थित एक राज्य था। ठीक है, कलिंग दक्षिण उड़ीसा में स्थित एक राज्य था। तो कलिंग पर अशोक ने आक्रमण किया और आक्रमण के बाद इसने कलिंग को जीत भी लिया। लेकिन ये कहा जाता है बौद्ध ग्रंथों में कि कलिंग में इतनी ज्यादा हिंसा हुई, इतनी ज्यादा हिंसा हुई कि अशोक ने अपने हृदय परिवर्तन कर लिया और उसने जो अपनी नीति थी, युद्ध की नीति को छोड़ करके शांति की नीति का पालन किया। पुराने जमाने में युद्ध की नीति को कहा जाता था भेरी घोष। भेरी घोष का मतलब होता है पॉलिसी ऑफ वॉर। तो उसने भेरी घोष को छोड़ करके धर्म घोष को अपना लिया। तो ये सारी बातें हमने पढ़ी थी और कलिंग युद्ध की जानकारी अशोक के तेरहवें शिलालेख से मिलती है, थर्टीन नंबर के एडिक्ट से मिलती है। मुझे बताइए दोस्तों, क्या यहां तक आपको सारी बातें क्लियर हैं? क्या यहां तक सारी बातें आपको समझ में आई? प्लीज बताइए, फिर हम आगे बढ़ेंगे, अगले पार्ट को शुरू करेंगे। सारा रिवीजन हो गया। तो कल कुछ प्लस के दोस्तों ने कहा था कि सर यहाँ पर रिवीजन नहीं करा रहे हैं आप, तो मैंने कहा नहीं यार, अपन पंद्रह मिनट में रिवीजन कर लेंगे, कोई बात नहीं है। ठीक है, हमारे पास ऐसा तो नहीं है कि समय की कमी, पंद्रह मिनट रिवीजन भी कर लेंगे। अब सब लोग के, अब तो कोई शिकायत नहीं है आप लोगों को, ठीक है, ऑल गुड। तो अब आगे बढ़ा जाए दोस्तों, थोड़ी सी लंबी क्लास है आज की, साथ में बने रहना, ठीक है, थोड़ी सी लंबी क्लास है, साथ में बने रहना आप लोग। नहीं यार, ठीक है, चलो तो शुरू करते हैं, आगे बढ़ते हैं क्लास में। चलिए, तो यहां तक तो सारी बातें क्लियर हैं। अब हमें अगले टॉपिक को पढ़ते हैं, आगे बढ़ाते हैं टॉपिक को। अब सबसे पहले हमें यह देखना होगा कि अशोक तक तो मौर्य साम्राज्य में सारी बातें बहुत अच्छे तरीके से चल रही हैं। अशोक के समय तक आते आते मौर्य साम्राज्य अपने सबसे बड़े रूप को ग्रहण कर चुका है और वो अपने पीक पर है। लेकिन दोस्तों होता यह है कि अशोक के बाद जितने भी शासक आते हैं तो वह शासक मौर्य साम्राज्य को आगे नहीं बढ़ा पाते हैं और बहुत जल्दी मौर्य साम्राज्य का पतन हो जाता है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे परवर्ती मुगल शासकों के बारे, परवर्ती मौर्य शासकों के बारे में। सबसे पहले हम पढ़ेंगे लेटर मौर्यन रूलर्स के बारे में। और परवर्ती शासकों के बारे में सिर्फ एक बात आपको याद रखनी है। देखिए, परवर्ती का मतलब क्या होता है कि पीछे के मौर्य शासक, प्रमुख शासक हो गए चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार और अशोक। फिर इसके बाद जो शासक आए दोस्तों, उन्होंने कोई महत्वपूर्ण काम नहीं किया, उन्होंने कोई इंपॉर्टेंट वर्क नहीं किया। अशोक के बाद धीरे-धीरे साम्राज्य का विघटन होता चला गया। अशोक के बाद धीरे-धीरे जो एम्पायर है उसका डिक्लाइन होता चला गया। तो हमें सारे परवर्ती शासकों के बारे में नहीं पढ़ना है, हमें सिर्फ ये याद रखना है कि मौर्य का अंतिम शासक कौन था, Who was the last ruler of Mauryan Empire। तो मौर्य साम्राज्य का अंतिम शासक दोस्तों बृहदत्त था और बृहदत्त को उसके सेनापति पुष्यमित्र शुंग के द्वारा 185 ईसा पूर्व में मार दिया जाता है। और इसके बाद मगध में, याद रखेंगे मैं भारत नहीं कह रहा हूं, इसके बाद मगध में एक नए वंश का प्रारंभ होता है जिसे शुंग वंश कहा जाता है। अब देखो, आपके दिमाग में थोड़ा सा डाउट आ रहा होगा कि सर आपने कहा था कि मौर्य साम्राज्य पूरे भारत में फैला हुआ है, फिर आप यहां यह क्यों कह रहे हैं कि पुष्यमित्र शुंग ने मगध वाले इलाके में शुंग वंश की स्थापना की। इसका कारण यह है दोस्तों कि जब अशोक सम्राट था तो उस समय मौर्य साम्राज्य पूरे भारत वाले इलाके में फैला हुआ था, लेकिन उसके बाद धीरे-धीरे साम्राज्य का डिक्लाइन होता चला गया, धीरे-धीरे साम्राज्य का पतन होता चला गया। और देखिए इतिहास में एक प्रवृत्ति आपको लगातार देखने के लिए मिलेगी, वो प्रवृत्ति ये रहेगी, दो मिनट समझ लीजिए इस बात को। जैसे मान लीजिए कि यहां पर चार बड़े-बड़े राज्य हैं, एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं, यहां पर एक राजा है ए, यहां पर है बी, यहां पर है सी और यहां पर है डी। एक समय हमने देखा कि भैया ये जो ए नाम का राजा है ये बहुत ज्यादा पावरफुल हो गया और इसने क्या किया, इसने बी पर भी कब्जा कर लिया, इसने डी पर भी कब्जा कर लिया और इसने सी पर भी कब्जा कर लिया। अब जब तक ये ए नाम का राजा था तो बी, सी और डी इसके कंट्रोल में रहे आए, लेकिन जब ए मर गया तो उसका बेटा आया या उसकी बेटी आई, तो इसके बाद क्या हुआ, वो उतने काबिल नहीं थे, उनमें इतनी ज्यादा कैपेसिटी नहीं थी, तो उसके बाद बी वापस चला गया, बी धीरे से स्वतंत्र हो गया, ऐसे सी स्वतंत्र हो जाएगा और फिर डी स्वतंत्र हो जाएगा। तो ये आपको हिस्ट्री में कंटिन्यूअस एक चीज देखने के लिए मिलेगी। एक राजा आएगा वो सारे राज्यों को मिला देगा, फिर जब वो राजा जाएगा तो फिर सारे राज्य स्वतंत्र हो जाएंगे, फिर राज्य मिलेंगे, फिर स्वतंत्र होंगे। ये बैक टू बैक आपको स्टोरी देखने के लिए मिलेगी जब आप भारतीय इतिहास का अध्ययन करते हैं। तो देखिए जब बृहदत्त तक शासन पहुंचा, जब बृहदत्त जो कि अंतिम शासक है, तो यहां तक आते आते मौर्य साम्राज्य का विघटन हो चुका था और बहुत छोटे से क्षेत्र में ही मौर्य साम्राज्य बचा था। इसीलिए पुष्यमित्र शुंग ने जब बृहदत्त की हत्या की तो उसने दोस्तों क्या किया, मगध वाले इलाके में शुंग वंश का आरंभ कर दिया। ठीक है, अब सवाल ये पैदा होता है कि सर ये बताइए इतना बड़ा साम्राज्य आखिरकार खत्म कैसे हो गया, इतना बड़ा एक एम्पायर था उसका सडन डिक्लाइन कैसे हो गया? तो सडन डिक्लाइन नहीं होता है, ये प्रोसेस होती है। इसका सबसे बड़ा जो कारण था दोस्तों वो होता है अयोग्य उत्तराधिकारी। ये हर जगह होता है। इसका सबसे बड़ा जो रीजन होता है वो होता है अनडिजर्विंग सक्सेशन। अशोक के बाद, सम्राट अशोक के बाद जितने भी मौर्य शासक हुए उसमें से कोई भी इतना काबिल नहीं था, किसी में इतनी कैपेसिटी नहीं थी कि वो इतने बड़े साम्राज्य को संभाल सके। इसका और दूसरा कारण भी है। देखिए सबसे बड़ा कारण तो यही है, लेकिन दूसरे कारण भी है। दूसरे कारणों में दोस्तों आता है अत्यधिक केंद्रीकृत शासन, हाईली सेंट्रलाइज्ड गवर्नेंस। आज हम मौर्य प्रशासन के बारे में पढ़ने वाले हैं। जब हम मौर्य प्रशासन के बारे में पढ़ेंगे तो आप ये देखोगे कि जितनी भी पावर है वो पूरी की पूरी पावर सेंट्रल के पास होती है, वो पूरी की पूरी पावर राजा के पास थी। सर इसमें क्या प्रॉब्लम है? अगर पूरी पावर राजा के पास है तो इसमें क्या प्रॉब्लम है? इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है मेरे दोस्त कि आपने एक इंसान को पूरी की पूरी पावर दे दी। अब अगर एक इंसान के पास पूरी पावर है, इसका मतलब एक इंसान के पास ही पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो अगर ये इंसान योग्य नहीं है, अगर ये व्यक्ति कैपेबल नहीं है, तो ना सिर्फ सेंट्रल में डिक्लाइन होगा बल्कि पूरा सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा, पूरी की पूरी व्यवस्था का ही दोस्तों क्या हो जाएगा, पतन हो जाएगा। यही कारण है कि एक कारण माना जाता है अत्यधिक केंद्रीकृत शासन, हाईली सेंट्रलाइज्ड गवर्नेंस, इसका एक बहुत बड़ा रीजन है। तीसरा कारण जो है, जो कि एच सी रायचौधरी नाम के इतिहासकार ने बताया, वह बताया ब्राह्मणों की प्रतिक्रिया। सर ब्राह्मणों की प्रतिक्रिया कैसे आ गई? ब्राह्मणों की प्रतिक्रिया ऐसे शुरू होती है कि जब अशोक था तो अशोक ने बौद्ध धर्म को अपनाया, हालांकि दूसरे धर्मों का अपमान नहीं किया। हमने कल देखा था कि अशोक ने आजीविकों के लिए बिहार में बराबर की गुफाओं में चार गुफाओं का निर्माण करवाया था। एक का नाम था कर्ज, एक था चौपर, एक था सुदामा और एक थी विश्व झोपड़ी। तो उसने चार गुफाओं का निर्माण करवाया था। लेकिन दोस्तों बौद्ध धर्म को प्रायोरिटी दी जाने लगी, उसको प्राथमिकता दी जाने लगी, तो जो ब्राह्मणवादी तत्व थे उनको इस बात का बुरा लगा और कहा जाता है कि उन्होंने गुटबाजी की, क्योंकि पुष्यमित्र शुंग ब्राह्मण थे दोस्तों, और शुंग जो है वो ब्राह्मण थे और उसी के साथ ब्राह्मण वंश की शुरुआत हो जाती है, ब्राह्मण राज्यों का शासनकाल शुरू हो जाता है। ठीक है, तो ये भी कहा जाता है कि ब्राह्मणों की प्रतिक्रिया भी मौर्य साम्राज्य के पतन में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर रही थी। तीसरा एक रहेगा करों की अधिकता और आर्थिक समस्याएं, excess of tax and economic problem, ये भी हर जगह आपको देखने के लिए मिलेगा।
ये प्रॉब्लम भी आपको हर जगह देखने के लिए मिलेगी। देखो दोस्त, होता यह है जब शुरुआत में एक प्रशासन आता है और अगर सारी चीजें अच्छी चल रही हैं तो व्यापार भी अच्छा होगा, व्यापार अच्छा होगा, आपके पास टैक्स ज़्यादा आएगा, एग्रीकल्चर भी सही चल रहा है, करप्शन भी कंट्रोल में रहेगा, तो सारी चीजें बहुत अच्छे तरीके से चलती हैं। लेकिन जैसे ही एक केंद्रीकृत शासन में, एक सेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट में रूलर वीक हो जाता है, कमजोर शासक हो जाता है, तो व्यापार भी खत्म होने लगता है, एग्रीकल्चर पर भी उसका दुष्प्रभाव पड़ने लगता है, भ्रष्टाचार भी आने लगता है, तो इसकी वजह से रेवेन्यू कम होता है। और जब रेवेन्यू कम होता है तो सरकार क्या करती है, रेवेन्यू बढ़ाने के लिए टैक्सेस बढ़ा देती है और नए-नए करों को आरोपित करती है। तो इसकी वजह से क्या होता है दोस्तों, पूरा सिस्टम चरमरा जाता है और विद्रोह होने लगते हैं। याद रखना, ये जो दो कारण मैंने आपको बताए, नंबर फोर और नंबर वन, ये कहलाते हैं यूनिवर्सल रीजन। आप कहीं भी किसी भी चीज के पतन का कारण लिखिए इतिहास में, ये दो चीजें आप हर जगह देखेंगे कि हमेशा ऐसा ही आपको देखने के लिए मिलेगा। तो I wish ये चार पॉइंट आपके दिमाग में क्लियर होंगे। अब दोस्तों पांचवा जो पॉइंट है वो ये है कि अशोक के बाद मौर्य साम्राज्य का विभाजन हो गया। सम्राट अशोक ने मौर्य साम्राज्य का दो भागों में विभाजन कर दिया। पश्चिमी भाग अपने पुत्र कुणाल को सौंपा और पूर्वी भाग अपने पुत्र दशरथ को सौंपा। कुणाल भी जैसे महेंद्र, संघमित्रा, कुणाल, दशरथ, ये सभी अशोक के पुत्र थे। तो अशोक ने अपने साम्राज्य का दो भागों में विभाजन कर दिया। ये वही बात है जब हम अध्ययन करते हैं मुगल साम्राज्य का, तो मुगल साम्राज्य में हम बाबर की बात करते हैं, तो बाबर के बाद हुमायूं ने भी यही किया था। शुरुआत में ही राज्यों को चार भागों में बांट दिया था और वहीं से मुगल एम्पायर का कोलैप्स हुआ था, मुगल साम्राज्य का पतन हुआ था। फिर वापस हुमायूं आया था और फिर वापस मुगल साम्राज्य बना था। ठीक है, तो अशोक ने भी यहाँ पर अपने साम्राज्य को दो भागों में बांट दिया, कुणाल को पश्चिमी भाग दिया जबकि दशरथ को पूर्वी भाग दिया। I wish यहां तक सारी बातें क्लियर हैं। तो मुझे बताइए, क्या आपको, देखिए क्या क्या पढ़ लिया हमने, हमने मौर्य साम्राज्य का राजनीतिक इतिहास पढ़ लिया, हमने political history of Mauryan empire पढ़ ली। सर क्या क्या पढ़ा? चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक, बृहदत्त और उनके पतन के कारण। ये बताइए क्या ये पांच टॉपिक क्लियर हैं? जल्दी बताइए दोस्तों, क्या ये पांच टॉपिक क्लियर हैं? फिर आगे बढ़ेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे।
चलिए, thank you so much, thank you, thank you. आगे बढ़ते हैं, अगले पार्ट को दोस्तों अब हम शुरू करने जा रहे हैं। तो अब हमें डिस्कस करना है मौर्यकालीन प्रशासन, फिर हम बात करेंगे समाज की, फिर हम बात करेंगे अर्थव्यवस्था की, और फिर हम बात करेंगे दोस्तों स्थापत्य कला की। बने रहिएगा, बहुत अच्छे तरीके से आपको चीजें समझ में आने वाली हैं। I have tried my level best कि बहुत अच्छे तरीके से चीज़ों को प्रेजेंट किया जाए, तो प्लीज़ बने रहिएगा लेक्चर में। थोड़ा सा बड़ा लेक्चर होगा पर हम चीज़ों को आज कवर करके ही जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों, और सबसे पहले हम बात करते हैं मौर्यकालीन प्रशासन की। उसमें पानी पी लो, फिर अपन टॉपिक को शुरू करते हैं। चलिए तो दोस्तों मौर्यकालीन प्रशासन के बारे में हम बात करेंगे। अब देखिए, जब हम मौर्यकालीन प्रशासन की बात करेंगे तो इसके अंदर कुछ पॉइंट निकल करके आएंगे। जैसे पहले हमें केंद्रीय प्रशासन की बात करनी है, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन की बात करनी है। चूंकि केंद्रों का विभाजन प्रांत में किया गया था तो हमें प्रांतीय प्रशासन की बात करनी है, प्रोविंशियल गवर्नेंस की बात करनी है। फिर दोस्तों प्रांतों में नगर होते थे, मतलब उनमें संभाग और जिले थे, तो हमें नगरीय प्रशासन की बात करनी है, हमें अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन को डिस्कस करना है। इसके बाद हमें सैन्य प्रशासन की बात करनी है, आर्मी एडमिनिस्ट्रेशन की बात करनी है या मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन की बात करनी है। फिर हमें न्याय प्रशासन को डिस्कस करना है कि जस्टिस डिपार्टमेंट कैसे काम कर रहा था। राजस्व प्रशासन को डिस्कस करना है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट कैसे काम कर रहा था। फिर हमें यहाँ पर गुप्तचर व्यवस्था को डिस्कस करना है, हमें डिटेक्टिव सिस्टम या डिटेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन को डिस्कस करना है। तो मौर्यकालीन प्रशासन में टोटल सात टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं: केंद्रीय, प्रांतीय, नगरीय, सैन्य, न्याय, राजस्व और गुप्त व्यवस्था के बारे में। सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि आखिरकार मौर्यकालीन प्रशासन का ढांचा कैसा था, इसका पूरा का पूरा स्ट्रक्चर कैसा था। तो देखिए, एक बात तो हम जानते हैं कि यह जो व्यवस्था है यह एक केंद्रीयकृत व्यवस्था थी। It was the centralised administration. Sir, केंद्रीयकृत व्यवस्था का मतलब क्या होता है? देखिए, केंद्रीकृत व्यवस्था का मतलब होता है कि सबसे ज्यादा शक्तियां केंद्र के पास होती हैं और केंद्र ही इस बात का निर्धारण करता है कि राज्य कैसे चलेंगे और जो लोकल गवर्नेंस है, स्थानीय निकाय हैं, वो किस प्रकार से चलेंगे। तो इसको ऐसा मान लीजिए कि अगर भारत में एक केंद्रीकृत व्यवस्था को लागू कर दिया जाए, अगर इंडिया में एक सेंट्रलाइज सिस्टम को अप्लाई कर दिया जाए दोस्तों, तो राज्यों के पास कोई भी शक्तियां नहीं होंगी, वो सिर्फ एग्जीक्यूटिव का काम करेंगे, वो सिर्फ कार्यपालिका का काम करेंगे, जो सेंटर उन्हें ऑर्डर देगी, केंद्र जो उनको आदेश देगा उसका पालन करेंगे। उसी प्रकार से जो स्थानीय निकाय हैं, लोकल गवर्नमेंट हैं, वो भी सिर्फ और सिर्फ कार्यपालिका का काम करेंगे, सिर्फ और सिर्फ एग्जीक्यूटिव का काम करेंगे, सेंटर ऑर्डर देगा और वो उनको मानेंगे। इसे कहा जाता है केंद्रीकृत व्यवस्था, इसे कहा जाता है सेंट्रलाइज सिस्टम। तो यह भारत की पहली केंद्रीकृत व्यवस्था थी। It was the first centralised administration system of India. आइए बात करते हैं। देखिए, केंद्रीय व्यवस्था में सबसे ऊपर था केंद्रीय प्रशासन, सबसे ऊपर था सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन, और केंद्रीय प्रशासन का जो मुखिया होता था वो राजा होता था, किंग होता था, सम्राट भी कह सकते हैं। केंद्र के अंदर पांच प्रांत हुआ करते थे, पांच अलग-अलग राज्य थे। मतलब ऐसा मान लीजिए दोस्तों कि अगर ये पूरा का पूरा मौर्य साम्राज्य है तो मौर्य साम्राज्य को पांच भागों में बांटा गया था, एक, दो, तीन, चार और पांच। और इनको क्या कहा जाता था? तो इन्हें कहा जाता था प्रांत। और प्रांतों के लिए एक शब्द का इस्तेमाल और किया गया है, चक्र। और इनका जो मुखिया है, इनका जो प्रमुख है दोस्तों, तो इनके मुखिया को कहा जाता था कुमार या आर्यपुत्र या राष्ट्रिक। सबसे ज्यादा जो कॉमन वर्ड है वो कुमार शब्द का इस्तेमाल किया जाता था। तो हमने क्या देखा कि पूरा का पूरा जो केंद्र है वो प्रांतों में बटा हुआ था, वो प्रोविंस में बटा हुआ था। दोस्तों ये जो प्रांत थे तो प्रांत भी मंडल में विभाजित थे। सर ये मंडल क्या होता है? मंडल को आप मान लीजिए एक प्रकार का संभाग। देखो ये हो गया भारत, ये हो गए राज्य और ये हो गया राज्य के अंदर संभाग। तो ये एक प्रकार का डिवीजन होता था। और जो मंडल है तो मंडल के प्रमुख को कहा जाता था प्रादेशिक। क्या कहा जाता था? प्रादेशिक कहा जाता था दोस्तों। ठीक है, मंडल जो है, जो संभाग है, इसको हमने संभाग माना है, तो संभाग का विभाजन किसमें होगा? तो आप कहोगे सर संभाग का विभाजन जिला में होगा। तो मंडल अलग-अलग जिले में बटे हुए थे और जिले के लिए विषय या आहार शब्द का इस्तेमाल किया गया है। और जो इनका प्रमुख होता था उसे आहारपति या विषयपति कहा जाता था। और दोस्तों ये जो जिले हैं इसके नीचे गांव हुआ करते थे और गांव का प्रमुख ग्रामीणी कहलाता था। तो ये आपको याद रखना है।
मुख्य परीक्षा का भी एक प्रश्न बन गया कि मौर्य की प्रशासनिक संरचना को समझाइए, मौर्य काल के एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर को समझाइए। तो बता दीजिएगा सबसे ऊपर केंद्र प्रमुख राजा, उसके नीचे प्रांत प्रमुख कुमार, ठीक है, कुमार, और प्रांत के नीचे मंडल प्रमुख प्रादेशिक, मंडल के नीचे विषय प्रमुख विषयपति, और विषय के नीचे ग्राम देखने के लिए मिलेगा जिसके प्रमुख ग्रामीणी हुआ करते थे। कुछ किताबों में आपको देखने के लिए मिलेगा कि विषय के नीचे वो संग्राहक नाम की एक इकाई बनाते हैं। संग्राहक के बारे में ये कहा जाता है कि ये 10 या 20 गांवों का एक समूह होता था और जो संग्राहक का प्रमुख होता था उसे गोपा कहा जाता था। तो कुछ किताबों में आपको ये बातें भी देखने के लिए मिल जाएंगी, पर इतनी बातें दोस्तों आपको याद रखना है, ठीक है। I wish यहां तक समझ में आया होगा। अब हम बात करेंगे केंद्रीय प्रशासन के बारे में, अब हम बात करेंगे सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में। तो आइए केंद्रीय प्रशासन को हम डिस्कस करते हैं, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में यहां पर हम बात करते हैं। तो केंद्रीय प्रशासन के बारे में पहला पॉइंट आप याद रखें दोस्तों कि पूरे के पूरे प्रशासन का प्रमुख कौन होगा, तो राजा होगा। ये तो हम क्लियर डिस्कस कर ही चुके हैं कि भैया राजा सबसे ऊपर होता था, और राजा जो है तो राजा अकेले काम नहीं करता था, कभी भी राजा अकेले काम नहीं कर सकता। अगर राजा डिक्टेटर भी है तब भी वो अकेले काम नहीं कर सकता। तो राजा की सहायता के लिए दोस्तों एक मंत्री परिषद होती थी, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होती थी। कुछ किताबों में लिखा गया है कि इसमें 12 लोग होते थे, कुछ में लिखा गया है इसमें 16 लोग होते थे, और कुछ में लिखा गया है कि इसमें 20 लोग होते थे। उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन राजा की सहायता के लिए एक मंत्री परिषद होती थी। तो क्या सर पूरे के पूरे मंत्री जरूरी होते थे? आज भी भारत में मंत्री परिषद होती है, लेकिन क्या पूरे मंत्री जरूरी है? मतलब जरूरी है, लेकिन सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण किसको माना जाता है? रक्षा मंत्री को, विदेश मंत्री को, वित्त मंत्री को, गृह मंत्री को, ठीक है। तो ये चार सबसे प्रमुख मंत्री माने जाते हैं। तो दोस्तों मौर्य समय में तीन सबसे प्रमुख मंत्री माने जाते थे, और उसमें पहला नाम है पुरोहित। पुरोहित जो कि धार्मिक अधिकारी होता था और इसका बहुत ज्यादा महत्व होता था। पुरोहित के बाद दूसरा होता था महत्व युवराज का। युवराज प्रिंस कहलाते थे, ये शाही परिवार से ही बिलोंग करते थे और सामान्यतः ये राजा के बेटे हुआ करते थे। और युवराज के बाद दोस्तों महत्व होता है सेनापति का, जिसे कहा जाता है कमांडर। तो पूरे मंत्रियों में इन तीन मंत्रियों का सबसे ज्यादा महत्व था, पुरोहित, युवराज और सेनापति, प्रीस्ट, प्रिंस और कमांडर। और जब इन तीनों की नियुक्ति की जाती थी तो हमने ये तो देख लिया कि सर ये सबसे इंपॉर्टेंट पोस्ट हो गई, बहुत ही महत्वपूर्ण पद हो गया भैया।
तो जब इतने महत्वपूर्ण पद पर नियुक्ति की जाएगी तो ऐसा नहीं होगा कि बंदर बांट व्यवस्था चल रही है कि अरे तुम हमारे सगे संबंधी हो तो हम तुमको मंत्री बना दे रहे, पुरोहित बना दे रहे। नहीं, आईएएस जैसा एक एग्जाम होता था, पूरी की पूरी परीक्षण किया जाता था, जांच की जाती थी और इसे कहा जाता था उपधा परीक्षण। क्या कहा जाता था? उपधा परीक्षण। इंग्लिश में इसे कहा जाता था उपधा टेस्ट। तो उपधा परीक्षण का मतलब पूरी जांच की जाती थी कि ये व्यक्ति सही है या नहीं इस पोस्ट के लिए, क्योंकि अगर ये व्यक्ति खराब हुआ तो पूरा का पूरा एडमिनिस्ट्रेशन ही खराब हो जाएगा। तो इतनी बातें याद रखेंगे कि संपूर्ण प्रशासन का प्रमुख राजा था, राजा की सहायता के लिए मंत्री परिषद थी, प्रमुख मंत्री में पुरोहित, युवराज और सेनापति थे और इन तीनों की नियुक्ति उपधा परीक्षण के बाद होती थी, जांच के बाद इन तीनों को अपॉइंट किया जाता था। ठीक है, यहां तक बातें क्लियर है। अब ये तो कुछ जानकारी है दोस्तों। कौटिल्य की जो किताब है अर्थशास्त्र, कौटिल्य अलग प्रकार की बात लिखते हैं। कौटिल्य ने सप्तांग सिद्धांत दिया। सर ये सप्तांग सिद्धांत क्या होता है? कौटिल्य ने यह कहा है कि एक राज्य है तो उसके सात अंग होते हैं और सातों अंगों की तुलना उन्होंने मानव शरीर से की है। उन्होंने कहा है कि जिस प्रकार एक मानव के शरीर के लिए अलग-अलग अंगों की जरूरत होती है और खास तौर पर सात अंगों की जरूरत होती है, जिसमें कान आता है, नाक आता है, आंख आती है, मस्तिष्क आते हैं, बांह आती है, पैर आते हैं। अगर इंसान के पास ये अंग ना हो तो वो इंसान सही तरह से अपना जीवन यापन नहीं कर सकता, ये कौटिल्य कहते हैं। तो कौटिल्य ने कहा है कि अगर एक राज्य को सही तरीके से चलना है तो एक राज्य के सात अंग होंगे। दो मिनट यहां पर मैं कुछ बातों को रिवीजन कर देता हूं। देखिए, आज जब हम राज्य की परिभाषा पढ़ते हैं, आज जब हम स्टेट की डेफिनेशन पढ़ते हैं तो हम कहते हैं कि राज्य के चार महत्वपूर्ण अंग होते हैं। पहला अंग क्या होता है? जनसंख्या होता है, पॉपुलेशन होता है। दूसरा अंग क्या होता है? तो भैया क्षेत्रफल होता है, एरिया होता है। तीसरा अंग होता है सरकार, गवर्नेंस, गवर्नमेंट। और चौथा अंग होता है संप्रभुता, सोवरेनिटी। यह कई बार हम पढ़ चुके हैं। उसी प्रकार से कौटिल्य ने यह कहा कि एक राज्य जो होता है उसके सात अंग होते हैं और सातों अंगों की तुलना उन्होंने किससे की है? मानव शरीर से की है, ह्यूमन बॉडी से की है। तो आइए देखते हैं कौटिल्य के अनुसार राज्य के सात अंग कौन-कौन से होते हैं। तो पहली चीज कौटिल्य कहते हैं कि राज्य का सबसे महत्वपूर्ण अंग होता है राजा, और इसकी तुलना उन्होंने हेड से की है, मतलब ये शीर्ष जो है हमारा मानव शरीर से उन्होंने शीर्ष से इसकी तुलना की है।
दूसरा अंग होता है आमात्य। आमात्य का मतलब होता है मंत्री, मिनिस्टर, और आमात्य की तुलना आंख से की गई है कि भैया आमात्य जो है वो देखेगा कि कहां पर क्या हो रहा है, कहीं कुछ गलत तो नहीं हो रहा है, उसकी जानकारी वो राजा को ला करके देगा। इसीलिए आमात्य की तुलना आंख के साथ की गई है। तीसरा होता है दोस्तों जनपद। जनपद का अर्थ होता है क्षेत्र और जनसंख्या, मतलब जनपद में एरिया भी है और जनपद में पॉपुलेशन भी है। आज भी ये दोनों राज्य की परिभाषा का हिस्सा हैं, आज भी ये दोनों स्टेट की डेफिनेशन का पार्ट है। तो जनपद में क्षेत्र और जनसंख्या दोनों आते हैं और जनपद की तुलना पैर के साथ की गई है दोस्तों, ठीक है। फिर चौथा है दुर्ग। दुर्ग का मतलब होता है फोर्ट, ठीक है। दुर्ग की तुलना बाह के साथ की गई है, आर्म के साथ की गई है कि अगर आपके जो आर्म है, आपके जो बाह है, अगर वो स्ट्रांग नहीं होगी तो शत्रुओं का सामना नहीं कर पाएगी, ठीक है। तो उसी प्रकार से अगर राज्य का किला मजबूत नहीं है, किले का मतलब है सुरक्षा मजबूत नहीं है, तो कोई भी शत्रु राज्य पर हमला कर सकता है। फिर किले के बाद पांचवी जो बात की है वो है कोष। कोष का मतलब होता है धन, मनी, और कोष की तुलना मुख के साथ की गई है। बिना धन के, बिना धन के कुछ नहीं होता। तो यही वही बात है दोस्तों कि अगर आप खाना नहीं खाएंगे तो कहते हैं ना कि भैया बिना खाए तो भजन भी नहीं होता, और खाना मुंह से खाते हैं दोस्तों हम, तो उसी प्रकार धन की आवश्यकता होती है किसी भी सिस्टम को चलाने के लिए। छठवां जो अंग है उसे कहा गया है सेना, और इसके लिए एक और शब्द का इस्तेमाल किया गया है दंड, ठीक है। सेना की तुलना की गई है मस्तिष्क के साथ, ब्रेन के साथ। और सातवां जो अंग है वो है मित्र, और मित्र की तुलना की गई है कान के साथ। यहां पर खासतौर पर वो लोग जिन्होंने एथिक्स की क्लासेस पढ़ी हैं, तो एथिक्स की क्लासेस में हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया है कि ये तो कौटिल्य का सप्तांग सिद्धांत है, और भी दूसरे कौटिल्य के सिद्धांत हैं जिसमें वो मित्र के बारे में बताते हैं, के बारे में बताते हैं, अलग-अलग पॉलिसी बताई जाती है, ठीक है। तो ये चीजें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगी। राजा की तुलना शीर्ष के साथ, आमात्य की तुलना आंख, पहले सात अंग राजा, आमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, सेना और मित्र। यही है कौटिल्य का सप्तांग सिद्धांत। ऑब्जेक्टिव प्रश्न ये बनेगा। पहला प्रश्न, सप्तांग सिद्धांत का संबंध किससे है? Saptanga theory is associated with, तो आंसर कीजिएगा कौटिल्य से इसका संबंध है, ठीक है। हो सकता है शायद ये पूछ ले कि निम्नलिखित में से कौन सप्तांग सिद्धांत का हिस्सा नहीं है, माफ करें, which of the following is not the part of Saptanga theory. तो ये सात चीजें याद रखना, ये सब याद मत रखना कि ये सब तुलना किससे की गई है, लेकिन ये नाम जरूर याद रखना, राजा, आमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, सेना और मित्र। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। I wish ये भी आपके दिमाग में क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगले पार्ट को जरा हम शुरू करते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे कुछ मुख्य अधिकारियों के बारे में। अब हम कुछ मेजर या फिर हाई ऑफिसर्स की बात करेंगे जिनके बिना शासन नहीं चल सकता। जैसे आज भारत के जो उच्च अधिकारी होते हैं वो सामान्यतः केंद्रीय सचिवालय में बैठते हैं, सेंट्रल सेक्रेटरिएट में बैठते हैं और वो भारत के सबसे पावरफुल ऑफिसर होते हैं। तो उसी प्रकार दोस्तों अर्थशास्त्र में, अर्थशास्त्र में कहा गया है कि भैया मौर्य साम्राज्य में 18 सबसे प्रमुख अधिकारी हुआ करते थे। और ये जो सबसे प्रमुख अधिकारी होते थे, ठीक है, सबसे प्रमुख अधिकारी जो होते थे, मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑफिसर होते थे दोस्तों, इनको कहा जाता था तीर्थ। क्या कहा जाता था? इनको कहा जाता था तीर्थ। इंग्लिश में भी तीर्थ ही बोलेंगे, हेरिटेज मत कर देना, ठीक है। तो इनको भी तीर्थ कहा जाता था। तो क्या सर हम 18 के 18 अधिकारियों के नाम याद करेंगे? नहीं। लूसेंट की किताब में हालांकि 18 नाम दिए गए हैं, लेकिन 6-7 नाम आप पढ़ लीजिए जहां से प्रश्न आने की संभावना ज्यादा है। इंपॉर्टेंट क्यों है ये भी मैं आपको बता देता हूं। अगर आप MPPSC के पुराने सालों के पेपर उठाएं तो वहां आपको ऐसे प्रश्न देखने के लिए मिल जाएंगे जहां उसने एक पद अधिकारी का नाम दिया है और पूछा है कि इसका अर्थ क्या होता है या इसका संबंध किससे है। इसीलिए इस टॉपिक को पढ़ना जरूरी है। तो आइए तीर्थ के बारे में पढ़ते हैं। अच्छा, ये तो क्लियर हो गया ना कि तीर्थ का मतलब क्या होता है। तीर्थ का मतलब है सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी, मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑफिसर। अब महत्वपूर्ण अधिकारियों के बारे में बात करते हैं, इंपॉर्टेंट तीर्थ के बारे में हम बात करते हैं। तो देखिए, सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी में मंत्री आता है, मंत्री को प्रधानमंत्री कहा जाता है। अच्छा, कई किताबों में यह लिखा मिलेगा आपको कि पुरोहित को ही प्रधानमंत्री बोल रहे हैं, ठीक है, अलग-अलग देखने के लिए मिलेगा। दूसरे अधिकारी में पुरोहित का नाम आता है। हमने देख लिया था कि पुरोहित तो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होता है दोस्तों, ठीक है। और पुरोहित जो है वो धर्म अधिकारी हुआ करता था, वो चीफ प्रीस्ट हुआ करता था। पुरोहित के बाद युवराज का नाम आता है। युवराज प्रिंस हुआ करते थे और ये राजा के उत्तराधिकारी हुआ करते थे। और इसके अलावा दोस्तों जो राजा के बेटे हैं वो अलग-अलग जगह पर शासन किया करते थे। पांच प्रांत थे तो पांचों प्रांतों में जो है वो राजा के आपको बेटे वगैरह देखने के लिए मिलेंगे जो उन प्रांतों के प्रमुख हुआ करते थे। युवराज के बाद जो दो महत्वपूर्ण अधिकारी हैं, एक का नाम है समाहर्ता, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, और दूसरे अधिकारी का नाम है सन्निधाता।
समाहर्ता जो है वो राजस्व विभाग का प्रधान अधिकारी था, वो रेवेन्यू डिपार्टमेंट को देखता था और रेवेन्यू कलेक्शन का काम करता था। लेकिन दोस्तों जो सन्निधाता है, तो सन्निधाता राजकीय अध्यक्ष हुआ करता था, ये ट्रेजरी डिपार्टमेंट को डील करता था। तो इंग्लिश में भी याद रख लो, प्रीलिम्स में इंग्लिश में भी काम आ जाएगा कि जो समाहर्ता है वो रेवेन्यू का काम देख रहा है और जो सन्निधाता है वह ट्रेजरी का काम देख रहा है। दो महत्वपूर्ण अधिकारी हैं। एक होता था दोस्तों प्रदेष्ठा, प्रदेष्ठा याद रखेंगे, और यह फौजीदारी न्यायालय का प्रमुख होता था। फौजीदारी न्यायालय जिसको क्रिमिनल कोर्ट कहा जाता है, क्रिमिनल कोर्ट का मतलब होता है जहां पर क्राइम से संबंधित मुकदमे लाए जाते हैं, खून हो गया, चोरी हो गई, ये सारे मुद्दे लाए जाते हैं। और दूसरा न्यायालय होता है दीवानी न्यायालय, जिसको सिविल कोर्ट कहा जाता है। इसमें संपत्ति से संबंधित मुकदमे लाए जाते हैं, तलाक हो गया, उत्तराधिकार हो गया, ये सारे मुद्दे लाए जाते हैं। तो दीवानी न्यायालय का जो मुख्य न्यायाधीश है उसे व्यवहारिक कहा जाता था। क्या कहा जाता था दोस्तों? उसे व्यवहारिक कहा जाता था। तो ये हो जाएंगे मुख्य अधिकारी। एक बार इनको ध्यान से देखिए, फिर हम टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। चलिए, <clears throat> तो ये तो हो गए मुख्य अधिकारी, और मुख्य अधिकारियों के लिए तीर्थ नाम के शब्द का इस्तेमाल किया गया है दोस्तों। अब होता यह था कि इसको कुछ ऐसे समझिए कि सबसे ऊपर राजा काम कर रहा है और राजा के अंदर कुछ अधिकारी काम कर रहे हैं, कुछ ऑफिसर काम कर रहे हैं। अब अधिकारी भी दो प्रकार के हैं, एक है सबसे प्रमुख अधिकारी, मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑफिसर्स बोल देंगे, और इनको हमने क्या नाम दिया है, तीर्थ नाम दिया है। और दोस्तों दूसरे जो यहाँ पर अधिकारी आपको देखने के लिए मिलेंगे वो तीर्थ के अंडर में काम किया करते थे, वो इनके नीचे काम किया करते थे और इन्हें कहा जाता था अध्यक्ष। इनको प्रेसिडेंट नहीं बोलेंगे, इन्हें अध्यक्ष ही कहा जाता था। और जो अध्यक्ष हैं वो विभागों के प्रमुख हुआ करते थे। वो कौन थे? वो विभागों के प्रमुख हुआ करते थे, वो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हुआ करते थे।
अर्थशास्त्र ये कहती है, कौटिल्य की अर्थशास्त्र में ये लिखा गया है कि टोटल 27 अध्यक्ष हुआ करते थे, टोटल 27 अध्यक्ष हुआ करते थे। अगेन, क्या हमें 27 अध्यक्षों को याद करना है? क्या हमें 27 अध्यक्ष को याद करना है? आंसर है नहीं। हमें इसमें से 4 या 5 अध्यक्षों को याद करना है जहां से प्रश्न आने की संभावना ज्यादा है। पहले दो बातें क्लियर याद रखना, तीर्थ सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी है, अध्यक्ष जो होता है दोस्तों वह तीर्थ के अंडर में काम करता था, तीर्थ के नीचे काम करता था और साथ ही साथ ये विभाग का प्रमुख होता था, ये हेड ऑफ द डिपार्टमेंट होता था। तीर्थ की संख्या 18 है, the number of tirth is 18, लेकिन अध्यक्ष की संख्या 27 है, द नंबर ऑफ अध्यक्ष इज 27। तो आइए प्रमुख अध्यक्षों के बारे में जानते हैं, मेजर अध्यक्ष के यहां पर डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको देखने मिलेगा सीता अध्यक्ष, जो कि कृषि विभाग का प्रधान होता था, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का हेड होता था। फिर देखने मिलेगा शुल्क अध्यक्ष, यह व्यापारिक कर का प्रधान होता था, जो टोल वगैरह कलेक्ट किए जाते थे ये उनको हेड करता था दोस्तों। तीसरा है लक्षणा अध्यक्ष, यह कॉइन माइंटिंग मतलब कि मुद्रा विभाग का यह प्रमुख हुआ करता था। चौथा है नव अध्यक्ष, नव अध्यक्ष या नव्या अध्यक्ष, यह जहाज विभाग का प्रमुख हुआ करता था। तो यहां से हमें यह जानकारी मिलती है कि मौर्य साम्राज्य में भी जहाज हुआ करते थे। ये ऐसे भी क्लियर है कि जब सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया तो वो स्थल मार्ग से तो अपनी सेना लेकर के आया ही था, वह लैंड रूट से या लैंड वाले इलाके से अपनी आर्मी को लेकर के आया था। लेकिन याद रखेंगे इसी समय नियारकस उसका नेवी का चीफ हुआ करता था। ठीक है, अब देखो जो नियारकस और यूनानी है वह चंद्रगुप्त मौर्य से जुड़े हुए थे, सेल्यूकस निकेटर चंद्रगुप्त मौर्य से जुड़ा हुआ था। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि यहाँ पर नेवी वाला डिपार्टमेंट भी हुआ करता था और उसके अध्यक्ष को नव्या अध्यक्ष कहा जाता था। फिर दोस्तों पांचवें नंबर पर आता है मुद्रा अध्यक्ष। अब देखो ये बड़ा कंफ्यूजिंग है, आपको लगेगा कि he is the head of the department of currency, लेकिन करेंसी डिपार्टमेंट में लक्षणा अध्यक्ष आपको देखने के लिए मिलेगा। तो सर मुद्रा अध्यक्ष क्या काम कर रहा है? मुद्रा अध्यक्ष जो है वो सिंबल लगाने का काम करता था। जैसे कि अगर विदेशों से कोई समझौता होना है, किसी व्यक्ति को विदेश जाना है, तो कोई सिंबल लगाने का जो काम होता था, जो एक प्रकार से आप कह सकते हैं मुद्रांकन हम जिसे कहते हैं, ठीक है, सील वगैरह लगाने का जो काम है वह कौन करता था? मुद्रा अध्यक्ष करता था। तो यह पांच प्रमुख अध्यक्ष याद रखना, खास तौर पर सीता अध्यक्ष जो कि कृषि विभाग से जुड़ा है, शुल्क अध्यक्ष व्यापारिक कर, लक्षणा अध्यक्ष मुद्रा विभाग और मुद्रा अध्यक्ष पासपोर्ट विभाग से जुड़ा हुआ था। ठीक, ये हो जाएंगे दोस्तों प्रमुख अध्यक्ष मेजर मजिस्ट्रेट। अब आगे बढ़ते हैं, अगले पार्ट को दोस्तों अब हम शुरू करते हैं। देखिए, अब हम बात करेंगे प्रांतीय प्रशासन के बारे में, अब हम डिस्कस करेंगे प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में। देखिए, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन हमने डिस्कस कर लिया, केंद्रीय प्रशासन डिस्कस कर लिया, देख लिया इसका प्रमुख कौन है, जल्दी बताइए आप लोग, राजा है, किंग है, इसका जो हेड होता है। प्रमुख के बाद दूसरा पॉइंट हमने क्या देखा कि यहां पर इनकी सहायता के लिए, इनकी हेल्प के लिए कौन होती है, मंत्री परिषद होती है। फिर हमने ये देखा कि तीन सबसे महत्वपूर्ण मंत्री होते हैं, जिसमें पुरोहित का नाम आता है, युवराज का नाम आता है और सेनापति का नाम आता है। फिर हमने प्रमुख अधिकारी को देखा और प्रमुख अधिकारियों को तीर्थ कहा जाता है और तीर्थ की संख्या दोस्तों 18 है। और तीर्थ के अंडर में जो काम करते थे उनको अध्यक्ष कहा जाता है और अध्यक्ष की संख्या टोटल आपको 27 देखने के लिए मिलेगी। सीता अध्यक्ष कृषि विभाग का प्रमुख होता था दोस्तों। और उसी प्रकार से अलग-अलग तीर्थ के बारे में पढ़ा। पुरोहित प्रमुख धार्मिक अधिकारी था, युवराज उत्तराधिकारी भी था राजा का। इसके अलावा अलग-अलग तीर्थों के बारे में भी हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया। तो ये सारी बातें हमने केंद्रीय प्रशासन में पढ़ ली, ये सारी बातें हमने सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन में डिस्कस कर ली। अब हम बात करेंगे प्रांतीय या प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में। तो हम ऑलरेडी ये जानते हैं कि जो मौर्य साम्राज्य था, सॉरी माफ कीजिए, जो मौर्य साम्राज्य था, तो मौर्य साम्राज्य पांच प्रांतों में बटा हुआ था। ठीक है, पांच प्रांतों में यह बटा हुआ था, पांच प्रोविंस में यह बटा हुआ था। और दोस्तों हर एक प्रांत का जो प्रमुख होता था उसे क्या कहा जाता था? कुमार कहा जाता था। सर ये कुमार कौन होते थे? क्या ये कोई आईएएस अधिकारी होते थे? क्या इनका चुनाव होता था? नहीं दोस्तों, ये जो कुमार हैं ये राज परिवार से आया करते थे। ये कहां से आया करते थे? ये राज परिवार से आया करते थे। ये सारे लोग रॉयल फैमिली से आया करते थे। और इसमें क्या देखने के लिए मिलेगा कि जनरली ये राजा के बेटे को मिलता था। जैसे इसका उदाहरण लेते हैं दोस्तों, जब बिंदुसार मौर्य सम्राट थे तो बिंदुसार के समय अशोक अवंती का राज्यपाल था। और जब अशोक सम्राट हुए तो जो कुणाल है, कुणाल उनके बेटे का नाम था, तो कुणाल जो है वो उस समय तक्षशिला का राज्यपाल हुआ करता था। और राज्यपाल के लिए ही यहां पर हम कुमार शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हमने क्या देखा कि मौर्य साम्राज्य पांच प्रांतों में बटा हुआ था, इनके प्रमुख को कुमार कहा जाता था और कुमार राज परिवार से आते थे, वो रॉयल फैमिली से दोस्तों बिलोंग करते थे। एक प्रश्न आपके दिमाग में और आएगा, क्या सर ये अकेले शासन चलाते थे? नहीं दोस्तों, जिस प्रकार सम्राट की सहायता के लिए केंद्रीय मंत्री परिषद होती थी, सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होती थी, उसी प्रकार से कुमार की सहायता के लिए भी एक मंत्री परिषद हुआ करती थी। और ये तो हम जानते ही हैं कि जो प्रांत है उनका विभाजन मंडल में किया गया था, जिसको आप संभाग कह सकते हैं, डिवीजन कह सकते हैं। मंडल का विभाजन विषय या आहार में किया गया था, जिसको आप डिस्ट्रिक्ट कह सकते हैं। और विषय का विभाजन दोस्तों ग्राम में किया गया था, विलेज में किया गया था। तो ये चीजें भी हमको यहां पर देखने के लिए मिलती हैं, ये पॉइंट भी यहां देखने के लिए मिलेंगे। ओके, ठीक है। तो सर ये और बता दीजिए कि पांच प्रांत कौन-कौन से थे और प्रांतों को चक्र भी कहा जाता है। सर वो पांच प्रांत कौन-कौन से थे? तो देखिए भैया, पांच प्रांतों का नाम जो है दोस्तों, एक था उत्तर पथ और इसकी राजधानी तक्षशिला थी। दूसरा था दक्षिण पथ, इसकी राजधानी सुवर्णगिरी थी। तीसरा था अवंती, इसकी राजधानी उज्जैनी थी। चौथा था प्राची, इसकी राजधानी पाटलिपुत्र थी। और पांचवा था कलिंग, इसकी राजधानी तोसली थी। ये पूछा गया है दोस्तों, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो दो प्रश्न यहां से बन जाएंगे। पहला प्रश्न ये बनेगा कि मौर्य साम्राज्य में कितने प्रांत थे, how many province were there in the Mauryan empire. तो आंसर कीजिएगा पांच प्रांत थे। प्रांत के प्रमुख को क्या कहते थे? तो कुमार कहते थे। कई जगह राष्ट्रिक और आर्यपुत्र भी देखने के लिए मिलता है, ठीक है। और इसमें कलिंग की राजधानी जरूर याद रखिएगा, कलिंग की राजधानी का नाम है तोसली, ठीक। चलिए तो आगे बढ़ते हैं सर। प्रांतों का प्रशासन भी हो गया, प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन भी हमने यहां पर डिस्कस कर लिया, ठीक। आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करते हैं नगरीय प्रशासन की। अब हम बात करते हैं म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन की। तो दोस्तों नगरीय प्रशासन का मतलब तो आप जानते ही हैं कि नगर का प्रशासन, हमारे आज के नगरों में आपको नगर पालिका, नगर परिषद, नगर निगम, ये अलग-अलग निकाय देखने के लिए मिल जाएंगे। तो उस समय जो नगरीय प्रशासन है इसका संबंध खास तौर पर पाटलिपुत्र से है, क्योंकि पाटलिपुत्र ही एक बहुत बड़ा नगर था जिसके लिए अलग से प्रशासन की जरूरत थी, जिसके लिए अलग से एडमिनिस्ट्रेशन की जरूरत थी। और नगरीय प्रशासन की पूरी जानकारी हमको मेगस्थनीज की किताब इंडिका से मिलती है। याद रखिएगा दोस्तों, सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था मेगस्थनीज, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था और इसने इंडिका नाम की एक किताब लिखी थी। तो इंडिका से हमको नगरीय प्रशासन की जानकारी मिलती है, अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन की इंफॉर्मेशन मिलती है। और उसमें यह कहा गया है कि एक नगर का प्रशासन 30 लोगों की 6 समितियां चलाती थी। मतलब ऐसे मान के चलिए कि नगर का प्रशासन 6 अलग-अलग समितियां चलाती थी सिक्स अलग अलग कमिटीज चलाती थी। और हर समिति में कितने लोग थे साहब? तो हर समिति में पांच लोग हुआ करते थे। तो मेरे दोस्त अगर एक समिति में पांच लोग हैं तो छह समितियों में कितने हो जाएंगे? छह पंचे तीस, तो छह समितियों में हो जाएंगे तीस लोग। तो ये छह अलग अलग समितियां मिलकर के एक नगर का प्रशासन चलाती थी। मेगस्थनीज लिखता है कि जो नगर प्रमुख होता था उसे एस्टीनोमोई कहा जाता था। क्या कहा जाता था? एस्टीनोमोई कहा जाता था। हालांकि ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी याद रखें। अब ये छह समितियां कौन-कौन सी थी, ये सिक्स कमेटी कौन-कौन सी थी, याद रखिए। इनको याद करने की जरूरत नहीं है, बस पता होना चाहिए for the mains examination. Prelims में ये नहीं पूछेगा, प्रीलिम्स में सिर्फ ये पूछेगा कि मेगस्थनीज के अनुसार पाटलिपुत्र का प्रशासन कितनी समितियां चलाती थी, तो याद रखेंगे छह समितियां चलाती थी। कौन-कौन था? तो पहली समिति थी जो कि उद्योग और कला से जुड़ी हुई थी, इंडस्ट्री से जुड़ी हुई थी। दूसरी समिति थी ये फॉरेन अफेयर्स से जुड़ी हुई थी। तीसरी थी ये रजिस्ट्रेशन करती थी, बर्थ और डेथ का रजिस्ट्रेशन। ये बहुत बड़ी बात है कि उस समय ये रजिस्ट्रेशन हो रहा है, आज भी नगर पालिका का एक बहुत बड़ा काम है। चौथी समिति थी व्यापार और वाणिज्य का विनिमय करती थी, ट्रेड और कॉमर्स के लिए। पांचवी थी मैन्युफैक्चरिंग के लिए और छठवीं कमेटी जो थी वो टैक्सेशन के लिए थी। बताइए, याद रखिए ये सब याद नहीं करना, इतनी याद नहीं करना है, बस इतनी चीजें आपको पता होनी चाहिए। बताओ यहां तक क्लियर है? यहां तक क्या सारी बातें क्लियर है? ओके, ऑल गुड, ठीक है, thank you, thank you. So guys, हाँ ये MPPSC के अकॉर्डिंग है सारी क्लासेस। सो इसका पीडीएफ, हाँ इसका पीडीएफ अभी दे देंगे हम, इसका पीडीएफ हम भी दे देंगे at the rate Shubham Gupta PDF वाले ग्रुप में। सर आज, हाँ इस आज से स्टार्टिंग तक का पीडीएफ दे देंगे राज जी, कोई कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यार एक काम करें, थोड़ा सा ब्रेक ले लेते हैं, गला दर्द कर रहा है मेरा, पाँच मिनट का अपन ब्रेक ले लेते हैं और पाँच मिनट के बाद वापस कंटिन्यू करते हैं। आज पूरा करेंगे लेकिन टॉपिक, ठीक है। मैंने कहा था ना कि आज अपन पूरा टॉपिक करेंगे, तो पूरा टॉपिक करेंगे भैया। अभी अपन पाँच मिनट का ब्रेक लेते हैं, ओके। आप भी चाय पी लो, मैं भी चाय पी लेता हूँ, फिर अपन शुरू करते हैं टॉपिक को।
चलिए दोस्तों, तो क्लास को आगे बढ़ाते हैं। ओके, तो ये हमने बात कर ली नगरीय प्रशासन के बारे में, अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन या म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन को हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया। अब हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे गुप्तचर व्यवस्था के बारे में कुछ बातें समझेंगे, कुछ बातें हम डिस्कस करेंगे डिटेक्टिव सिस्टम के बारे में। देखिए यहाँ से एक प्रश्न दोस्तों बहुत ज़्यादा बनता है कि गुप्तचर को क्या कहा जाता था। तो गुप्तचर को गूढ़ पुरुष कहा जाता था और दो प्रकार के गुप्तचर होते थे। ऐसे गुप्तचर जो कि एक जगह पर रहकर के कार्य किया करते थे उन्हें कहा जाता था संस्था। क्या कहा जाता था? संस्था कहा जाता था। जबकि ऐसे गुप्तचर जो जेम्स बॉन्ड या व्योमेश बख्शी की तरह एक जगह से दूसरी जगह पर जाया करते थे उन्हें कहा जाता था संचार। तो ये तीन शब्द आपको याद रखना है, जहां से दोस्तों आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पहला तो ये कि गुप्त पुरुष या गुप्तचर को क्या कहा जाता था? गूढ़ पुरुष कहा जाता था। दूसरा, संस्था का मतलब एक ही स्थान पर कार्य करने वाले गुप्तचर, और संचार का मतलब ऐसे गुप्तचर जो कि कार्य के लिए एक जगह से दूसरे जगह पर आया करते थे। और गुप्तचर विभाग का जो प्रमुख होता था, मतलब कि रॉ चीफ मान लीजिए, तो उसे कहा जाता था महामात्य सर्प। क्या कहा जाता था? महामात्य सर्प कहा जाता था। तो ये कुछ टर्म्स हैं, इनको याद रखना, यहां से दोस्तों प्रश्न बनता है। गुप्तचर व्यवस्था के बाद अब हमें सबसे महत्वपूर्ण व्यवस्था के बारे में बात करनी है और हमें डिस्कस करना है रेवेन्यू सिस्टम के बारे में। याद रखना, कौटिल्य ने अपने सप्तांग सिद्धांत में धन अर्थात कोष को मुख्य बताया है, जो बहुत महत्वपूर्ण होता है किसी भी राज्य को चलाने के लिए। और जब हमने मौर्य साम्राज्य के पतन के कारणों को देखा था तो वहां भी हमने डिस्कस किया था कि आखिरी समय में करों को अत्यधिक बढ़ा दिया गया, टैक्सों को अत्यधिक बढ़ा दिया गया, जिस वजह से मौर्य साम्राज्य का पतन हुआ, मतलब एक प्रमुख कारण था दोस्तों। तो रेवेन्यू के बारे में हम बात करते हैं। देखिए, प्राचीन इतिहास या मध्यकालीन इतिहास, इवन मॉडर्न हिस्ट्री तक में जो सबसे बड़ा स्रोत था आय का या सबसे बड़ा रेवेन्यू सोर्स था, उस वह था भूमि कर। कौन सा कर? भूमि कर, जिसे लैंड रेवेन्यू कहा जाता है दोस्तों। और यह सबसे बड़ा सोर्स हुआ करता था, चाहे आप प्राचीन इतिहास की बात कर लीजिए, चाहे आप मध्यकालीन इतिहास की बात कर लीजिए।
भूमि पर और भूमि में जो उत्पादन होता था, जो प्रोडक्शन होता था, उसके ऊपर टैक्स लगाया जाता था और उसी टैक्स से पूरे के पूरे राज्य का संचालन होता था, पूरा स्टेट चलता था। जबकि आज के ज़माने में आप देखते हैं कि एग्रीकल्चर पर टैक्स नहीं लगता है दोस्तों। अब जो टैक्स लगता है वो सर्विस सेक्टर पर लगता है और सेवा हो गई, आय हो गई, इन पर आपको कर देना पड़ता है। लेकिन पुराने ज़माने में सबसे बड़ा जो स्रोत होता था वो भूमि कर ही होता था। तो आइए जानते हैं राजस्व व्यवस्था के बारे में, रेवेन्यू सिस्टम के बारे में। तो आय का मुख्य स्रोत डिस्कस कर लिया, भूमि कर था या भू राजस्व या लैंड रेवेन्यू था। दोस्तों, भूमि को तीन अलग-अलग प्रकारों में बांटा गया था। जो लैंड था उसे तीन भागों में बांटा गया था। सबसे पहले सरकारी भूमि को सीता भूमि कहा जाता था, निजी भूमि या प्राइवेट लैंड को भाग कहा जाता था, और ऐसी भूमि जहां पर वर्षा ना होने के बाद भी अच्छी खेती हो जाती थी उसे अदेव मात्रक कहा जाता था। इसमें से ये दो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हैं। अब देखो ये कैसे याद रखोगे, सरकारी भूमि को सीता कहा जा रहा है और सीता अध्यक्ष हमने कहां पर पढ़ा था दोस्तों, तो सीता अध्यक्ष का मतलब था कृषि विभाग का प्रधान, the head of agricultural department, वो हमने वहां पर एक बात पढ़ी थी। तो ये याद रखें कि आय का मुख्य स्रोत भू राजस्व है, लैंड रेवेन्यू है, और भूमि को तीन भागों में बांटा गया है, सीता भूमि, सरकारी भूमि, भाग निजी भूमि, अवैध मात्रक बिना वर्षा के अच्छी खेती होने वाली भूमि में बांटा गया है। दोस्तों भूमि कर जो है, जो इसका रेट था, तो चाणक्य ने यह लिखा है, चाणक्य की अर्थशास्त्र में लिखा गया है कि भूमि कर कुल उत्पादन का टोटल प्रोडक्शन का वन बाई सिक्स लिया जाता था। जैसे कि 100 किलो प्रोडक्शन हुआ, मान लेते हैं 100 केजी, तो 100 का वन बाय सिक्स हो जाएगा, तो जितना भी ये निकल करके आएगा लगभग मुझे पता नहीं पर कितना आएगा, छः कम छः और फिर ये ज़ीरो फोर हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है, तो छः छः छत्तीस, सोलह दशमलव कुछ कुछ हो जाएगा, मतलब देख लेना, मैथ थोड़ा सा अजीब है मेरा। ओके, इसके अलावा चाणक्य के अलावा जो मेगस्थनीज है, तो मेगस्थनीज ने कहा कि ये वन फोर्थ हुआ करता था, it means twenty five percent ये हुआ करता था। तो रेट भी अलग अलग बताई गई है, चाणक्य ने वन सिक्स्थ रेट बताई है, जबकि मेगस्थनीज के अनुसार भूमि कर एक बटे चार हुआ करता था, अर्थात 25% हुआ करता था। सर क्या सिर्फ भूमि कर लगाया जाता था, क्या सिर्फ लैंड के ऊपर ही टैक्स लगाया जाता था, दूसरे प्रकार के कर नहीं थे? नहीं दोस्तों, भूमि कर के अलावा भी आपको दूसरे कर देखने के लिए मिलते हैं। इसमें सबसे बड़ा जो एक कर है वह है बिक्री कर, जिसे कहा जाता है सेल्स टैक्स।
ठीक है, बिक्री कर हुआ करता था जो कि वन अपॉन टेन हुआ करता था। जितने भी मूल्य की वस्तु है उस मूल्य का एक बटे दस। जैसे कोई चीज सौ रुपए की है तो सौ का एक बटे दस कितना हो जाएगा, सौ का एक बटे दस इतनी में तो हो जाएगी दस रुपए, तो दस रुपए का टैक्स हो जाता। और अर्थशास्त्र में ये लिखा गया है कि अगर कोई भी व्यक्ति बिक्री कर नहीं देता था तो दोस्तों बिक्री कर ना देने वाले व्यक्ति को, सेल्स टैक्स ना देने वाले व्यक्ति को दसवां भाग जो मृत्यु दंड दिया जाता था उसे डेथ पेनाल्टी दी जाती थी। और बिक्री कर के अलावा भी तीन और कर थे दोस्तों। एक का नाम था रज्जू, ये भूमि मापन पे कर लगता था। बलि जो कि धार्मिक कर हुआ करता था, और विविध जो कि चारागाह कर हुआ करता था। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहां कहां से बनेंगे। पहला प्रश्न आपसे पूछेगा कि सरकारी भूमि को मौर्य काल में क्या कहा जाता था? सीता भूमि कहा जाता था। दूसरा प्रश्न पूछेगा दर क्या थी, तो चाणक्य के हिसाब से उत्पादन का एक बटे छह, मेगस्थनीज के हिसाब से उत्पादन का एक बटे चार, ये उस समय पर रेट हुआ करती थी। ठीक है, बिक्री कर के बारे में पूछ सकते हैं तो एक बटे दस हुआ करता था। बस इतनी ही बातें वो आपसे पूछ सकते हैं। चलिए, राजस्व प्रशासन भी हो गया, रेवेन्यू सिस्टम भी दोस्तों हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया। और परेशान मत होइएगा, सारी बातें हम डिस्कस करेंगे। अच्छा, एक और बात है, जब भी यहाँ पर अकाल पड़ता था तो उस समय राहत भी दी जाती थी। अब एक बात मैं थोड़ा सा आपसे एक बात डिस्कस करना चाहूंगा जो हम पहले भी डिस्कस कर रहे थे। आप मुझे बताओ, ये आपके प्रीलिम्स के फैक्ट हैं, इसमें तो कोई डाउट है नहीं कि प्रीलिम्स में यहां से प्रश्न आएगा, लेकिन जो MPPSC का नया पैटर्न है, जो नया सिस्टम दोस्तों हमें देखने के लिए मिल रहा है, जिसमें तीन नंबर और पांच नंबर के प्रश्न हैं। अगर पांच नंबर में एक प्रश्न आ जाता है कि मौर्यकालीन राजस्व व्यवस्था का वर्णन कीजिए, तो कुछ पॉइंट आप लिख पाएंगे। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ये क्लासेस हैं तो प्रीलिम्स के लिए, हमारा फोकस भी प्रीलिम्स है, लेकिन बहुत से प्रश्न यहां से आप लगा पाएंगे। और मौर्य काल के बारे में तो अब मैं ये मान के चल रहा हूं कि आप अधिकांश प्रश्नों को लगा लेंगे, मैक्सिमम क्वेश्चन को आप सॉल्व कर लेंगे। अगर पंद्रह नंबर में भी एक प्रश्न आ गया कि मौर्यकालीन प्रशासनिक व्यवस्था को समझाइए, explain the Mauryan administration system, तो सब तो बता दिया हमने आपको। केंद्रीय व्यवस्था में अधिकारी बता दिए, तीर्थ बता दिए, उसके अलावा अध्यक्ष बता दिए, प्रांतीय व्यवस्था डिस्कस कर लिए, नगरीय प्रशासन देख लिया, राजस्व व्यवस्था देख ली, अभी आगे चल करके न्याय और सैन्य व्यवस्था भी देख लेंगे, आप बता पाएंगे आंसर। तो चीज़ों को ना कभी भी जब पढ़ रहे हैं तो इन चीज़ों को ध्यान में रखो कि इस कंटेंट से हमारा ये तैयारी भी हो जाएगी, इसको हमें दोबारा नहीं पढ़ना पड़ेगा। तो ये कुछ चीज़ें भी आपको दिमाग में लेकर के चलना है। तो इससे क्या होता है, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है कि यार ऐसा नहीं कि आपको मेंस की पूरी तैयारी करनी पड़ेगी, आपका बहुत सा कंटेंट यहीं से तैयार हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं और अब हम डिस्कस करेंगे सैन्य प्रशासन के बारे में, मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में। तो देखो, एक बात तो हमने अभी डिस्कस की थी, हमने ये डिस्कस किया था कि जब हमने प्रमुख मंत्रियों की बात की थी तो उसमें तीन प्रमुख मंत्री थे। एक तो था साहब पुरोहित, दूसरा था युवराज और तीसरा था सेनापति। और सिंपल सी बात है, जब कौटिल्य ने अपना सप्तांग सिद्धांत दिया, कौटिल्य ने जब अपनी सप्तांग फिलॉसफी को प्रेजेंट किया, ठीक है, कौटिल्य ने जब अपनी सप्तांग फिलॉसफी को प्रेजेंट किया तो उसमें भी दंड का बहुत ज्यादा महत्व है। दंड का मतलब होता है सेना। ओके, तो सेना उस समय जबकि चंद्रगुप्त मौर्य और पूरा का पूरा मौर्य साम्राज्य पूरे भारत पर फैल चुका है, सेना एक महत्वपूर्ण अंग था। Army was the important part of, of any empire in the world. ठीक है, तो सैन्य प्रशासन चलाया कैसे जाता था, तो इसके बारे में हम कुछ जानकारी ले लेते हैं। और पहले यह भी देख लेते हैं कि आखिरकार मौर्य काल में सेना कितनी बड़ी थी, मौर्यन एम्पायर में आर्मी का साइज क्या था। तो देखिए, सेना युद्ध क्षेत्र में, युद्ध क्षेत्र में जो सेना का नेतृत्व करता था उसे नायक कहा जाता था। इसको ऐसे समझिए कि सेनापति तो हेड है यार, ऐसा समझिए राजा सबसे ऊपर हो गया, राजा के नीचे कौन काम करेगा, सेनापति काम करेगा। अगर करंट की बात करें तो ये हो गए भैया हमारे प्रेसिडेंट, क्योंकि आर्मी प्रेसिडेंट के अंदर में काम करती है, और इसके नीचे हो गए कमांडर इन चीफ। ओके, लेकिन कमांडर इन चीफ युद्ध में नहीं जाते सामान्यतः, सेनापति युद्ध में नहीं जाते। सेनापति अपने काबिल लोगों को युद्ध में भेजते हैं, काबिल सिपाहियों को युद्ध में भेजते हैं। तो वह व्यक्ति जो कि युद्ध में भाग लेता था, जो कि वॉर में पार्टिसिपेट करता था, उसे नायक कहा जाता था। क्या कहा जाता था? नायक कहा जाता था। दोस्तों देखिए, जस्टिस, जस्टिन नाम के एक व्यक्ति रहे हैं, ग्रीक लेखक रहे हैं, यूनानी लेखक रहे हैं। तो जस्टिन ने यह कहा है कि मौर्य साम्राज्य की सेना में कुल 6 लाख सैनिक थे, टोटल 6 लाख सिपाही देखने के लिए मिलते हैं, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर लगता है और बहुत कुछ इमेजिनेशन भी लगता है। और इसमें वो लिखते हैं कि लगभग 50,000 अश्वारोही थे, मतलब 50,000 घोड़े थे, 9,000 इसमें हाथी थे और 8,000 इसमें रथ थे। तो इतनी विशाल सेना, 6 लाख लोगों की सेना, जिसमें 50,000 घोड़े हैं, 9,000 हाथी हैं और 8,000 रथ हैं। तो जस्टिन कहता है कि इतनी बड़ी सेना थी मौर्य साम्राज्य की।
और जस्टिन ने इनको लुटेरों की सेना कहा है और साथ ही साथ कहा है कि मौर्य साम्राज्य ने पश्चिम उत्तर भारत पर अधिकार कर लिया, नॉर्थ वेस्ट इंडिया पर पूरा अधिकार कर लिया। तो ये बात तो सच है, सेल्यूकस निकेटर के साथ जब चंद्रगुप्त मौर्य का युद्ध हुआ तो चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस निकेटर को हरा दिया और जब सेल्यूकस निकेटर को हराया तो सेल्यूकस निकेटर ने गांधार, काबुल, ये पूरा का पूरा इलाका चंद्रगुप्त मौर्य को दे दिया। तो ये तो जस्टिन का विवरण है। जस्टिन के बाद प्लिनी का भी विवरण है दोस्तों। प्लिनी के बारे में पढ़ा था, याद कीजिएगा क्या पढ़ा था, प्लिनी का विवरण है। और प्लिनी लिखता है कि चंद्रगुप्त मौर्य की सेना में 6 लाख पैदल सैनिक थे, 30,000 घुड़सवार थे और 9,000 हाथी थे। तो अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग विवरण दिया है, पर ये विवरण थोड़ा सा इमेजिनरी लगता है कि उस समय इतनी बड़ी सेना रखना, फिर क्योंकि सेना अगर आप रख रहे हैं तो सेना का फिर आपको पालन पोषण भी करना है, सैलरी वगैरह भी है, तो ये थोड़ा सा मुश्किल लगता है, बट स्टिल स्टिल ये चीज़ें बड़ा मेजर रोल प्ले कर रही हैं कि भैया बहुत बड़ी सेना तो हुआ करती थी, तभी इतने बड़े क्षेत्र पर वो अधिकार कर सके। अब देखिए साहब, सबसे बड़ा जो सैन्य अधिकारी है, सेनापति बता दिया मैंने, मेगस्थनीज ने यह कहा है कि जो सेना का रखरखाव है तो सेना के मैनेजमेंट के लिए छह समितियां हुआ करती थी और हर कमेटी में पांच मेंबर हुआ करते थे। तो मुझे तो लगता है कि मेगस्थनीज जहां जहां पर गए उन्होंने कमेटीज की बात ही की है, और हो सकता है कि कमेटीज बहुत ज़्यादा बनाई भी जाती हों, क्योंकि जब वो नगरीय प्रशासन की बात करते हैं तब भी वो छह कमेटियों कमेटीज की बात करते हैं, समितिज की बात करते हैं, और वो कहते हैं कि भैया हर एक में पांच पांच लोग थे और सिक्स कमिटीज मिलकर के पाटलिपुत्र का शासन चला रही थी। सेना के प्रशासन के बारे में, आर्मी के रूल के बारे में भी मेगस्थनीज ने यही लिखा है कि साहब छह कमेटियां थी और हर एक कमेटी में पांच पांच सदस्य हुआ करते थे और यही मिलकर के सेना का प्रशासन चलाया करते थे। जैसे कि एक समिति जो है वो नेवी का काम देखती थी, दूसरी जो समिति है वो लॉजिस्टिक्स का काम देखती थी, एक समिति आर्मी का काम देखती थी, एक जो है वो कैवलरी का काम किया करती थी, एक एलिफेंट थी और एक जो है वो रथ सेना को देखती थी, कैरियट को देखा करती थी। अब ये समितियों के नाम याद नहीं रखना है, बस इतना याद रखना है कि मेगस्थनीज ने कहा है कि सेना के रखरखाव छह अलग अलग समितियां किया करती थी और हर एक में पांच सदस्य हुआ करते थे। और अन्य अधिकारियों में एक नाम आता है आयुधगार अध्यक्ष का, जो कि लॉजिस्टिक्स को मेंटेन करता था। लॉजिस्टिक्स का मेंटेन होता है रसद। रसद जब सेना जाती है तो उसके लिए रसद लगती है, बहुत सारा सामान लगता है। तो जो लॉजिस्टिक है इनका मैनेजमेंट आयुधगार अध्यक्ष नाम का एक व्यक्ति करता था। और नव अध्यक्ष जल सेना के अध्यक्ष को कहा जाता था। जल सेना का जो प्रमुख है उसको नव अध्यक्ष कहा जाता था या नवाध्यक्ष कहा जाता था। ठीक है, तो सेना के बारे में कुछ बातें याद रखना। जस्टिन ने कहा है छह लाख की बदल सेना, और सॉरी छह लाख की सेना। प्लिनी ने भी कहा है छह लाख की सेना है। मेगस्थनीज ने कहा कि छह कमिटीज हुआ करती थी। सबसे बड़ा अधिकारी सेनापति है। वो व्यक्ति जो युद्ध में लड़ रहा है वो नायक है, जो रसद का ख्याल रख रहा है वो आयुधगार अध्यक्ष है, जो नौसेना का अध्यक्ष है उसे नवा अध्यक्ष कहा जा रहा है। ये बातें दोस्तों सैन्य प्रशासन के बारे में याद रखेंगे, आर्मी एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में याद रखेंगे। इसी के तहत अब हम बात करेंगे न्याय प्रशासन के बारे में। अब हम बात करेंगे जस्टिस के बारे में कि किस प्रकार की न्याय व्यवस्था चला करती थी। तो न्याय में दोस्तों सबसे बड़ा न्याय होता था राजा का न्याय। और देखिए, जब भी एक केंद्रीकृत शासन होता है, जब भी एक सेंट्रलाइज एडमिनिस्ट्रेशन होती है, तो हर चीज का जो सबसे बड़ी अथॉरिटी होती है, जो सुप्रीम अथॉरिटी होती है, वो हमेशा राजा के पास होती है दोस्तों, वो हमेशा किंग के पास होती है। ठीक है, तो यहां पर भी आपको याद रखना है जो हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी है वो राजा के पास है, वो किंग के पास है। ठीक है, लेकिन कुछ न्यायालय हुआ करते थे, जैसे जनपद के लेवल पर राजुक नाम का न्यायालय हुआ करता था जो प्रमुख भी था। ग्राम के स्तर पर ग्रामीणी प्रमुख हुआ करता था और वह न्याय किया करता था। लेकिन पूरे के पूरे मौर्य प्रशासन में न्याय व्यवस्था कठोर थी और दंड की व्यवस्था की गई थी। और कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में दो प्रकार के न्यायालयों का उल्लेख किया है, एक दीवानी न्यायालय जिसे धर्म स्थायी कहा जा रहा है और दूसरा फौजदारी न्यायालय जिसे कंटक शोधन कहा जा रहा है। और ये अभी हमने आपको बताया था कि दीवानी और फौजदारी में क्या अंतर है। दीवानी न्यायालय के प्रधान को धर्मस्थ या व्यवहारिक कहा जाता था, जबकि कंटक शोधन या फौजदारी न्यायालय के प्रधान को प्रदेष्ठा कहा जाता था। ये भी हमने अभी डिस्कस किया है। ठीक है, तो दो प्रकार के न्यायालय यहां भी देखने के लिए मिलेंगे, दीवानी और फौजदारी, दोनों प्रकार का जस्टिस डिपार्टमेंट देखने के लिए मिलता है। तो न्याय व्यवस्था में कुछ बड़ी बातें नहीं है, बस राजुक जनपद के स्तर पर है, ग्राम के स्तर पर ग्रामीणी है, ये कुछ बेसिक बातें दोस्तों आपको यहाँ देखने के लिए मिलती हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगले पार्ट को अब हम शुरू करते हैं। ठीक है, तो ये हो गई दोस्तों पूरे के पूरे मौर्य काल की प्रशासन व्यवस्था और एक चैप्टर हमारा यहाँ पर खत्म होता है, मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन, मौर्य काल की प्रशासनिक व्यवस्था। तो सारी बातें याद रखना, केंद्रीय प्रशासन हमने पढ़ा, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ा, उसमें तीर्थ की बात की। तीर्थ के अंदर में जो काम कर रहा था दोस्तों उसका नाम क्या था, तो उसे सॉरी तीर्थ के अंडर में जो काम कर रहे थे वो अध्यक्ष थे, राजा प्रमुख होता था, सहायता के लिए मंत्री परिषद थी। फिर हमने प्रांतीय प्रशासन की बात की। शासन को पांच प्रांतों में बांटा गया था। प्रांतों को चक्र भी कहा जाता था। प्रांतों के प्रमुख कुमार हुआ करते थे, जो कि दोस्तों राज परिवार के सदस्य हुआ करते थे और इनकी सहायता के लिए भी मंत्री परिषद हुआ करती थी। फिर हमने नगरीय प्रशासन की बात की तो नगरीय प्रशासन में मेगस्थनीज ने यह कहा है कि एक एस्टीनोमी नाम का व्यक्ति नगर का प्रमुख हुआ करता था। नगर का प्रशासन चलाने के लिए छह समितियां बनाई गई थीं। हर एक समिति में पांच लोग हुआ करते थे। नगरीय प्रशासन के बाद हमने राजस्व व्यवस्था की बात की, रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन को देखा तो सबसे बड़ा स्रोत भूमि कर था, अर्थात लैंड रेवेन्यू था। भूमि कर की जो मात्रा है कौटिल्य के हिसाब से एक बटे छह कुल उत्पादन का, टोटल प्रोडक्शन का, मेगस्थनीज के हिसाब से एक बटे चार है। इसके बाद हमने ये भी देखा कि तीन प्रकार की भूमि होती थी। सरकारी भूमि को सीता भूमि कहा जाता था, निजी भूमि को भाग कहा जाता था, और ऐसी भूमि जहां पर बिना वर्षा के अच्छी फसल हो जाती थी उसे अवैधमात्रक कहा जाता था। बिक्री कर भी लगाया जाता था जो कि कुल मूल्य का एक बटे दस होता था, जो कि प्राइस का वन बाय टेन होता था, और अगर बिक्री कर नहीं दिया तो मृत्यु दंड तक दिया जाता था। इसके अलावा भूमि मापन के लिए रज्जू नाम का एक कर लगाया जाता था, एक विविक नाम का कर था जो कि चारागाह पर लगाया जाता था। लेकिन जब भी आपात आता था दोस्तों, जब भी कोई फैमिन वगैरह आता था, अकाल आता था, तो उस समय करों में कुछ ना कुछ प्रकार का रिलैक्सेशन दिया जाता था। रेवेन्यू सिस्टम के बाद हमने गुप्तचर व्यवस्था की बात की, डिटेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन को डिस्कस किया। इसमें हमने यह देखा कि जो गुप्तचर हैं उनको गूढ़ पुरुष कहा जाता है और जो गुप्तचरों का विभाग है उसके प्रधान को महामात्य सर्प कहा जा रहा है। दो प्रकार के गुप्तचर हैं, एक ऐसे जो एक जगह रह करके कार्य करते हैं उन्हें संस्था कहा जा रहा है, जो घूमते रहते हैं दोस्तों उन्हें संचार का नाम दिया जा रहा है। तो अलग-अलग प्रकार के गुप्तचर देखने के लिए मिलते हैं। इसके बाद हमने सैन्य प्रशासन की बात की। सैन्य प्रशासन में हमने देखा कि जस्टिन और प्लिनी दोनों के ही डिस्क्रिप्शन से ये पता पड़ता है कि भैया छह लाख के आसपास की सेना थी, इसमें घोड़े भी शामिल थे, रथ भी शामिल थे और हाथी भी शामिल थे। इन्होंने पश्चिम उत्तर प्रांत पर कब्जा कर लिया था।
पूरे नॉर्थ वेस्ट इंडिया को इन्होंने कब्जा कर लिया था और ये क्लियर भी है, सेल्यूकस निकेटर को हराया गया था। सबसे बड़ा अधिकारी सेनापति कहलाता था। वह जो कि युद्ध के क्षेत्र में लड़ता था उसे नायक कहा जाता था दोस्तों, नायक, ठीक है। वह व्यक्ति जो कि रसद, लॉजिस्टिक की व्यवस्था करता था उसे आयुधराग अध्यक्ष कहा जाता था। जो नौसेना की व्यवस्था करता था उसे नव अध्यक्ष कहा जाता था। मेगस्थनीज ने यहां पर यह कहा है कि सेना का प्रशासन भी छह अलग-अलग समितियों के द्वारा चलाया जाता था, सिक्स अलग-अलग कमिटीज के द्वारा चलाया जाता था। फिर इसके बाद हमने न्याय व्यवस्था की बात की। न्याय व्यवस्था में हमने यह देखा कि भैया सबसे ऊपर तो राजा ही रहेगा, राजा के नीचे जनपद न्यायालय हुआ करते थे जहां पर राजुक हुआ करता था, उसके नीचे ग्राम हुआ करते थे जहां पर ग्रामीणी हुआ करता था, ठीक है। और कौटिल्य ने कहा है कि दो प्रकार के न्यायालय थे, दीवानी न्यायालय जिनको धर्मस्थ कहा गया है और इनका जो प्रधान है दोस्तों वो व्यवहारिक हुआ करता था, और फौजदारी न्यायालय जिनको कंटक शोधन कहा गया है और इनका जो प्रधान है वो प्रादिष्ठी हुआ करता था। बताइए क्या यहां तक टॉपिक क्लियर है? क्या यहां तक टॉपिक क्लियर है? फिर अपन आगे बढ़ते हैं अगले पार्ट पर। ओके, ऑल गुड। बस थोड़ा सा और अक्षय भाई, थोड़ा सा और, ठीक है, थोड़ा और साथ दे लो यार, बस फिर ख़त्म करते हैं। बस बस थोड़ा सा और, हाँ थोड़ा सा और। अरे बिल्कुल आगे अंकित जी, कार बनने लगी भैया, thank you, all good, चलो ठीक है, ओके ओके। चलो भैया आगे बढ़ते हैं, अगले पार्ट को हम शुरू करते हैं। एक छोटा सा पॉइंट और पढ़ते हैं, फिर अपन कल की क्लास में क्लियर कर लेंगे। अगला जो पार्ट अब हमें डिस्कस करना है, ये थोड़ी सी बात हम करेंगे मौर्यकालीन सामाजिक व्यवस्था के बारे में। मौर्य टाइम के सोशल सिस्टम की हम बात करेंगे या सोशल स्ट्रक्चर की दोस्तों हम यहाँ पर बात करेंगे। तो देखिए, पहले भी मैंने आपको बताया है कि अगर किसी भी काल की सामाजिक व्यवस्था की जानकारी आपको लेनी है तो सबसे पहले आप ये देखिए कि वहां पर स्त्रियों की स्थिति कैसी है, वहां पर विमेन की कंडीशन कैसी है। तो दोस्तों मौर्य काल में, मौर्य काल में महिलाओं को बहुत से अधिकार दिए गए थे। कौटिल्य के अर्थशास्त्र से ये पता पड़ता है कि महिलाओं को शिक्षा का अधिकार भी दिया गया था, इनको पुनः विवाह का अधिकार दिया गया था और साथ ही साथ नियोग प्रथा का अधिकार भी इनको दिया गया था। दूसरी बात यह है दोस्तों कि जब किसी समाज को हम देखते हैं तो हम शिक्षा की बात भी करते हैं, हम एजुकेशन की बात भी करते हैं। तो एजुकेशन का जो सबसे बड़ा केंद्र यहाँ पर था वो तक्षशिला था, और तक्षशिला बहुत प्रमुख केंद्र था जहां पर अलग-अलग जगह से लोग विद्या ग्रहण करने के लिए आते थे। देखिए, समाज में वेश्याओं का प्रचलन था, वेश्या समाज में पाई जाती थी और वेश्या के लिए गणिका शब्द का इस्तेमाल किया गया है। और दोस्तों, एक विशेष प्रकार की वेश्या होती थी जो कि अपना जीवन यापन करने के लिए, जो कि अपना लाइवलीहुड के लिए वेश्यावृत्ति करती थी, तो ऐसी वेश्या को रूपाजीवी कहा गया है। क्या कहा गया है? रूपाजीवी, जो कि रूप के आधार पर अपने जीवन का यापन करती है। तो देखिए, समाज में वेश्यावृत्ति का प्रचलन है जिसे गणिका कहा जा रहा है। ऐसी वेश्या जो कि अपना जीवन यापन करने के लिए वेश्यावृत्ति कर रही है, उन्हें रूपाजीवी कहा जा रहा है। स्त्रियों को शिक्षा का अधिकार है, पुनर्विवाह का अधिकार है, विधवा पुनर्विवाह, नियोग प्रथा का प्रचलन है, ये सारी चीजें हैं। तो कह सकते हैं कि स्त्रियों की स्थिति कंपैरेटिवली बेटर है, अपेक्षाकृत आपको ठीक देखने के लिए मिलेगी। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों समाज में वर्ण व्यवस्था का प्रचलन था। ठीक है, वर्ण व्यवस्था यहां पर प्रचलित थी, वर्ण सिस्टम यहां पर प्रचलित था। लेकिन कौटिल्य ने यह कहा है कि शूद्रों को अधिकार दिए गए थे और शूद्र के लिए दोस्तों कौटिल्य ने जिस शब्द का इस्तेमाल किया गया है वह शब्द है आर्य। तो कौटिल्य के अनुसार समाज में वर्ण व्यवस्था प्रचलित जरूर थी, लेकिन शूद्रों को अधिकार दिए गए थे और कौटिल्य ने आर्य शब्द के इस्तेमाल किया है शूद्रों के लिए। आगे बढ़ते हैं, कुछ और बातें हम जानते हैं। अगर यहां पर देखें तो मेगस्थनीज ने भारतीय समाज को सात वर्गों में विभाजित किया। Megasthenes has divided Indian society into the seven other part. ठीक है, उसमें सात अलग-अलग वर्ग हैं, उसमें सात अलग-अलग क्लासेस हैं। जैसे कि एक दार्शनिक का ग्रुप है, दूसरे सैनिक किसान हैं, तीसरे अहीर हैं, चौथे कारीगर हैं, पांचवें नंबर पर सैनिक है, छठवें नंबर पर निरीक्षक है और सातवें नंबर पर दोस्तों सभासद देखने के लिए मिलेगा। और ये मैंने आपको बता ही दिया है कि स्त्रियों को पुनर्विवाह का अधिकार है, विधवा विवाह का अधिकार है, नियोग प्रथा का प्रचलन था, गणिका जिसको वैश्या को कहा जाता था और स्वतंत्र रूप से वैश्यावृत्ति करने वाली स्त्रियों को रूपाजीवी कहा जाता था। ठीक है, और शिक्षा के केंद्र के रूप में तक्षशिला विकसित था, हालांकि अब तो सिर्फ उसके अवशेष बचे हैं, पर एक समय का बहुत बड़ा विश्वविद्यालय था दोस्तों तक्षशिला। तो यह जानकारी है सामाजिक व्यवस्था के बारे में, यह जानकारी है सोशल सिस्टम के बारे में।
अब हम बात कर लेते हैं आखिरी टॉपिक आज का दोस्तों, मौर्यकालीन अर्थव्यवस्था के बारे में, मौर्यन इकोनॉमी के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए, मौर्यकालीन अर्थव्यवस्था एक कृषि आधारित अर्थव्यवस्था थी, इसमें तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। प्राचीन काल में जितनी भी अर्थव्यवस्था थी उन सबका आधार कृषि हुआ करता था। इंडस वैली सिविलाइजेशन थे, आज तक हम ये देखते हुए आ रहे हैं। ठीक है, तो कृषि आधारित अर्थव्यवस्था थी, एग्रीकल्चर इकोनॉमी थी दोस्तों। सबसे अच्छी फसल धान को माना जाता था, जबकि गन्ना को एक बुरी फसल माना जाता था। इंटरेस्टिंग बात यह है कि मौर्य काल में पहली बार आपको प्रॉपर इरिगेशन सिस्टम देखने के लिए मिलेगा और यह कहा जाता है कि पहली बार सिंचाई के लिए मंडल कूपों अर्थात रिंग वेल का उपयोग किया जाएगा। ठीक है, इसके अलावा एग्रीकल्चर तो इंपॉर्टेंट था ही था, लेकिन दोस्तों प्रमुख उद्योग के रूप में कताई और बुनाई का काम भी हो रहा था। ठीक है, व्यापार और वाणिज्य के अधिकारी को पण्य अध्यक्ष कहा जाता था। ठीक, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको याद रखनी है। लेकिन एक चीज याद रखना कि सर आप ये बताइए कि अगर इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी, अगर आर्थिक आर्थिक गतिविधि होगी, तो उसके लिए विनिमय का माध्यम तो चाहिए, उसके लिए मीडियम ऑफ एक्सचेंज तो चाहिए। तो सर यहां पर क्या चल रहा था? तो यहां पर दो चीजें देखने के लिए मिलेंगी। एक तो कॉमन है जो हर जगह मिलती है, वस्तु विनिमय, जिसको हम बार्टर सिस्टम बोलते हैं। ठीक है, ये हमेशा चलेगा। लेकिन दूसरा दोस्तों यहां पर मुद्रा का चलन भी हो गया था, यहां पर करेंसी भी देखने के लिए मिलती है। सर मुद्रा को क्या कहा जाता था? तो मुद्रा को पण कहा जाता था। ये चांदी की होती थी, सिल्वर क्वाइन होते थे। और दोस्तों यह पंच मार्क सिक्के हुआ करते थे, पंच मार्क या आहत सिक्के इनको बोल सकते हैं। अर्थात एक विशेष प्रकार की मुहर इन पर लगाई जाती थी, एक विशेष प्रकार की सील इन पर लगाई जाती थी। तो पण, मौर्यकालीन मुद्रा को पण कहा जाता था, जो कि चांदी सिल्वर से बनी हुई थी, और ये सिक्के आहत सिक्के थे। अब देखो साहब, एग्रीकल्चर हो रहा है और ट्रेड भी हो रहा है, क्योंकि व्यापार सबसे ज्यादा सूत का हो रहा है और व्यापार का जो अधिकारी है वो पण्य अध्यक्ष है। तो सर अगर व्यापार हो रहा है, अगर ट्रेड हो रहा है, तो इसके लिए जरूरत पड़ेगी परिवहन की, और जब जब परिवहन की बात आएगी तो परिवहन के लिए जरूरत पड़ेगी मार्ग की। तो देखिए दो मार्ग प्रचलित थे, एक तो स्थल मार्ग जिसको हम लैंड रूट बोलते हैं दोस्तों, और दूसरा जल मार्ग भी यहाँ पर प्रचलित था, वाटर वे भी यहाँ पर हुआ करते थे। और कौटिल्य ने कौटिल्य ने अपनी अर्थशास्त्र में जल मार्ग को सर्वश्रेष्ठ बताया है। आप कहेंगे सर ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि उस समय पर जलीय डाकू नहीं हुआ करते थे, उस समय पर पायरेट्स ऑफ कैरिबियन जैसी कोई चीज नहीं हुआ करती थी। तो उस कौटिल्य का कहना है कि एक तो ये सस्ता है, बहुत जल्दी हो जाता है, दूसरा डाकुओं का यहाँ पर डर नहीं होता है। और स्थल मार्ग में, स्थल मार्ग में जो सबसे प्रमुख रोड थी वो थी उत्तरापथ, जो कि बंगाल से पेशावर तक थी दोस्तों, और दूसरी थी दक्षिणापथ, जो कि सारवती से लेकर के प्रतिष्ठान तक थी। वहीं जल मार्ग में एक भड़ौच बंदरगाह था और दूसरा ताम्रलिपि बंदरगाह था, ठीक है। और विनिमय का माध्यम मैंने बता ही दिया, चांदी के पंचमार्क सिक्के, और मापन की इकाइयों के रूप में दो इकाइयां प्रचलित थीं। अनाज को मापने के लिए, मतलब कि अनाज को तोलने के लिए द्रोण नाम की इकाई चला करती थी, जबकि भूमि मापन के लिए दोस्तों निवर्तन नाम की एक इकाई हुआ करती थी, ठीक है। तो ये इतनी बातें दोस्तों आपको यहां पर याद रखना है। तो अशोक के स्तूपों की जब हम बात करते हैं तो स्तूप का अर्थ होता है बुद्ध या बौद्ध संतों की स्मृति में उनके शारीरिक अवशेषों जैसे उनकी अस्थियां, दांत तथा उनके द्वारा प्रयुक्त वस्तुओं के ऊपर बनाई जाने वाली एक वास्तुकला की आकृति होती थी। अब दो मिनट एक छोटी सी बात समझना। देखो दोस्तों, ये जो वर्ड है स्तूप, स्तूप का पहली बार उल्लेख किया गया था ऋग्वेद में। ये सवाल कई बार पूछा जाता है कि स्तूप शब्द का पहली बार इस्तेमाल कहाँ किया गया, तो ऋग्वेद में स्तूप शब्द का पहली बार इस्तेमाल किया गया था। और स्तूप का अर्थ क्या होता है? ऋग्वेद में इसका अर्थ बताया गया है ढेर। इसका अर्थ क्या बताया गया है? ढेर बताया गया है। लेकिन स्तूप को प्रसिद्ध करने का जो काम है वो बौद्ध धर्म के द्वारा किया गया और बौद्ध धर्म में एक प्रथा को शुरू किया गया। जैसे कि मान लीजिए गौतम बुद्ध हैं, तो गौतम बुद्ध के शरीर के अवशेष बचेंगे, ठीक है, शरीर के अवशेष बचेंगे, उनके बॉडी के रिमेन बचेंगे। उसके अलावा मान लीजिए जिन वस्तुओं का वो इस्तेमाल करते थे, जिस भी ऑब्जेक्ट का वो इस्तेमाल करते थे, एक वो बचेगा। तो बौद्ध धर्म के लोगों ने क्या किया, वो लोग जो बौद्ध धर्म को मानते थे उन्होंने एक काम किया। जैसे मान लीजिए कि भगवान बुद्ध के द्वारा एक कलश का उपयोग किया जाता था, ये उदाहरण के लिए हम मान लेते हैं। तो उन्होंने क्या किया, इस कलश को यहाँ पर रखा और इसी के ऊपर एक आकृति का निर्माण कर दिया, एक भवन का निर्माण कर दिया और इसी को क्या कहा गया, स्तूप कहा गया। तो कभी भी अगर स्तूप की परिभाषा पूछी जाए तो इसे दोस्तों स्तूप कहा जाता है। बुद्ध या बौद्ध संतों की स्मृति में उनके शारीरिक अवशेष जैसे उनकी अस्थियां, दांत और उनके द्वारा प्रयुक्त वस्तुओं के ऊपर स्तूपों का निर्माण किया जाता था। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं, कुछ और बातें यहां पर जानते हैं। स्तूप का पहला उल्लेख ऋग्वेद में किया गया है, ये मैंने आपको बता दिया। ढेर भारत का जो प्राचीनतम स्तूप है वह है पिपरहवा स्तूप है, जो कि यूपी वाले इलाके में स्थित है। तीसरी बात, सांची स्तूप के बारे में कुछ बातें जान लेते हैं, जो कि मध्य प्रदेश के रायसेन में स्थित है। बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि एक तो MPPSC के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, और अगर आप भारत में भी किसी ऑल इंडिया exam की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी सांची का स्तूप महत्वपूर्ण हो जाता है। तो समझते हैं कुछ बातें सांची के स्तूप के बारे में, जो कि यहां आपको दिखाई दे रहा है। पहली महत्वपूर्ण बात यह है कि सांची का स्तूप का निर्माण अशोक के द्वारा करवाया गया था। हम अशोक के स्तूपों की बात कर रहे हैं तो सांची का स्तूप भी अशोक के द्वारा निर्मित था। दूसरी, इसमें ईंटों और साथ ही साथ लकड़ियों का इस्तेमाल किया गया था। तो पत्थर का इस्तेमाल नहीं किया गया, ईंटों का इस्तेमाल किया गया और लकड़ियों का इस्तेमाल किया गया। बाद में पुष्यमित्र शुंग ने यहां पर वेदिका वगैरह का निर्माण करवाया, पत्थर की वेदिका का निर्माण उसने करवा दिया। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि सांची का स्तूप मूल रूप से किससे बना है, तो याद रखना ईंटों का इस्तेमाल किया गया है और लकड़ी का इस्तेमाल किया गया है। अगली बात, 1818 में टॉयलर के द्वारा इसकी खोज की गई थी और इसमें एक स्तूप नहीं है, सांची में दोस्तों तीन स्तूप हैं। कौन-कौन से? एक है महास्तूप जिसमें भगवान बुद्ध के अवशेष हैं, दूसरा है काला स्तूप जिसमें अशोककालीन धर्म प्रचारकों के अवशेष हैं, और तीसरा है स्तूप क्रमांक तीन, स्तूप नंबर थ्री, जिसमें सारिपुत्र और महामोगलायन के अवशेष देखने के लिए मिलते हैं। तो ये प्रश्न भी आपसे पूछा जा सकता है कि सांची में स्तूपों की संख्या क्या है, what are the number of stupa in the Sanchi. Answer कीजिएगा तीन स्तूप हैं। महास्तूप जिसमें भगवान बुद्ध के अवशेष हैं, काला स्तूप जिसमें अशोककालीन धर्म प्रचारकों के अवशेष हैं। अशोक के टाइम पे जो प्रमोट कर रहे थे बुद्धिज्म को, उनके रिमेन देखने के लिए मिलेंगे। पता ही होगा आपको कि अशोक ने लगभग हर एक देश में बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए लोगों को भेजा था। अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को श्रीलंका वाले इलाके में अशोक ने भेजा था। और तीसरा जो स्तूप है उसमें सारिपुत्र और महामोगलायन के अवशेष देखने के लिए मिलते हैं। तो सांची का स्तूप कहाँ है भैया? रायसेन मध्य प्रदेश में है। टॉयलर के द्वारा खोज की गई, अशोक के द्वारा बनवाया गया, ईंट और लकड़ी का इस्तेमाल किया गया और इसमें तीन स्तूप स्थित हैं। ठीक है, अब दूसरा महत्वपूर्ण जो स्तूप है, एक तो हो गया सांची का स्तूप, इसके बाद जो एक और स्तूप है दोस्तों वह है भरहुत स्तूप, और यह कहां पर है? सतना मध्य प्रदेश वाले इलाके में स्थित है। तो भरहुत भी एमपी में है और सांची भी एमपी में है। पिपरहवा यूपी में है, जो कि सबसे पुराना स्तूप माना जाता है, ओल्डेस्ट स्तूप माना जाता है। ठीक है, आइए यहां पर देखते हैं। तो ये जो भरहुत स्तूप है दोस्तों, इसके बारे में कहा जाता है कि इसकी जो नींव है, इसका जो फाउंडेशन है, वो तो अशोक ने ही रखा था, इसकी नींव तो अशोक के द्वारा रखी गई, लेकिन इसे पूरा एक ब्राह्मण वंशीय शासक पुष्यमित्र शुंग ने किया था। किसने पूरा किया था? पुष्यमित्र शुंग के द्वारा इसे पूरा किया गया। तो याद रखना, भरहुत स्तूप का अंतिम निर्माण पुष्यमित्र शुंग के द्वारा किया गया है, लेकिन सम्राट अशोक के द्वारा इसकी नींव डाली गई थी। दोनों में काफी समानताएं हैं, लेकिन काफी अंतर भी देखने के लिए मिलते हैं। तो आइए भरहुत स्तूप के बारे में कुछ बातें जान लेते हैं। ये तो क्लियर हो गया, अशोक के द्वारा नींव रखी गई जबकि पुष्यमित्र शुंग के द्वारा इसे पूरा किया गया। अच्छा याद रखना, ये जो आप स्तूप देख रहे हैं ना, ये एक म्यूजियम के अंदर रखा गया है। आप कहोगे सर ये कैसे किया? बेसिकली दोस्तों, सांची का स्तूप आज भी हमें देखने के लिए मिल जाता है और आज भी वो पर्टिकुलर स्ट्रक्चर खड़ा हुआ है, लेकिन जो भरहुत स्तूप है वो लगभग खत्म हो चुका था, उसके कुछ ही हिस्से बचे हुए हैं। तो इन हिस्सों को प्रोटेक्ट करने के लिए इन्हें म्यूजियम के अंदर रख दिया गया है। ठीक है, तो भरहुत स्तूप याद रखेंगे। दूसरा, 1873 में अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा खोज की गई। और तीसरा पॉइंट, इसमें लाल बलुआ पत्थर का इस्तेमाल किया गया है। अशोक का सांची जो स्तूप है उसमें दोस्तों ईंट और लकड़ी का इस्तेमाल किया गया है। भरहुत स्तूप में लाल बलुआ पत्थर का इस्तेमाल किया गया है। और कई बार यह कहा जाता है कि इनका संबंध बौद्ध धर्म की हीनयान शाखा से भी रहा है, पर उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस याद रखें कि हीनयान शाखा से महत्व इनका रहा है। ठीक, चलो ये भी क्लियर हो गया। सर स्तूप भी हमें क्लियर हो गए, समझ रहे हैं ना क्या क्या पढ़ लिया हमने। एक बार मैं रिवाइज करा रहा हूं दोस्तों, सारी चीजें रिकॉल कर लेना। तो सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं मौर्यन आर्ट, और मौर्यन आर्ट में सबसे पहले हमने क्या पढ़ा? पिलर के बारे में पढ़ा, स्तंभों के बारे में पढ़ा। इसमें हमने सारनाथ स्तंभ के बारे में पढ़ा, जहां से दो चीजें मिली हैं। एक तो हमें हमारा राष्ट्रीय चिन्ह मिला है, नेशनल सिंबल या नेशनल एम्बलम मिला है, और दूसरा यहां से आपको याद रखना है कि अशोक चक्र मिला है दोस्तों। ठीक है, फिर हमने किसके बारे में बात की? स्तूप के बारे में बात की। स्तूप में दो स्तूपों की बात की, एक तो सांची का स्तूप जिसमें तीन स्तूप हैं और ये रायसेन मध्य प्रदेश में स्थित है, और दूसरा हमने डिस्कस किया भरहुत स्तूप, जो कि सतना वाले इलाके में स्थित है। ठीक, यहां तक तो क्लियर है सर। अब एक छोटा सा प्रश्न और, क्योंकि कई बार एमसीक्यू में ऐसे प्रश्न बन जाते हैं और MPPSC में हाल ही में एक दो प्रश्न थोड़ा सा गहराई से बने हुए हैं। तो एक चीज और आपको याद रखना है कि जो स्तूप होता है उसकी एक विशेष संरचना होती है, उसका एक डेडिकेटेड स्ट्रक्चर होता है। तो कई बार आपसे ये पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा भाग स्तूप में नहीं पाया जाता या स्तूप के अंग कौन-कौन से हैं। जैसे जब हम घर बनाते हैं तो उसमें जंगला होता है, उसमें अलमारी होती है, उसमें दरवाजा होता है, ये सारी चीजें होती हैं। तो इसी प्रकार स्तूप की भी एक संरचना होती है, स्तूप का भी एक स्ट्रक्चर होता है। इसको जरा ध्यान से यहां पर आप समझिए। सबसे पहली चीज, अगर स्तूप को आप देखें तो बाहर से शुरुआत करते हैं। स्तूप में हर जगह आपको ये गेट देखने के लिए मिलेगा, ये इस प्रकार से आपको एक गेट देखने के लिए मिलेगा और इसे कहा जाता है, देखो ये जहां पर मैं ये हाईलाइट कर रहा हूं, ये गेट है दोस्तों, इसे कहा जाता है तोरण। क्या कहा जाता है? तो हमने यहां पर लिख सकते हैं कि जो गेट होते हैं उसे क्या कहा जाता है? तोरण कहा जाता है। ओके, तोरण कहा जाता है। फिर आप देखो कि चारों तरफ आपको ये बाउंड्री देखने के लिए मिलेगी, एक प्रकार की रेलिंग कह सकते हैं, फेंसिंग कह सकते हैं। तो ये जो रेलिंग आपको देखने के लिए मिल रही है इसे वेदिका कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो एक प्रकार से बाउंड्री बोल सकते हैं, रेलिंग बोल सकते हैं और इसे वेदिका कहा जाता है। कहा जाता है कि ये जो वेदिका है यह बाहरी दुनिया और ईश्वर की दुनिया को अलग करती है, मतलब पवित्र दुनिया को अलग करती है। तो ये मनुष्य की दुनिया है और वेदिका के अंदर एक पवित्र दुनिया है, तो ये इन दोनों को अलग करती है। फिर आप देखो दोस्तों, यहां आपको एक इलाका दिखेगा और इस इलाके में परकम्मा लगा सकते हैं। परकम्मा बोलते हैं ना हमारे यहाँ पर, ऐसे ऐसे परकम्मा लगाते हैं। तो इस इलाके में आप परकम्मा लगा सकते हैं, इसे कहा जाता है प्रदक्षिणा पथ। तो एक प्रकार से हम हमारे यहाँ क्या बोलते हैं, हम बोल देते हैं भैया ये गैलरी है। क्या है ये? गैलरी है, ये बालकनी है, जो भी आप बोलना चाहें, पर इसे क्या बोला जाएगा? प्रदक्षिणा पथ बोला जाएगा। ठीक है, प्रदक्षिणा पथ बोला जाएगा। फिर देखो आगे बढ़ो, आगे बढ़ते हैं अपन। अब देखो यहां दोस्तों फिर एक और रेलिंग आपको दिखेगी, एक और रेलिंग आपको दिखेगी, दूसरी वाली रेलिंग देखना जो इस पर यहां मैं हाईलाइट कर रहा हूं। तो इसे मेधी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मेधी कहा जाता है। ओके, बस इतना याद रखें, बेसिक बेसिक चीजें कि दरवाजे को तोरण बोल रहे हैं, बाउंड्री को वेदिका बोल रहे हैं, अंदर का जो परिक्रमा वाला हिस्सा है उसको प्रदक्षिणा पद बोल रहे हैं। यहां तक याद रखो। फिर देखो दोस्तों, ये है ना, ये इसके अंदर कुछ ऐसा बनेगा। यहां पर आपने पवित्र सामग्री को रखा, इसको हम बोल सकते हैं कि यहां आपने अवशेषों को रखा, यहां आपने रिमेन को रखा, या तो भगवान बुद्ध के कुछ अवशेष रख दिए या उनसे संबंधित कुछ वस्तुओं को आपने रखा। अब इसके ऊपर आप एक ऐसा स्ट्रक्चर बनाओगे जो यहां आपको दिख रहा है, ये देख रहे हैं, ये इसके अंदर है, ये बाहर नहीं है। ये एक ऐसा स्ट्रक्चर मिलेगा, इसे कहा जाता है अंड। क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है अंड। अब इस अंड में भी आप देखो तो यहां आपको एक हल्का सा स्ट्रक्चर देखने के लिए मिलेगा। एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि हल्की सी फेंसिंग आपको देखने के लिए मिलेगी। इसे कहा जाता है हर्मिका। हर्मिका में क्या होता है, इसको ऐसे बनाते हैं। ये हो गई हर्मिका, मान लीजिए ये हर्मिका हो गई। हर्मिका के बीच से एक रॉड निकलती है दोस्तों, यहां अगर देख पा रहे हो तो यहां एक रॉड निकलती है। इस रॉड को कहा जाता है यत्री। क्या कहा जाता है? यत्री। और इस रॉड के ऊपर तीन ऐसी तस्तरी नुमा, जादू मूवी की याद आ रही होगी, तीन ऐसी तस्तरी नुमा कतारें लगी रहती हैं और इन्हें कहा जाता है छत्र। क्या कहा जाता है? छत्र कहा जाता है। तो इसमें बस इतना याद भी रख लोगे कि ये सारे पार्ट स्तूप की संरचना से जुड़े हुए हैं। They are associated with the structure of stupa. इतना भी काफी हो जाएगा कि दरवाजे को तोरण बोलते हैं, ये जो रेलिंग लगी है इसे वेदिका बोलते हैं, जहां परकम्मा लगाया जाता है उसे प्रदक्षिणा पद बोलते हैं। इसके ऊपर ये जो छोटी सी फेंसिंग दिख रही है इसे हर्मिका बोलते हैं। इसमें से जो रॉड निकलती है उसे यत्री बोलते हैं। और फिर तीन इसमें तस्तरी नुमा आकृति लगी रहती है उसे दोस्तों छत्र बोलते हैं। बस इंग्लिश और हिंदी दोनों में इनको समान नामों से जाना जाता है दोस्तों। ठीक, आगे बढ़ते हैं। यही बातें लिखी हुई हैं, इनको पीडीएफ से पढ़ लीजिएगा। यत्री यष्टि अलग-अलग शब्द का इस्तेमाल किया गया है। अच्छा, इन सब का एक अर्थ होता है, इन सब का एक महत्व होता है। जैसे हमारे मंदिर में अगर कोई भी चीज आप देखते हैं या मस्जिद में, गिरजाघर में कोई भी चीज आप देखते हैं तो उनके पीछे एक लॉजिक होता है, उनके पीछे एक धार्मिक महत्व की बात होती है। तो उसी प्रकार बौद्ध धर्म में भी स्तूप का अलग-अलग अर्थ है। जैसे तोरण के बारे में कहा जाता है कि यह चारों दिशाओं में बुद्ध के संदेश फैलाने का प्रतीक है, जो कि द्वार है।
वेदिका के बारे में कहा जाता है कि ये क्या करती है, पवित्र स्थल को सामान्य दुनिया से अलग करती है। तीसरा, अंड के बारे में कहा जाता है कि ये शांति का प्रतीक है। हर्मिका के बारे में कहा जाता है कि ये देवताओं का घर है। ठीक है, शत्र के बारे में कहा जाता है कि बुद्ध के विचारों का ये प्रतीक है जिसमें श्रद्धा, सम्मान और उदारता आते हैं। तीन तस्तरी लगी हुई है तो उसमें श्रद्धा, सम्मान और उदारता आता है। तो इनका अपना एक मीनिंग है, इनका अपना एक अर्थ है, यह भी आपको याद रखना है। इसी के साथ दोस्तों बौद्धकालीन जो एक प्रकार से आर्ट एंड कल्चर है उसको हमने डिस्कस कर लिया। ठीक, I think यहां तक कोई डाउट नहीं होगा। बहुत सिंपल चीजें हैं। स्तंभ डिस्कस किए, स्तूप डिस्कस किए। स्तंभ में सारनाथ स्तंभ को देखा, स्तूप में सांची का स्तूप देखा, भरहुत स्तूप देखा। भरहुत स्तूप को जो पूर्ण करवाया था वो पुष्यमित्र शुंग ने करवाया था, जबकि भरहुत स्तूप की जो खोज है वो अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा की गई थी। भरहुत सतना में है, सांची रायसेन मध्य प्रदेश में स्थित है। ओके, अब दोस्तों मौर्य साम्राज्य का आखिरी टॉपिक हम पढ़ने के लिए जा रहे हैं और आखिरी टॉपिक है अशोक के अभिलेख, अशोक इंक्रिप्शन, या इनको कह सकते हैं एडिक्ट ऑफ अशोका। अब देखो अभिलेख के बारे में पहले हम पढ़ चुके हैं। अभिलेख का मतलब क्या होता है कि जैसे मान लीजिए यहां एक चट्टान है दोस्तों, ये एक चट्टान है और इस चट्टान पर अगर आप कुछ लिखवा देते हैं, जैसे हमारे यहाँ क्या लिख देते हैं दोस्तों, हमारे यहाँ आपको देखने मिलेगा ऐसा प्यार का चिन्ह बना देंगे और कुछ ना कुछ देखने के लिए मिलेगा, सोनू लव मोनू, ठीक है, ये सब बातें देखने के लिए मिलेगी, बंटी बबली की कहानियां देखने के लिए मिलेंगी। आपने भी अगर ऐसा किया है तो आपको भी याद आ रहा होगा, नहीं किया है तो कहीं ना कहीं तो देखे ही होंगे कि ये चीज आपको देखने के लिए मिल जाती है जहां पर इन ऐसी बातों का इस्तेमाल किया जाता है। पर ये अभिलेख नहीं होते दोस्तों, ये होता है अभिलेखों को खराब करना। ठीक है, तो अभिलेख का मतलब ये होता है कि जैसे एक चट्टान है तो चट्टान पर आपने कुछ लिखवा दिया, मंदिरों में अक्सर ये चीज देखने के लिए मिलेगी। तो भारत में पहले भी अभिलेख पाए गए हैं, अशोक के पहले भी अभिलेख देखने के लिए मिलते हैं, पर सम्राट अशोक ने बड़े पैमाने पर अभिलेखों का प्रचलन किया, बड़े पैमाने पर एडिक्ट को चलाया। और तीन प्रकार के अभिलेख हुआ करते थे अशोक के समय, तीन प्रकार के एडिक्ट हुआ करते थे। एक होता था दोस्तों शिलालेख, जिसको कहा जाता है रॉक एडिक्ट। रॉक एडिक्ट में यह करते हैं कि यहां पर एक चट्टान है जो रखी हुई है ऑलरेडी, बस इस चट्टान को थोड़ा सा प्लेन कर दीजिए, मतलब इसको चिकना कर दीजिए, और उसके बाद फिर यहां पर चीजों को लिख दिया जाता था। तो इसे क्या कहा गया? शिलालेख कहा गया। और अशोक के समय तीन प्रकार के शिलालेख मिलते हैं दोस्तों। एक मिलते हैं बृहद शिलालेख, जो बहुत बड़े-बड़े शिलालेख हैं और इनकी संख्या चौदह है। दूसरे मिलते हैं लघु शिलालेख और तीसरे मिलते हैं पृथक शिलालेख, डिस्टिंक्ट रॉक एडिक्ट। ठीक है, तो तीन प्रकार के शिलालेख अशोक के समय देखने के लिए मिलेंगे। बृहद शिलालेख जिनको लार्ज रॉक एडिक्ट कहा जा रहा है, लघु शिलालेख माइनर रॉक एडिक्ट और पृथक शिलालेख डिस्टिंक्ट रॉक एडिक्ट। ओके, दूसरी बात स्तंभ लेख। तो इस बार आपने क्या किया, आप एक चट्टान लेकर के आए, तो आपने इस चट्टान से सबसे पहले एक पिलर तैयार किया, एक पिलर तैयार किया, जैसे कि सारनाथ स्तंभ हो गया, और फिर इस पिलर पर आपने कुछ बातें लिख दी, तो इसे क्या कहोगे भैया, इसे कहोगे स्तंभ लेख। और स्तंभ लेख भी दो प्रकार के हैं, पिलर एडिक्ट भी दो प्रकार के हैं। एक है दीर्घ, जो कि बड़े-बड़े पिलर हैं, इनकी संख्या सात है, और दूसरा है लघु, जिनकी संख्या के बारे में नहीं पता, तीन चार स्थानों से ये मिले हुए हैं। और तीसरा होता है दोस्तों गुहा लेख, तीसरा होता है केव एडिक्ट। अब देखिए, अशोक ने बराबर की गुफाओं में आजीवक संप्रदाय के लिए चार गुफाएं बनवाई थी अलग-अलग, बराबर की पहाड़ियों में चार गुफा बनवाई थी, कर्ज थी, चौपाट थी, सुदामा थी और विश्व झोपड़ी थी। तो उन गुफाओं के अंदर भी कुछ जानकारी लिखी गई है, तो उसे कहा जा रहा है केव एडिक्ट, उसे कहा जा रहा है गुहा लेख या गुफा लेख भी उसे कहा जाता है दोस्तों। ठीक है, तो अशोक के अभिलेखों के बारे में किसने सबसे पहली बार बताया, यह प्रश्न बनेगा। तो याद रखेंगे, अशोक के अभिलेखों के बारे में सबसे पहले फैंथलर नाम के व्यक्ति ने बताया था। तो फैंथलर नाम का एक व्यक्ति था, उसने देखा कि भैया यहां पर कुछ चट्टाने हैं, इन चट्टानों में कुछ लिखा हुआ है, अरे यहां पर तो कुछ स्तंभ हैं, पिलर हैं, इनके ऊपर भी कुछ लिखा हुआ है। तो फैंथलर ने लोगों को जाकर के बता दिया, पर कोई भी उस चीज को पढ़ नहीं पा रहा था कि आखिरकार इनके ऊपर क्या लिखा है। फिर एक और व्यक्ति आया जिसका नाम था जेम्स प्रिंसेप, जिसका नाम क्या था, जेम्स प्रिंसेप। और जेम्स प्रिंसेप ने आखिरकार ये पता लगाया कि इनके ऊपर क्या लिखा गया है। तो दो प्रश्न बनेंगे। पहला प्रश्न ये बनेगा कि अशोक के अभिलेखों की खोज किसने की, Who discovered the edict of Ashoka? Answer होगा फेंथलर। दूसरा प्रश्न आएगा, किसने अशोक के अभिलेखों को पढ़ना शुरू किया या पढ़ने में सफलता प्राप्त की, डिसाइफर किसने किया? तो आंसर आएगा जेम्स प्रिंसेप के द्वारा अशोक के अभिलेखों को पढ़ा गया। तीसरा प्रश्न, अशोक के शिलालेखों की संख्या क्या है? What is the number of rock edict of Ashoka? चौदह, फोर्टीन है क्योंकि वही मेजर है। अशोक के स्तंभ लेखों की संख्या क्या है? What is the number of pillar edict of Ashoka? Answer कीजिएगा सेवन। कितनी है? सात है। ओके, अब सर एक बात और बताइए, अशोक के अभिलेख हैं, बहुत सारी जानकारी हमको इसी चीज से मिली है। सर इनकी भाषा क्या थी, इनकी लैंग्वेज क्या थी? तो अशोक के अभिलेख तीन भाषाओं में लिखे गए हैं। ग्रीक और अरमाइक लिपि में लिखे गए हैं दोस्तों, खरोष्ठी लिपि में लिखे गए हैं। ग्रीक और अरमाइक लिपि के जो अब, अब, अभिलेख हैं वो अफगानिस्तान से मिले हैं। खरोष्ठी लिपि जो कि दाएं से बाएं अर्थात राइट से लेफ्ट, राइट से लेफ्ट लिखी जाती है, ऐसे अभिलेख पाकिस्तान वाले इलाके में मिले हैं। बाकी पूरे भारत में ब्राह्मी लिपि के अभिलेख लिखे हैं। तो एक प्रश्न यहां से भी बनेगा कि अशोक के शिलालेख सर्वाधिक किस लिपि में प्राप्त हुए हैं, तो आंसर करेंगे ब्राह्मी लिपि में मिले हैं। दूसरा प्रश्न बनेगा, निम्नलिखित में से कौन सी लिपि में अशोक के शिलालेखों की प्राप्ति नहीं हुई है? आंसर दे देगा ग्रीक, अरमाइक, खरोष्ठी, ब्राह्मी, ठीक है, खरोष्ठी, ब्राह्मी और एक आध और दे देगा। तो याद रखना ग्रीक, अरमाइक, खरोष्ठी और ब्राह्मी, इन चारों लिपियों में अशोक के अभिलेख प्राप्त हुए हैं। ठीक, ये बेसिक इंफॉर्मेशन है। एक मिनट का समय दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं।
ओके, तो दोस्तों यहां से कुछ बातें आपको याद रखनी है। जैसे एक पॉइंट क्या है कि अब यहां पर हम एक लिस्ट डिस्कस करेंगे जिसमें हम चौदह लेखों की, चौदह शिलालेखों की बात करेंगे, फोर्टीन रॉक एडिक्ट को हम डिस्कस करेंगे, स्तंभ लेखों की बात करेंगे। तो ये सारी चीजें आपको याद नहीं रखना है। जो इंपॉर्टेंट पोर्शन था वो ये था जो मैंने आपको समझा दिया, इसे याद रखिएगा। इसके बाद कुछ चीजें हैं ये मैं आपको रीड करके बता दे रहा हूं, पर उतनी ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन टॉपिक के कंप्लीशन के लिए ये चीजें मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं। जैसे यहां आप देखें तो सबसे पहले आपको देखने मिलेंगे अशोक के दीर्घ शिलालेख, long rock edict of Ashoka, और इनकी संख्या कितनी है? चौदह है, और यह आठ अलग-अलग स्थानों से मिले हैं दोस्तों, आठ अलग-अलग प्लेसों से ये मिले हैं और इनकी संख्या कितनी है? चौदह है। ये देखिए एक पूरी की पूरी लिस्ट है। तो इस लिस्ट को आप घर पर जाकर के पढ़ेंगे। इस लिस्ट का पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट अभिलेख शिलालेख है तो एक आप याद रखेंगे चौथा शिलालेख, फोर्थ रॉक एडिक्ट, क्योंकि इसमें कहा गया है कि अशोक ने भेरी घोष की जगह धम्म घोष को अपनाया, और भेरी घोष का मतलब था द पॉलिसी ऑफ वॉर और द पॉलिसी ऑफ वायलेंस, हिंसा की नीति को छोड़ करके धर्म की नीति या अहिंसा की नीति को अपनाया। दूसरा यहां पर एक और आपको याद रखना है, यह है दोस्तों ग्यारहवां अभिलेख, इलेवेंथ रॉक एडिक्ट, क्योंकि ग्यारहवें अभिलेख में, इलेवेंथ रॉक एडिक्ट में अशोक के धम्म की व्याख्या की गई है। Dhamma of Ashoka is explained, और धम्म का मतलब हम पहले से जानते हैं दोस्तों, यह नैतिक नियमों की एक संहिता थी। It was the code of rural moral rules. ठीक, फिर अगर आगे बढ़े तो एक और याद रखेंगे तेरहवां, थर्टीन रॉक एडिक्ट, इसमें कलिंग युद्ध का वर्णन किया गया है, कलिंग वॉर को इसमें एक्सप्लेन किया गया है। फिर दोस्तों अशोक के कुछ लघु शिलालेख हैं, अशोक के कुछ माइनर रॉक एडिक्ट हैं, जिससे अशोक के व्यक्तिगत जीवन की जानकारी मिलती है, पर्सनल लाइफ की इंफॉर्मेशन मिलती है। फॉर एन एग्जाम्पल कि इसमें एक है मास्की अभिलेख जो कि कर्नाटक से हमको मिला है, तो उसमें हमें अशोक का नाम क्या मिलता है? अशोक मिलता है।
एक है भाब्रू अभिलेख जो कि राजस्थान से मिला है, तो इसमें अशोक ने स्वयं को मगध का राजा कहा है। और एक है दोस्तों एरनगुड अभिलेख, और इस अभिलेख की लेखन शैली अभिलेख में अलग तरीके से लिखा गया है। पर दो हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि मास्की अभिलेख में अशोक का नाम अशोक मिलता है, भाब्रू अभिलेख में अशोक ने अपने आप को मगध का राजा कहा है। जबकि दोस्तों जेम्स प्रिंसेप ने जिस अभिलेख की खोज की थी उसमें अशोक को देवनाम पियदस्सी कहा गया था। तो यह अशोक के लघु शिलालेख हो जाएंगे, माइनर हो जाएंगे। इसके बाद अशोक के दो पृथक शिलालेख हैं। पृथक का मतलब यह है कि इन्हें किसी भी नंबर के तहत नहीं रखा गया, इनकी खोज अलग से की गई। तो अशोक के पृथक शिलालेखों में अशोक ने सिर्फ एक बात को दोहराया है कि जो प्रजा है, प्रजा क्या है? प्रजा मेरी संतान है, इस बात को दर्शाया है। प्रजा क्या है? मेरी संतान है, इस बात को बार-बार दोहराया है। ठीक है, दोनों में एक ही बात देखने के लिए मिलेगी। फिर दोस्तों अशोक के कुछ आपको पिलर स्टोन, ये पर यहाँ पर स्तंभ लेख है, बृहद स्तंभ लेख है दोस्तों, याद रखिएगा। तो स्तंभ लेखों की संख्या सात है, पिलर एडिक्ट का नंबर सेवन है, जो छह अलग-अलग स्थानों से मिले हैं। पूरे आपको याद नहीं करना है, दो तीन इसमें याद रखिएगा। एक दिल्ली मेरठ, पहले यह मेरठ में था, बाद में फिरोज शाह तुगलक इसको दिल्ली लेकर के आया। दिल्ली टोपरा, तो पहले यह हरियाणा के टोपरा में था और फिरोज तुगलक इसको दिल्ली में लेकर के आया। एक है इसमें कौशाम्बी या प्रयाग स्तंभ लेख, जो कि यूपी में मिलता है दोस्तों, और इसमें अशोक की रानी कारुवाकी तथा पुत्र तीवर का उल्लेख है। यही कारण है कि इसे रानी का अभिलेख भी कहा जाता है। अकबर के शासनकाल में जहांगीर द्वारा इलाहाबाद के किले में इसे रख दिया गया था। तो कौशाम्बी या प्रयाग स्तंभ के नाम से इसे जाना जाता है। और चूंकि इसमें अशोक की रानी कारुवाकी और पुत्र तीवर का उल्लेख है, इस कारण से इसे रानी का अभिलेख भी कहा जाता है। फिर दोस्तों अशोक के कुछ लघु स्तंभ लेख हैं, इसमें सांची का स्तंभ लेख है और रुम्मिनदेई, रुम्मिनदेई में अशोक के लुम्बिनी आने की जानकारी मिलती है। और निगाली सागर अभिलेख जो कि नेपाल में ही मिला है, इससे अशोक के निगाली सागर में आने की जानकारी मिलती है। तो इसी के साथ दोस्तों अशोक वाला टॉपिक खत्म हो जाता है।
तो आज की क्लास में, जो कि हमारी आज जनवरी दिसंबर 2020 है, 2020 की हमारी आखिरी क्लास है, तो आज की क्लास में दोस्तों हम ब्राह्मण वंशों के बारे में पढ़ेंगे। पिछली क्लास में हमने मौर्य साम्राज्य के बारे में सारी बातें कर ली थी। इस क्लास में हम दो ब्राह्मण वंशों की बात करेंगे, एक शुंग वंश को डिस्कस करेंगे और दूसरा हम सातवाहन वंश के बारे में बात करेंगे। शुंग डायनेस्टी के बारे में बात करेंगे और सातवाहन डायनेस्टी के बारे में दोस्तों हम बात करेंगे। तो आइए समझते हैं कि भारत में जो ब्राह्मण राज्यों का उदय हुआ, जिसमें शुंग वंश आता है, कण्व वंश आता है, सातवाहन, वाकाटक और कलिंग का चेदी वंश आता है, तो इनका उद्भव कैसे हुआ और कैसे ये पूरी की पूरी कहानी शुरू होती है। तो देखिए, सबसे पहले एक बेसिक कंसेप्ट को आपको समझना होगा। होता यह है दोस्तों, एक मिनट समझिए इस बात को कि देखिए, एक छोटी सी कहानी पहले आपको समझनी पड़ेगी। जैसे ही मौर्य साम्राज्य का अंत होता है, जैसे ही मौर्य एम्पायर का अंत होता है, भारत में दो अलग-अलग राज्यों की उत्पत्ति होती है। भारत का जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस है, जिसे हम भारत का उत्तर पश्चिमी भाग कहते हैं, जिसमें कि पंजाब, सिंध और दूसरे अन्य इलाके आते हैं, तो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस पर आक्रमण हुआ विदेशी शासकों का। किसका आक्रमण हुआ? विदेशी शासकों का आगमन हुआ। यहां पर फॉरेन इन्वेडर आना शुरू हो गए, ठीक है। और इसी समय जब भारत के नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस पर, जब भारत के उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत पर विदेशियों का शासन था, इसमें कौन-कौन से विदेशी आएंगे? तो इसमें एक नाम आता है हिंद यूनान शासक का। किसका आता है? हिंद यूनान शासक का नाम आता है, इंडो ग्रीक रूलर का नाम आता है। इसके बाद दोस्तों आपको शक शासक देखने के लिए मिलेंगे, जिनको सीथियन भी कहा जाता है, ओके। इसके बाद आपको पहलव शासक देखने के लिए मिलेंगे, पहलव, जिनको पार्थियन भी कहा जाता है, पार्थियन भी कहा जाता है। और इसके बाद आपको कुषाण वंश का शासन देखने के लिए मिलेगा। तो ये आपको चीजें देखने के लिए मिलेंगी। यहां पर इस प्रकार से अलग-अलग वंशों का उद्भव देखने के लिए, I am sorry यार एक मिनट, यार शायद वो पीपीटी चली गई।
चलिए एक बार देख लेते हैं जल्दी से, सॉरी पीपीटी चली गई थी शायद वो। ओके, तो देखिए हमने ये देखा कि जैसे ही मौर्य काल का पतन होता है तो मौर्य काल के पतन के बाद जो भारत का नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस वाला इलाका है वहां पर आपको विदेशी शासक देखने के लिए मिलेंगे, फॉरेन इन्वेडर देखने के लिए मिलेंगे, जिसमें पहला नाम आएगा इंडो ग्रीक रीडर का, दूसरा नाम आएगा शक शासकों का, तीसरा नाम आएगा पहलव शासकों का और चौथा नाम आएगा कुषाण शासकों का। अब याद रखना है, जब भारत के उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत पर अर्थात सिंध वाले इलाके में, पंजाब वाले इलाके में, मॉडर्न पाकिस्तान वाले इलाके में, इस इलाके में जब विदेशी शासक रूल कर रहे थे तो उसी समय दोस्तों जो मगध वाला इलाका है और मगध के साथ साथ जो महाराष्ट्र वाला इलाका है, यहां पर कुछ राज्यों का उदय हुआ और ये सभी राज्य ब्राह्मण वंश से संबंधित थे, ये सभी ब्राह्मण वर्ण से आते थे, तो इन्हें कहा गया ब्राह्मण वंशीय राज्य, इन्हें कहा गया ब्राह्मण स्टेट। और ब्राह्मण वंशीय राज्यों में सबसे पहला जो नाम आता है दोस्तों वो आता है शुंग वंश का। किसका आता है? शुंग वंश का नाम आता है, शुंग डायनेस्टी का नाम आता है, जिसकी स्थापना पुष्यमित्र शुंग के द्वारा की गई थी। शुंग वंश के बाद अगला जो नाम आता है वो कण्व वंश का आता है, जिसकी स्थापना वसुदेव के द्वारा की गई थी। कण्व वंश के बाद जो तीसरा नाम आता है यह होता है दोस्तों महाराष्ट्र और, अ, तेलंगाना वाले इलाके में सातवाहन वंश का नाम आता है, जिसकी स्थापना शिमुक के द्वारा की गई थी। और चौथा जो राज्य आता है दोस्तों इसका नाम है वाकाटक वंश, वाकाटक वंश, जिसकी स्थापना विंध्य शक्ति ने की थी। तो एक चीज अभी अपने दिमाग में फिट कर लीजिए कि ये दोनों के दोनों राज्य एक दूसरे के समानांतर हैं, ये दोनों के दोनों स्टेट एक दूसरे के पैरेलल हैं। इंडिया के नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस पर फॉरेन रूलर्स आपको देखने के लिए मिलेंगे, जबकि भारत में मगध और उसके आसपास के क्षेत्र में और दक्षिण भारत में महाराष्ट्र और तेलंगाना वाले इलाके में आपको भारतीय शासक देखने के लिए मिलेंगे और भारतीय शासकों में भी आपको ब्राह्मण वंश के शासक देखने के लिए मिलेंगे। तो कई बार इनका क्रम पूछता है दोस्तों, तो ये क्रम आपको जरूर याद रखना है, जो मैंने यहां पर भी बना दिया है। देखिए, मौर्य उत्तर काल के बाद विदेशी राज्यों की स्थापना उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत और मध्य भारत वाले इलाके में होती है। हिंद यवन, शक, पल्लव, ये पहलव है, और कुषाण वंश के शासक देखने के लिए मिलेंगे। भारत के देसी ब्राह्मण राज्यों की स्थापना होती है, इंडिजिनस ब्राह्मण स्टेट की स्थापना होती है और यह पाटलिपुत्र और महाराष्ट्र वाले इलाके में स्थापना होती है। इसमें शुंग, कण्व, आंध्र सातवाहन, वाकाटक और कलिंग का चेदी वंश प्रमुख है। ठीक है, I wish ये पूरी कहानी आपके दिमाग में क्लियर हो गई होगी। तो अब हम बात करेंगे दोस्तों ब्राह्मण राज्यों के बारे में। अब हम डिस्कस करेंगे ब्राह्मण रूलर्स के बारे में। तो आइए डिस्कस करते हैं। तो देखिए, मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद पाटलिपुत्र तथा महाराष्ट्र के समीप विकसित राज्यों को ब्राह्मण वंशीय राज्य कहा गया। चूंकि इनकी स्थापना भारत के ब्राह्मण वर्गीय लोगों के द्वारा की गई थी, यही कारण है कि इन्हें इंडिजिनस कहा जा रहा है, इन्हें स्वदेशी राज्य कहा जा रहा है और दूसरा इन्हें ब्राह्मण वंशीय राज्य कहा जा रहा है। इसमें पांच प्रमुख राज्य देखने के लिए मिलते हैं। सबसे पहला राज्य है दोस्तों शुंग वंश, जिसकी स्थापना पुष्यमित्र शुंग के द्वारा की गई थी। दूसरा राज्य है कण्व वंश, जिसकी स्थापना वसुदेव के द्वारा की गई थी। तीसरा राज्य है सातवाहन वंश, जिसकी स्थापना शिमुक के द्वारा की गई थी। और चौथा वंश है वाकाटक वंश, जिसकी स्थापना विंध्य शक्ति के द्वारा की गई थी। और एक कलिंग वाले इलाके में चेदी राज्य भी आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ये प्रमुख राज्य दोस्तों देखने के लिए मिलेंगे। अब सबसे पहले हमें बात करनी है शुंग वंश की, उसके बाद आज की ही क्लास में हम कण्व वंश की बात करेंगे और आज ही की क्लास में हम सातवाहन वंश की बात करेंगे। तो इन तीन वंशों को हमें आज की अपनी इस क्लास में खत्म करना है। इन तीन डायनेस्टीज को आज हम अपनी क्लास में दोस्तों खत्म कर रहे होंगे। तो चलिए बात करते हैं और टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। तो शुंग वंश की स्थापना पुष्यमित्र शुंग के द्वारा की गई थी और जो शुंग है वो मूलतः उज्जैन की एक ब्राह्मण जाति है। तो यहां से एक प्रश्न आ सकता है, क्योंकि एमपी अब पुलिस का भी नोटिफिकेशन आ गया है, MPPSC का भी एग्जाम आने वाला है, तो यहां से एक प्रश्न आ सकता है कि शुंग कहां की ब्राह्मण जाति थी। तो याद रखना है शुंग मूलतः उज्जैन की एक ब्राह्मण जाति थी। शुंग वंश के प्रमुख राजाओं में पुष्यमित्र शुंग, उसके बाद अग्निमित्र, जिसके ऊपर कालिदास ने मालविकाग्निमित्रम नामक नाटक की रचना की थी, फिर वसुमित्र का नाम आता है, भागभद्र का नाम आता है और सबसे आखिर में देवभूति का नाम निकल करके आता है। तो दो प्रश्न यहां से सीधे सीधे बनेंगे। पहला प्रश्न, शुंग वंश का संस्थापक कौन था? तो आंसर कीजिएगा पुष्यमित्र शुंग। और दूसरा प्रश्न बनेगा, शुंग वंश का अंतिम शासक कौन था? तो आंसर कीजिएगा Devabhuti was the last ruler of the Shunga dynasty. ठीक है, चलिए टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं पुष्यमित्र शुंग के बारे में। तो पहली चीज याद रखें कि मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहद्रथ की हत्या करके मगध में शुंग वंश की नींव डाली थी। तो ये हमने पहले भी पढ़ा था जब हम मौर्यकालीन परवर्ती शासकों को पढ़ रहे थे, लेटर मुगल रूलर्स को पढ़ रहे थे, तो उसमें हमने डिस्कस किया था कि मौर्य वंश का अंतिम शासक बृहदत्त था और बृहदत्त की हत्या करके पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना की थी। That we have already discussed. ठीक, तो यहां पर तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए। सर, शुंग वंश की स्थापना पुष्यमित्र शुंग ने की, ये बात क्लियर है। इसने अपनी राजधानी किसे बनाया? तो पुष्यमित्र शुंग की राजधानी विदिशा हुआ करती थी। यह भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है। शुंग कहाँ की ब्राह्मण जाति थे? उज्जैन की ब्राह्मण जाति थे। शुंग ने अपनी राजधानी किसे बनाया? तो याद रखना, शुंग ने अपनी राजधानी विदिशा वाले इलाके को बनाया था। अब हम पुष्यमित्र शुंग के कुछ कार्यों को डिस्कस कर लेते हैं, मेजर वर्क के बारे में बात कर लेते हैं। पहली चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है पुष्यमित्र शुंग के बारे में वो यह है कि पुष्यमित्र शुंग ने दो बार अश्वमेघ यज्ञ का आयोजन करवाया था और इसमें उसके पुरोहित पतंजलि थे और पतंजलि के द्वारा महाभाष्य नाम की किताब की रचना की गई थी जो कि अष्ट अध्यायी पर एक टीका थी। तो दो प्रश्न, पुष्यमित्र शुंग ने कितनी बार अश्वमेघ यज्ञ करवाया? दो बार अश्वमेघ यज्ञ करवाया। एक और प्रश्न, पुष्यमित्र शुंग के पुरोहित का नाम क्या है या पतंजलि किसके पुरोहित थे? यह भी एक प्रश्न बन सकता है। तो ये दो तीन प्रश्न आपको यहां से याद रखने हैं। आगे बढ़ें दोस्तों, तो अगला, इसने इंडो ग्रीक रूलर मिनांडर को हराया था। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, अब देखो यहीं से चीजें निकल करके आती हैं। तो जैसा हमने बताया कि भारत के एक इलाके में जो कि नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस का इलाका है, वहां पर फॉरेन रूलर्स थे और फॉरेन रूलर में यहाँ पर इंडो ग्रीक रूलर हुआ करते थे। और दूसरा जो मगध वाला इलाका है, जो मगध वाला रीजन है, यहाँ पर शुंगा डायनेस्टी का शासन था। तो पुष्यमित्र शुंग और इंडो ग्रीक रूलर मिनांडर के बीच में एक युद्ध हुआ और इस युद्ध में पुष्यमित्र शुंग ने मिनांडर को हराया था, which was a great achievement उस समय की अगर हम बात करें। तीसरा जो फैक्ट है वो यह है कि इसने सतना में भरहुत स्तूप का निर्माण पूरा करवाया था। तो ये भी हमने कल की क्लास में पढ़ा था कि अशोक के द्वारा सतना में भरहुत स्तूप की नींव डाली गई, लेकिन उस स्तूप को पूरा करवाने का श्रेय पुष्यमित्र शुंग को जाता है और भरहुत स्तूप की खोज अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा की गई थी। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं।
और चौथा फैक्ट है कि वैदिक धर्म और संस्कृत का पुनरुत्थान। This is the most important part. देखिए अब भारत में क्या हो रहा था, तो अगर आप याद करें तो मौर्य काल के पतन के जब हमने कारण पढ़े थे, मौर्य एम्पायर के जब डिक्लाइन के हम रीजन पढ़ रहे थे, तो उसमें हमने एक कारण पढ़ा था कि ब्राह्मणों की प्रतिक्रिया, ठीक है, रिएक्शन ऑफ the Brahmins, ये हमने डिस्कस किया था। देखिए जब अशोक का समय आया तो अशोक ने बौद्ध धर्म को अत्यधिक बढ़ावा दिया, तो जिसमें संस्कृत और जितना भी वैदिक धर्म था वो कहीं ना कहीं पीछे छूट गया। और जब ब्राह्मण वंशीय शासक दोबारा से आए तो इन्होंने न सिर्फ ब्राह्मण वंश की स्थापना की बल्कि संस्कृत और वेदों के महत्व को फिर से स्थापित किया। तो पुष्यमित्र शुंग के बारे में कहा जाता है कि इसने पुनः वैदिक काल की शुरुआत कर दी, इसने वापस से वैदिक एज को शुरू कर दिया, वेदों को फिर से महत्व दिया जाने लगा और संस्कृत भाषा को फिर से महत्व दिया जाने लगा। तो एक प्रश्न और निकल के आएगा कि किसे वैदिक धर्म और संस्कृत का पुनरुत्थानकर्ता कहा जाता है, resurgence of the Vedic religion and the Sanskrit. याद रखेंगे शुंग वंश का संस्थापक पुष्यमित्र शुंग। और पांचवा और आखिरी फैक्ट आपको याद रखना है कि पुष्यमित्र शुंग ने सांची स्तूप की वेदिका का पुनः निर्माण कराया था। वेदिका हमने कल पढ़ी थी, आपको याद होगा, हमने स्तूप की आकृति पढ़ी थी। एक दरवाजा होता है जिसे तोरण कहा जाता है, इसके चारों ओर बाउंड्री होती है जिसे वेदिका कहा जाता है। यहाँ पर परकम्मा लगाने के लिए एक रास्ता होता है जिसे प्रदक्षिणा पथ कहा जाता है। एक आकृति होती है, इसे अंड कहा जाता है। यहाँ पर एक रेलिंग देखने के लिए मिलेगी, इसे हर्मिका कहा जाता है। फिर यहाँ पर एक छतरी देखने के लिए मिलेगी, इसे यष्टि कहा जाता है। और यहाँ आपको कुछ इस प्रकार के तीन पंख देखने के लिए मिलेंगे, इसे दोस्तों छत्र कहा जाता है। तो ये हमने कल पढ़ा हुआ था, I wish यहाँ आपका रिवीजन भी हो गया। तो देखिए पुष्यमित्र शुंग ने क्या किया था, अशोक ने जो रेलिंग बनवाई थी, अशोक ने जो रेलिंग बनवाई थी वो लकड़ी की बनवाई थी, ठीक है। तो पुष्यमित्र शुंग ने इसको पत्थर का बनवा दिया था। किसका बनवा दिया था? पत्थर का बनवा दिया था, स्टोन का बनवा दिया था। याद है ना, हमने कल पढ़ा था कि अशोक ने जो सांची का स्तूप बनवाया था वो ईंटों का और लकड़ी का बनवाया था। तो ये चीज फिर चेंज कर दी गई। आइए आगे बढ़ते हैं, पुष्यमित्र शुंग के बारे में इतनी बातें याद रखिएगा। अब हम कुछ अन्य शुंग शासकों को डिस्कस कर लेते हैं, अदर शुंग रूलर्स को जरा यहां पर हम डिस्कस कर लेते हैं। तो अगले शुंग शासक का नाम है दोस्तों अग्निमित्र, और इसके बारे में सिर्फ एक ही फैक्ट आपको याद रखना है कि कालिदास के द्वारा एक नाटक लिखा गया था जिसका नाम है मालविकाग्निमित्रम। तो मालविकाग्निमित्रम रानी मालविका और अग्निमित्र के ऊपर लिखा गया था। तो ये प्रश्न भी कई बार पूछ लिया जाता है, दो तीन प्रश्न आ जाते हैं।
कि मालविकाग्निमित्रम की रचना किसके द्वारा की गई? आंसर करेंगे कालिदास के द्वारा की गई। मालविकाग्निमित्रम का नायक कौन था? Who was the main lead of Malavikaagnimitram? तो आंसर करेंगे शुंग वंश का शासक अग्निमित्र। ठीक है, उसके ऊपर लिखा गया था। तीसरा दोस्तों एक और महत्वपूर्ण राजा है, इसका नाम है भागभद्र। क्या नाम है? भागभद्र। तो भागभद्र के समय एक महत्वपूर्ण घटना यह हुई थी कि यूनानी राजा एंटियाक्लिडिस ने हेलियोडोरस नाम के राजदूत को भागभद्र के दरबार में भेजा था। और जब हेलियोडोरस विदिशा आया, विदिशा राजधानी है याद रखिएगा शुंग वंश की, जब हेलियोडोरस विदिशा आया तो विदिशा आकर के वह भागवत धर्म से बहुत ज्यादा प्रभावित हुआ और उसने भागवत धर्म को स्वीकार कर लिया। और जैसे ही उसने भागवत धर्म को स्वीकार किया तो भागवत वासुदेव के सम्मान में, भागवत वासुदेव के सम्मान में गरुड़ स्तंभ या गरुड़ ध्वज की स्थापना की। तो यहां से भी एक प्रश्न निकल के आता है कि हेलियोडोरस स्तंभ कहां पर है, हेलियोडोरस पिलर कहां पर है, या फिर प्रश्न निकल के आता है गरुड़ स्तंभ कहां पर है, where is the Garuda pillar. तो याद रखेंगे ये विदिशा में है। दूसरा प्रश्न, यह किसके द्वारा बनवाया गया? तो यूनानी राजदूत हेलियोडोरस के द्वारा इसका निर्माण किया गया। इस समय राजा कौन था? तो याद रखेंगे इस समय शुंग वंश पर भागभद्र का शासन चल रहा था। यह चीज आपको यहां पर याद रखनी है, ठीक है। तो अग्निमित्र से कालिदास का नाटक मालविका अग्निमित्रम और भागभद्र के समय हेलियोडोरस आया और उसने गरुड़ स्तंभ की स्थापना कराई। चलिए अब हम बात करेंगे देवभूति की। तो देवभूति दोस्तों हमने अभी डिस्कस किया था कि यह शुंग वंश का अंतिम शासक था। He was the last ruler of ruler of the Shunga dynasty. तो पहला चीज तो यही याद रखेंगे कि यह शुंग वंश का अंतिम शासक था। दूसरा पॉइंट, तिहत्तर ईसा पूर्व में, 73 ईसा पूर्व में वासुदेव नाम के एक व्यक्ति ने देवभूति की हत्या कर दी और कण्व वंश की स्थापना की, ठीक है। तो अब आप देख रहे हैं ना, हम ट्रांजिशन में बढ़ रहे हैं। हमने शुंग वंश को डिस्कस किया, शुंग वंश में हमने पुष्यमित्र शुंग की बात की, अग्निमित्र की बात की, भद्रबाहु की बात, भागभद्र की बात की और आखिरी में हमने देवभूति की बात की। और देवभूति को वासुदेव ने मार दिया और मार करके दोस्तों कण्व वंश की स्थापना की। अब देखिए कण्व वंश जो है उसके बारे में हमें कुछ भी अलग से नहीं पढ़ना है, क्योंकि कण्व वंश से कोई भी प्रश्न नहीं बनता है। सिर्फ दो बातें याद रखेंगे कि कण्व वंश की स्थापना वासुदेव के द्वारा की गई थी, जबकि कण्व वंश के अंतिम शासक का नाम सुशर्मा था। तो इसी के साथ दोस्तों पहली डायनेस्टी हमने यहाँ पर खत्म कर ली। हमने यहाँ पर बात कर ली है शुंग वंश के बारे में। एक मिनट का समय दीजिए, फिर हम सातवाहनों की चर्चा करेंगे। चलिए, तो अब हम बात करते हैं सातवाहन वंश के बारे में। अब हम सातवाहन डायनेस्टी के बारे में दोस्तों यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। तो देखिए, सातवाहन डायनेस्टी का पहले आप लोकेशन देख लीजिए। सातवाहन डायनेस्टी का जो लोकेशन है तो वह महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश वाले इलाके में देखने के लिए मिलेगा। हालांकि वर्तमान में इसमें महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश देखने के लिए मिलेगा। तो इस इलाके में, दक्षिण भारत वाले इलाके में दोस्तों सातवाहन साम्राज्य देखने के लिए मिलेगा। सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि सातवाहन साम्राज्य सबसे ज्यादा वंश, सबसे ज्यादा समय तक शासन करने वाला पहला भारतीय वंश माना जाता है। बहुत लंबे समय तक सातवाहन वंश ने अपना शासन किया। और अगर इसके प्रमुख राजाओं की बात करें तो इसकी स्थापना शिमुक के द्वारा की गई थी। शिमुक के बाद शातकर्णी प्रथम, ये क्रम नहीं है, ये प्रमुख राजाओं के नाम है, ठीक है। शिमुक, फिर सातकर्णी प्रथम, हाल, गौतमी पुत्र शातकर्णी सबसे महत्वपूर्ण शासक, वशिष्ठी पुत्र पुलुवामी, यज्ञश्री पुलुवामी और पुलुवामी चतुर्थ। इसमें दो तीन चीजें बस याद रखना है। शिमुक महत्वपूर्ण है, हाल के द्वारा चूंकि एक किताब की रचना की गई थी इसीलिए हाल महत्वपूर्ण है। सबसे इंपॉर्टेंट रूरल होगा गौतमी पुत्र शातकर्णी और अंतिम शासक का नाम है पुलुवामी चतुर्थ। और इसके बाद सातवाहन साम्राज्य चार भागों में बट जाएगा और फिर हम उन चार भागों के बारे में दोस्तों बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए सातवाहन साम्राज्य के बारे में कुछ बेसिक बातों को जानते हैं। सबसे पहली बात कि सातवाहन वंश की स्थापना शिमुक के द्वारा की गई थी। इसका क्षेत्र महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश वाले इलाके में था, तो अभी हमने मैप में देख लिया यह। भारत पर सर्वाधिक समय तक शासन करने वाला ये प्रथम राजवंश है जिसने लगभग 280 वर्षों तक शासन किया। 280 इयर्स तक ऑलमोस्ट सातवाहन राजाओं का शासन रहा है दोस्तों। पुराणों में इन्हें आंध्र कहा गया है, जबकि अभिलेखों में अलग-अलग एडिक्ट में इनको सातवाहन कहा गया है। इसी कारण से कई बार इन्हें कहा जाता है आंध्र सातवाहन शासक, कई बार इन्हें कहा जाता है आंध्र सातवाहन रूलर। तो ये भी कई बार इनके बारे में कहा जाता है, तो याद रखें ये नाम पुराणों में चूंकि इनको आंध्र कहा गया है और अभिलेखों में इनको सातवाहन कहा गया है, यही कारण है कि इनको आंध्र सातवाहन के नाम से जाना जाता है।
इन्हें मत्स्य पुराण बहुत महत्वपूर्ण जानकारी देता है सातवाहन साम्राज्य के बारे में। तो हमने पहले भी पढ़ा है कि मत्स्य पुराण सबसे पुराना पुराण है और इसमें सातवाहन राजाओं की वंशावली की जानकारी मिलती है। इससे हमें सातवाहन जो रूलर हैं उनके क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर के बारे में जानकारी मिलती है। सातवाहन की राजधानी प्रतिष्ठान थी जो कि औरंगाबाद महाराष्ट्र वाले इलाके में आती है और इनकी राजकीय भाषा दोस्तों प्राकृत थी, जबकि इनकी लिपि ब्राह्मी हुआ करती थी। तो यहां से प्रश्न क्या-क्या बन सकते हैं, दो मिनट याद ध्यान रखिए कि पहला प्रश्न बन सकता है कि सातवाहन साम्राज्य की स्थापना किसने की, शिमुक के द्वारा की गई। दूसरा, मत्स्य पुराण का संबंध किससे है, सातवाहन से है। तीसरा प्रश्न बनेगा कि सातवाहन साम्राज्य की भाषा क्या थी, तो प्राकृत भाषा थी, जबकि लिपि ब्राह्मी लिपि का उपयोग हुआ करता था। ठीक, और राजधानी का नाम प्रतिष्ठान था जो कि दोस्तों वर्तमान में औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। ठीक है, चलिए अब हम इनके प्रमुख राजाओं के बारे में पढ़ेंगे। महत्वपूर्ण राजाओं में सबसे पहला नाम आता है शातकर्णी प्रथम का। और सातकर्णी प्रथम के बारे में भी एक जानकारी महत्वपूर्ण है। सबसे महत्वपूर्ण जानकारी यह है कि सातकर्णी का विवाह, सातकर्णी शासक का विवाह नागनिका नाम की एक महिला से हुआ था और जो नागनिका है उसके द्वारा एक अभिलेख का निर्माण करवाया गया और इस अभिलेख को कहा जाता है नाना घाट अभिलेख, जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। ठीक है, एक चट्टान है, एक गुफा के अंदर इन सारी बातों को लिखवाया गया है और इसे कहा जाता है नाना घाट अभिलेख। तो दो प्रश्न निकल करके आते हैं। पहला प्रश्न, नाना घाट अभिलेख किसके द्वारा बनवाया गया? तो याद रखिएगा सातवाहन शासिका, सातवाहन शासक सातकर्णी प्रथम की पत्नी नागनिका के द्वारा, कि नागनिका के द्वारा नाना घाट अभिलेख को बनवाया गया। यह कहां पर स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है। सर, इस अभिलेख का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा क्या है? तो देखिए, इस अभिलेख में पहली बार भूमि दान की प्रथा का उल्लेख मिलता है। यह भारत में एक बहुत बड़ी प्रथा अब शुरू होने वाली है। पहली बार ब्राह्मणों को, पहली बार दोस्तों ब्राह्मणों को भूमि दान दिया जाएगा। ये बहुत बड़ी बात है। सर, ये बड़ी बात क्यों है? ये बड़ी बात इसलिए है कि इससे पहले तक किसी को भी भूमि दान नहीं दिया जाता था, पर सातवाहन शासकों ने इस प्रथा का प्रारंभ शुरू कर दिया और हर जगह अलग-अलग राजाओं के द्वारा ब्राह्मणों को भूमि का दान दिया जाने लगा। आगे जाकर के इन्हीं ब्राह्मणों में से या दूसरे लोगों में से पुरस्कार के रूप में भी भूमि दी जाएगी। यहीं से बड़े-बड़े जमींदारों का उद्भव होगा और भारत में एक हल्का-फुल्का सामंतवादी कल्चर देखने के लिए दोस्तों मिलेगा। तो अगला सवाल बनेगा कि भूमि दान का पहला साक्ष्य कहां से मिलता है? तो याद रखिएगा नागनिका के, याद रखिएगा नागनिका के नाना घाट अभिलेख से ब्राह्मणों को भूमिदान देने की प्रथा का आरंभ मिलता है। और इसमें यह भी लिखा है कि शातकर्णी प्रथम ने दो अश्वमेध यज्ञ और एक राजसूय यज्ञ किया था, जो कि उतना महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। और नागरिका अपने बच्चों की संरक्षिका के तौर पर कार्य करती रही, which is also not important. आइए आगे बढ़ते हैं और अगले शासक का नाम है हाल। अगले शासक का नाम क्या है दोस्तों? हाल है, ठीक है। हाल के बारे में सिर्फ एक ही बात याद रखना कि हाल ने प्राकृत भाषा में गाथा सप्तशती की रचना की थी और ये प्रश्न दो से तीन बार अलग-अलग एग्जामों में पूछा गया है कि हाल के द्वारा प्राकृत भाषा में किस किताब की रचना की गई। गाथा सप्तशती की रचना की गई थी, जो कि एक प्रेम कहानी है दोस्तों, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखेंगे। अगली बात, इसी समय गुणाढ्य के द्वारा बृहत कथा कोश की स्थापना की गई थी। इसी समय गुणाढ्य के द्वारा बृहत कथा कोश की स्थापना की गई थी और सर्वसमन ने रचना की गई थी। सर्वसमन के द्वारा संस्कृत भाषा में कातंत्र नाम की एक किताब की रचना की गई थी। तो हाल से संबंधित तीन महत्वपूर्ण जानकारियां हैं दोस्तों। पहली जानकारी कि हाल ने खुद गाथा सप्तशती की रचना की, गुणाढ्य ने इसी के समय बृहत कथा कोश की स्थापना की, जबकि सर्ववर्मन के द्वारा कातंत्र की रचना इसी के समय की जाती है। ठीक, इसके बाद सातवाहनों के सबसे महत्वपूर्ण शासक का नाम आता है दोस्तों, और इसका नाम है गौतमी पुत्र शातकर्णी। क्या नाम है? गौतमी पुत्र सातकर्णी। यह पूरे के पूरे सातवाहन राज्य का सबसे प्रतापी राजा होता है, सबसे महत्वपूर्ण शासक होता है। तो सबसे महान सातवाहन शासक है। और नासिक अभिलेख, नासिक अभिलेख या गौतमी बलश्री का नासिक अभिलेख, इसका संबंध गौतमी पुत्र सातकर्णी से है। देखिए, सातवाहन में ये प्रथा चली है दोस्तों कि सातवाहन राजाओं के नाम उनकी माता के नाम पर रखे जाते थे। तो गौतमी पुत्र सातकर्णी मिलेंगे, आगे वशिष्ठी पुत्र मालवी मिलेंगे, तो पुलवामी मिलेंगे। तो अलग-अलग नाम आपको माताओं के नाम पर देखने के लिए मिलेंगे। हालांकि शासन पिता के द्वारा या पुरुषों के द्वारा ही किया जाता था, लेकिन नाम माताओं के नाम पर लगाए जाते थे। तो गौतमी पुत्र सातकर्णी गौतमी बलश्री के द्वारा एक अभिलेख बनाया गया, एक अभिलेख लिखवाया गया जिसका नाम है नासिक अभिलेख। और नासिक अभिलेख में गौतमी पुत्र सातकर्णी को एकमात्र ब्राह्मण कहा गया है, उसे अद्वितीय ब्राह्मण कहा गया है, उसे वर्ण व्यवस्था का रक्षक कहा गया है और वेदों का आश्रयदाता कहा गया है। यहां से प्रश्न निकल करके आता है कि किसे वेदों का आश्रयदाता कहा जाता है। और देखो कंफ्यूजन भी कहां होगा। अभी हमने पढ़ा था कि पुष्यमित्र शुंग, तो पुष्यमित्र शुंग को वैदिक धर्म और संस्कृत का पुनरुत्थानकर्ता कहा जाता है, resurgence of Vedic religion and the Sanskrit language. लेकिन गौतमी पुत्र शातकर्णी को वेदों का आश्रयदाता कहा जाता है। तो दोनों टॉपिक में अंतर याद रखना, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। और इसने क्या किया था, इसने एक सतशासक नहपान को हराया था। अभी अगली क्लास में हम शकों के बारे में बात कर रहे होंगे। शक शासक हुआ करता था नहपान, तो नहपान को गौतमी पुत्र शातकर्णी के द्वारा हराया गया था, ठीक है। ये होगी दोस्तों गौतमी पुत्र शातकर्णी के बारे में सारी महत्वपूर्ण बातें। इसके बाद अगला नाम आता है वशिष्ठी पुत्र पुलवामी का। वशिष्ठी भी माता का नाम है और वशिष्ठी पुत्र पुलवामी का नाम आता है। तो इसमें सिर्फ एक ही दो बातें याद रखें कि इसे आंध्र सम्राट के रूप में भी जाना जाता है और इसे दक्षिणापथेश्वर के रूप में भी जाना जाता है। और इसने दो पतवार वाले जहाजों का चित्र अपने सिक्कों पर अंकित करवाया था, which is not so important, ठीक। अन्य सातवाहन शासकों में एक नाम आता है यज्ञश्री सातकर्णी का, और यह अंतिम शक्तिशाली शासक है और इसने चित्र अपने इसने सिक्कों पर जलयान का चित्र लगवाया था, ठीक है, वो भी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। और फिर दोस्तों आखिरी में नाम आता है पुलुवामी चतुर्थ का, यह अंतिम शासक है। तो यहां से एक प्रश्न बनेगा कि सातवाहन साम्राज्य का या सातवाहन वंश का अंतिम शासक कौन था, तो उसका नाम है पुलुवामी चतुर्थ, पुलुवामी फोर्थ। इसके बाद पूरा का पूरा जो सातवाहन राज्य है वो चार भागों में बट गया दोस्तों। विदर्भ वाले इलाके में वाकाटक साम्राज्य की स्थापना हुई, दक्षिणी महाराष्ट्र में आभीर वंश आया, आंध्र प्रदेश में इक्ष्वाकु वंश आया और कर्नाटक में दोस्तों कदम्ब वंश देखने के लिए मिलेगा। इन सब की चर्चा हमें नहीं करनी है, यहां से प्रश्न नहीं आते हैं, पर बस इतना याद रखें कि सातवाहन साम्राज्य का जब विघटन हुआ तो चार अलग-अलग राज्य बने। विदर्भ में वाकाटक, दक्षिण महाराष्ट्र में आभीर, आंध्र प्रदेश में इक्ष्वाकु और कर्नाटक में दोस्तों कदम्ब वंश का शासन देखने के लिए मिलता है। ओके, तो ये सातवाहनों के बारे में सारी महत्वपूर्ण जानकारी थी। दो सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न बनेंगे जो दोनों अभिलेखों से संबंधित हैं। एक प्रश्न बनेगा, ब्राह्मणों को भूमि दान देने की प्रथा का सबसे पहला उल्लेख कहां पर मिलता है? तो नाना घाट अभिलेख जो कि नागनिका के द्वारा लिखवाया गया था, वहां पर ब्राह्मणों को भूमि दान देने की प्रथा का पहला उल्लेख मिलता है। दूसरा प्रश्न बनेगा, गौतमी बलश्री के द्वारा किस अभिलेख की रचना की गई? तो गौतमी बलश्री के द्वारा नासिक अभिलेख की रचना की गई, जिसमें गौतमी पुत्र शातकर्णी की जानकारी मिलती है। सातवाहन वंश की राजधानी प्रतिष्ठान थी जो कि औरंगाबाद महाराष्ट्र वाले इलाके में आती है और अंतिम शासक पुलुवामी चतुर्थ था। अब कुछ अन्य तथ्यों की बात करते हैं, कुछ अदर फैक्ट को दोस्तों हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो अन्य तथ्य में पहली चीज आती है कि सातवाहनों के द्वारा सबसे ज्यादा सीसे के सिक्के चलाए गए, सबसे ज्यादा लेड के क्वाइन चलाए गए, लेड के सबसे ज्यादा क्वाइन सातवाहन शासकों के द्वारा चलाए गए। दूसरा, जो सीसा ये इस्तेमाल करते थे वह ए रोम वाले इलाके से मंगवाते थे। ठीक है, इसके बाद सातवाहन शासकों ने ग्रामीण क्षेत्र में प्रशासन का काम गौलमिक नाम के अधिकारी को सौंपा था। तो अधिकारियों के नाम पहले भी एग्जाम में पूछे गए हैं, तो याद रखेंगे गौलमिक एक अधिकारी का नाम होता था जो कि सातवाहन के समय ग्रामीण प्रशासन को संभालता था, रूरल एडमिनिस्ट्रेशन को संभालता था। इसके बाद सातकर्णी और अन्य सभी सातवाहन शासक दक्षिणापथ के स्वामी कहलाते थे, क्योंकि उत्तर ये जो विंध्य पर्वत के बाद का जो क्षेत्र है वो दक्षिण पथ वाला इलाका कहलाता था और वहां पर इनका शासन था, तो इन्हें कहा जाता था कि ये दक्षिणापथ के स्वामी हैं। अगली चीज, सातवाहन शासकों ने उत्तर और दक्षिण भारत के बीच सेतु का काम किया। ये सारी बातें दोस्तों आपको याद रखना है। इन्होंने कुछ आकृतियां बनवाई, अजंता एलोरा की गुफाओं में कुछ निर्माण करवाया, अमरावती कला का विकास किया। ये सारी बातें जब हम आर्ट एंड कल्चर पढ़ेंगे तो वहां पर हम डिस्कस कर रहे होंगे। तो इसी के साथ दोस्तों सातवाहन साम्राज्य को भी हमने खत्म कर लिया, सातवाहन डायनेस्टी को भी हमने पढ़ लिया। अब जो अगली क्लास होगी उसमें वाकाटक के बारे में हम बात करेंगे, बहुत छोटा सा टॉपिक है। आ, साथ ही साथ हम कलिंग के चेदी वंश की बात करेंगे, लेकिन जो हमारा मुख्य टॉपिक होगा वो शक, पहलव और कुषाण होगा। तो अगली क्लास जो हमारी होगी जो जनवरी में होगी, तो अभी से आपके लिए हैप्पी न्यू ईयर। आप सभी लोग अपना ख्याल रखिएगा, 2020 उतना अच्छा नहीं रहा है। उम्मीद करेंगे, सभी ईश्वर से दुआ करेंगे कि 2021 बहुत अच्छा हो, न सिर्फ आपके लिए, मेरे लिए, बल्कि पूरी दुनिया के लिए, पूरे देश के लिए 2021 अच्छा हो। इसी के साथ दोस्तों मैं आज की क्लास से भी विदा लेता हूं और 2020 से भी विदा लेता हूं। Thank you. आप सभी अपना ख्याल रखिएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, इससे जुड़ जाइए, आपसे वहाँ मुलाकात होगी। Thank you so much guys, take care, bye bye and happy new year in advance. New year में मिलते हैं दोबारा। पिछली क्लास में हमने ये देखना शुरू किया था, मौर्य उत्तर काल के शासकों के बारे में हमने पढ़ना शुरू किया था कि जब मौर्य साम्राज्य का पतन हो गया, जब मौर्य एम्पायर का कोलैप्स हो गया, तो कैसे नए राजवंशों का उदय हुआ और मौर्य साम्राज्य जो कि भारत के एक बहुत बड़े हिस्से में फैला हुआ था, तो मौर्य साम्राज्य के बाद भारत में छोटे-छोटे राज्यों का उदय होता है, स्मॉल स्मॉल स्टेट का राइज होता है। और इन राज्यों के उदय को हमने दो भागों में बांटा था, हमने दो अलग-अलग पार्ट में डिवाइड किया था। देखिए, जो भारत का ऐसा हमारा देश बना लेते हैं, ये हमारा प्यारा भारत देश है, तो जो भारत का पश्चिमी इलाका है, जो भारत का वेस्टर्न वाला इलाका है दोस्तों, यहां पर विदेशी राज्यों ने शासन किया, यहां पर फॉरेन अटैक देखने के लिए मिलेंगे, ग्रीक के लोग अटैक करेंगे, चाइना से कुषाण नाम की जाति आएगी वो अटैक करेगी, मध्य एशिया से शक नाम की जाति आएगी जिसको सीथियन बोला जाता है। तो भारत के पश्चिमी इलाके पर विदेशी शासकों का राज देखने के लिए मिलेगा, फॉरेन स्टेट का रूल देखने के लिए मिलेगा। जबकि भारत का जो पूर्वी इलाका है जिसमें मगध वाला इलाका शामिल है और इसके साथ-साथ जो दक्षिण भारत का इलाका है, साउथ इंडिया का इलाका है, यहां पर आपको कुछ स्वदेशी राज्य देखने के लिए मिलेंगे, इंडिजिनस स्टेट देखने के लिए मिलेंगे, जिसमें, अ, शुंग वंश का नाम आता है, कण्व वंश का नाम आता है, अ, सातवाहन वंश का नाम आता है, वाकाटक वंश का नाम आता है। इन सभी वंशों का शासन आपको भारत के पूर्वी और दक्षिणी इलाके में देखने के लिए मिलेगा, इंडिया के ईस्टर्न और सदर्न साइड पर देखने के लिए मिलेगा। तो देखिए, विदेशी राज्यों ने उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत और मध्य भारत में राज किया। इसमें इंडो ग्रीक, शक जिनको सीथियन कहा जाता है, पहलव जिनको पार्थियन कहा जाता है और कुषाण वंश के शासक शामिल हैं। जबकि भारत के पूर्वी इलाकों में देशी ब्राह्मण राज्यों का शासन हुआ। इसमें शुंग, कण्व, आंध्र सातवाहन, वाकाटक और कलिंग का चेदी राज्य शामिल है। पिछली क्लास में दो टॉप, तीन टॉपिक हम पढ़ चुके थे, याद आ रहा होगा। पिछली क्लास में हमने शुंग वंश के बारे में बात कर ली थी, कण्व वंश के बारे में बात कर ली थी और आंध्र सातवाहन वंश के बारे में बात कर ली थी। ठीक है, शुंग वंश की स्थापना पुष्यमित्र शुंग के द्वारा की गई थी। कण्व वंश की स्थापना वासुदेव के द्वारा की गई थी। सातवाहन वंश की स्थापना शिमुक के द्वारा की गई थी और वाकाटक वंश की स्थापना विंध्य शक्ति के द्वारा की गई थी। प्लीज जाकर के पीडीएफ पढ़ लीजिएगा और पुरानी क्लास देख लीजिएगा जिसमें हमने शुंग वंश, कण्व वंश और सातवाहन वंश के बारे में चर्चा ऑलरेडी कर ली है। तो अब दोस्तों आज की क्लास में हम शुरुआत करेंगे वाकाटक वंश की। वाकाटक डायनेस्टी से हमारी इस क्लास को हम शुरू करने वाले हैं। तो चलिए पढ़ते हैं वाकाटक वंश के बारे में। एक मिनट का समय दीजिए मुझे, हम टॉपिक को शुरू करते हैं। ठीक है, तो वाकाटक वंश जो है ये सातवाहन वंश के बाद आपको देखने के लिए मिलता है। तो वाकाटक वंश की जो स्थापना है वो 255 एडी के आसपास विंध्य शक्ति नाम के व्यक्ति ने की थी। सबसे पहले आप ये देख लीजिए कि वाकाटक वंश भारत के किस इलाके में था। तो देखिए ये दक्षिण भारत में आपको देखने मिलेगा, साउथ इंडिया में देखने मिलेगा। और दक्षिण भारत में जो महाराष्ट्र और तेलंगाना वाला इलाका है यहां पर दोस्तों वाकाटक साम्राज्य स्थापित हुआ, यहां पर वाकाटक डायनेस्टी स्थापित हुई। पहला प्रश्न यह बनेगा कि वाकाटक वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो याद रखिएगा वाकाटक वंश की स्थापना विंध्य शक्ति के द्वारा की गई। दूसरा प्रश्न ये बनेगा वाकाटक वंश कहां पर फैला हुआ था? तो महाराष्ट्र और तेलंगाना वाले इलाके में वाकाटक डायनेस्टी का रूल हुआ करता था। ठीक है, विंध्य शक्ति के बाद प्रवरसेन का नाम आएगा, उसके बाद रुद्रसेन का नाम आएगा, फिर पृथ्वी सेन का नाम आएगा, फिर प्रवरसेन द्वितीय का नाम आएगा और जो आखिरी शासक होगा वो पृथ्वी सेन द्वितीय होगा। एक बात मैं आपको और बता दूं, ये जो वाकाटक डायनेस्टी है ये बेसिकली दो अलग-अलग भागों में बट जाती है, दो अलग-अलग पार्ट में डिवाइड हो जाएगी। एक शाखा को कहा जाएगा प्रधान शाखा, जिसे इंग्लिश में कहा जाएगा मेन ब्रांच, और दूसरी जो शाखा कहलाएगी दोस्तों उसे कहा जाएगा बासीय शाखा। क्या कहा जाएगा? बासीय शाखा कहा जाएगा। तो इसके बारे में अब हम पढ़ेंगे, ठीक है। और मैं सीधे-सीधे प्रश्न करूंगा आपसे ताकि पूरी की पूरी चीजें आपको यहीं याद हो जाएं। जैसे पहला प्रश्न हमें याद कर लेना है, यहीं पर याद कर लेना है कि वाकाटक वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी। Vakataka dynasty was established by the Vindhya Shakti. क्षेत्र कौन सा था? दक्षिण भारत का क्षेत्र था। आइए इस बारे में पढ़ते हैं। तो वाकाटक राजवंश की स्थापना 255 एडी में विंध्य शक्ति नाम के व्यक्ति ने की थी।
इसके पूर्वज मतलब कि वाकाटक साम्राज्य के पूर्वज सातवाहनों के अधीन बरार के स्थानीय शासक हुआ करते थे। तो जब यहां पर सातवाहनों का शासन था, हमने देखा था कि भारत का सबसे लंबा चलने वाला एक वंश है सातवाहन वंश। तो जब यहां पर सातवाहन वंश का शासन हुआ करता था तो यहां बरार वाले इलाके में जो वाकाटक वंश के लोग हैं वो सामंत का काम किया करते थे या फिर वहां के स्थानीय शासक हुआ करते थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट, विंध्य शक्ति के पश्चात उसका पुत्र प्रवरसेन प्रथम शासक हुआ। वाकाटक वंश का वह अकेला ऐसा शासक है जिसने सम्राट की उपाधि धारण की और पुराणों से पता चलता है कि इसके द्वारा चार अश्वमेघ यज्ञों का आयोजन भी किया गया। यहां से एक प्रश्न बन सकता है। प्रश्न यह बन सकता है, उस वाकाटक शासक का नाम बताइए जिसने अश्वमेघ यज्ञों का आयोजन किया या चार अश्वमेघ यज्ञ का आयोजन किया, तो प्रवरसेन प्रथम हो जाएगा। अश्वमेघ यज्ञ आपको पता है, उसका बेसिक कंसेप्ट यही रहता था कि राजा अपनी संप्रभुता को बताने के लिए और राजा अपने शक्ति प्रदर्शन के लिए अश्वमेघ यज्ञ का आयोजन करता था। पुष्यमित्र शुंग के बारे में भी हमने पढ़ा था कि उसने भी अश्वमेघ यज्ञ का आयोजन किया था और उसका वह आयोजन उसके पुरोहित पुतंज-, पतंजलि के द्वारा करवाया गया था। ठीक है, तो यहां याद रखेंगे कि प्रवरसेन प्रथम ने चार अश्वमेघ यज्ञ किए और अकेला ऐसा वाकाटक शासक है जिसने सम्राट की उपाधि धारण की थी। प्रवरसेन के बाद वाकाटक साम्राज्य दो शाखाओं में बट गया, ये दो अलग-अलग ब्रांचेस में बट गया। एक ब्रांच को कहा गया प्रधान शाखा, मेन ब्रांच, और दूसरी शाखा को कहा गया बासीय शाखा या बासीय ब्रांच। तो दो अलग-अलग ब्रांच में डिवाइड हो जाएगा। यह महत्वपूर्ण नहीं है, जो इंपॉर्टेंट है वो प्रधान शाखा है, वह मेन ब्रांच है। तो प्रधान शाखा के जो प्रमुख राजा रहेंगे उसमें नाम आएगा रुद्रसेन प्रथम का, फिर प्रभावती गुप्ता का संरक्षण काल आएगा, प्रवरसेन द्वितीय, नरेंद्र सेन, पृथ्वी सेन द्वितीय, इन राजाओं का नाम आएगा। और इसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट है रुद्रसेन प्रथम। सीधा प्रश्न बना था दोस्तों, चेक कीजिएगा पिछले सालों के प्रश्न। सीधा प्रश्न बना था कि रुद्रसेन प्रथम का संबंध किस राजवंश से था? The Rudrasen one was associated with which dynasty? Answer कीजिएगा, वाकाटक साम्राज्य से उसका संबंध था। He was associated with the Vakataka dynasty. Okay, आगे बढ़ते हैं, अगले पार्ट को शुरू करते हैं।
ठीक है, इसके बाद अपन देखें यहां पर कि गुप्त शासक चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपनी पुत्री प्रभावती गुप्ता का विवाह वाकाटक नरेश रुद्रसेन द्वितीय से किया। वाकाटक का राज्य गुप्त और शक शासकों के बीच था। राज्यों पर विजय प्राप्त करने के लिए चंद्रगुप्त द्वितीय ने इस संबंध को स्थापित किया। विवाह के कुछ समय के बाद रुद्रसेन द्वितीय की मृत्यु हो गई। चूंकि उसके दोनों पुत्र दिवाकर सेन और दामोदर सेन अल्पवयस्क थे, अतः प्रभावती गुप्त ने शासन संभाला। अब देखो इसको कुछ ऐसे समझो, पूरी कहानी समझने की कोशिश करना। अब तक जो हमने पढ़ा, सबसे पहले हमने ये पढ़ा कि विंध्य शक्ति नाम का एक व्यक्ति था, इसके द्वारा वाकाटक साम्राज्य की स्थापना की गई। फिर कौन आया? प्रवर सेन नाम का एक व्यक्ति आया और प्रवर सेन प्रथम ने दो काम किए। एक तो इसने सम्राट की उपाधि को धारण किया और दूसरा इसके द्वारा चार अश्वमेघ यज्ञ करवाए गए। ठीक, इसके बाद जो वाकाटक डायनेस्टी है वो दो अलग अलग ब्रांचों में बट गई। एक शाखा कहलाई प्रधान शाखा, जिसको कहा गया मेन ब्रांच, और दूसरी शाखा क्या कहलाई? बासीय शाखा कहलाई। ठीक है, इससे हमें मतलब नहीं है। प्रधान शाखा का एक राजा था रुद्रसेन द्वितीय। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो याद रखना। रुद्रसेन द्वितीय ने क्या क्या हुआ, इसी समय भारत में गुप्त साम्राज्य की स्थापना हो चुकी थी। इसी समय इंडिया में गुप्त एम्पायर एस्टेब्लिश हो चुका था और गुप्त शासक इस समय थे चंद्रगुप्त प्रथम। तो चंद्रगुप्त प्रथम ने क्या किया, उनकी एक पुत्री थी प्रभावती, ये पूछ लिया जाता है कई बार, इनकी एक पुत्री थी प्रभावती। तो अपनी पुत्री प्रभावती का विवाह उन्होंने रुद्रसेन द्वितीय से करा दिया। लेकिन जैसे ही प्रभावती की शादी रुद्रसेन द्वितीय से हुई तो कुछ दिनों के बाद रुद्रसेन द्वितीय की मृत्यु हो गई। और जैसे ही रुद्रसेन द्वितीय की व्यक्ति मृत्यु हुई तब प्रभावती ने शासन का संचालन किया। प्रभावती ने पूरे के पूरे एडमिनिस्ट्रेशन को संभाला था। तो यहां से एक प्रश्न यह भी बनता है कि चंद्रगुप्त ने अपनी पुत्री का विवाह किसके साथ किया था या प्रभावती गुप्त का विवाह किसके साथ हुआ था? तो याद रखेंगे वाकाटक शासक रुद्रसेन द्वितीय के साथ चंद्रगुप्त ने अपनी पुत्री प्रभावती का विवाह किया था। सर ऐसा क्यों किया चंद्रगुप्त ने? ऐसा इसलिए किया दोस्तों कि देखिए ये यहां पर उस समय गुप्तों का शासन हुआ करता था, गुप्त एम्पायर था। यहां बीच में आपको देखने मिलेगा वाकाटक और यहां आसपास था शुंग वंश का शासन। ठीक है, शुंग वंश का शासन। तो देखिए अगर आप देखें तो जो वाकाटक डायनेस्टी है, वाकाटक साम्राज्य है, वो एक प्रकार से बफर स्टेट का काम कर रहा है।
वो इन दोनों के बीच में एक बफर राज्य का काम कर रहा है। तो अगर गुप्त साम्राज्य के वाकाटक साम्राज्य के साथ अच्छे रिश्ते स्थापित होते हैं तो शुंग वंश को नियंत्रण में लाया जा सकता है, शुंग डायनेस्टी को कंट्रोल में किया जा सकता है। तो यह एक कारण था कि अपनी बेटी का विवाह रुद्रसेन द्वितीय के साथ कर दिया गया। ठीक, यहां तक इतनी बातें I think आपके दिमाग में क्लियर हो गई होंगी। फिर आगे बढ़ते हैं। प्रभावती के संरक्षण के काल के बाद दामोदर सेन के नाम पर गद्दी पर बैठा, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। और पृथ्वी सेन द्वितीय वाकाटक की प्रधान शासका का अंतिम सचिव था, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो मैंने आपको ऑलरेडी कवर करा दिए। अब ये देखना है कि जो वाकाटक वंश था वहां पर आर्ट एंड कल्चर कैसे आगे बढ़ा, कला और साहित्य कैसे आगे बढ़ा, इस प्रश्न की अब हम बात करेंगे कि आर्ट एंड कल्चर में क्या-क्या तरक्की हुई। ठीक, ओके, देख लेते हैं। तो पहला पॉइंट यहां पर यह है कि वाकाटक वंश के राजा प्रवर सेन द्वितीय ने मराठी प्राकृत काव्य सेतुबंध की रचना की। दूसरा, सर्वसेन ने हरि विजय नामक पुस्तक की रचना की। तीसरा, कुछ विद्वानों का मत है कि चंद्रगुप्त द्वितीय के राजकवि कालिदास ने कुछ समय तक प्रवर सेन द्वितीय की सभा में निवास किया था और वहां उन्होंने सेतुबंध का संशोधन किया तथा वैदर्भी शैली में अपना काव्य मेघदूत उन्होंने यहां पर लिखा था। तो इंपॉर्टेंट प्रश्न यहां से यही बन जाते हैं, जो मेजर प्रश्न, तीन किताबों के नाम आपको याद रखना है कि प्रवर सेन द्वितीय ने मराठी प्राकृत काव्य सेतुबंध की रचना की। दूसरा प्रश्न, सर्वसेन ने हरिविजय नाम की किताब लिखी और इसी समय कालिदास ने वैदर्भी शैली में अपना एक काव्य मेघदूत लिखा। तो ये तीन प्रश्न यहां से बनेंगे, इन तीनों को आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट, वाकाटक नरेश पृथ्वी सेन द्वितीय के सामंत व्योद्रदेव ने नचना के मंदिर, जिसको नैना कुठार का मंदिर कहा जाता है, उसका निर्माण करवाया। अब देखो, दो प्रश्न यहां से महत्वपूर्ण बनेंगे। पहला प्रश्न तो यही बनेगा कि नचना या नैना कुठार, नैना कुठार का मंदिर का मंदिर कहां पर स्थित है? तो याद रखना ये पन्ना मध्य प्रदेश में स्थित है। अब देखो, MPPSC का अपन exam दे रहे हैं तो और भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहला प्रश्न तो ये बन गया कि नैना कुठार का जो मंदिर है वो पन्ना वाले इलाके में स्थित है और इसे पृथ्वी सेन द्वितीय के सामंत व्याघ्रदेव के द्वारा बनवाया गया था। मतलब अगला प्रश्न ये बनेगा, इसका निर्माण किस शासक ने करवाया? तो याद रखना वाकाटक शासक ने इसका निर्माण करवाया था। जब पृथ्वी सेन द्वितीय का शासन यहां पर था तो उनके सामंत व्याघ्रदेव के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। नैना कुठार या नचना का मंदिर। इसके बाद अगला है अजंता की 16 और 17 गुफा और 19वीं गुफा का निर्माण भी वाकाटक के शासन में हुआ। इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतना याद रखना कि अजंता की गुफाओं के निर्माण में वाकाटक शासकों का योगदान है। तो इस तरह दोस्तों वाकाटक वंश खत्म होता है। वाकाटक एम्पायर की सारी महत्वपूर्ण बातें हमने डिस्कस कर ली। फिर से एक बार क्वेश्चन फॉर्म में कर लेते हैं, जल्दी जल्दी आंसर कीजिएगा। पहला प्रश्न ये बनेगा, वाकाटक वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई? विंध्य शक्ति के द्वारा की गई। दूसरा प्रश्न ये बनेगा, वाकाटक साम्राज्य कहां पर फैला हुआ था? दक्षिण भारत में महाराष्ट्र और तेलंगाना वाले इलाके में वाकाटक साम्राज्य फैला हुआ था। तीसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न बड़ा इंपॉर्टेंट है, प्रवर सेन द्वितीय के द्वारा कौन सी पुस्तक की रचना की गई? Which book is written by Pravarasena second? तो प्रवर सेन द्वितीय के द्वारा सेतुबंध नाम की किताब की रचना की गई थी। यह मराठी एक काव्य माना जाता है। फिर चौथा प्रश्न बनेगा, कालिदास के द्वारा कौन से ग्रंथ की रचना की गई जो वाकाटक के शासनकाल में की गई थी? तो कालिदास के द्वारा मेघदूत की रचना इस समय की जाती है। सूर्यसेन ने किसकी रचना की? तो हरि विजय नाम की पुस्तक की रचना सूर्यसेन ने की। पांचवा और महत्वपूर्ण प्रश्न बनेगा, नैना कुठार का मंदिर कहां पर स्थित है? आंसर होगा पन्ना में स्थित है। दूसरा प्रश्न, इस मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो याद रखना वाकाटक, वाकाटक वंश के एक शासक थे पृथ्वी पृथ्वी सेन द्वितीय, और पृथ्वी सेन द्वितीय का एक सामंत था व्याघ्रदेव, उसके द्वारा नैना कुठार के मंदिर का निर्माण करवाया गया था जो कि पन्ना में स्थित है। बताइए यहां तक कहानी क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, फिर अगले पार्ट पर आएंगे। बहुत सारा पढ़ना है दोस्तों हमें आज, ठीक। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। और अब हम एक छोटे से राजवंश की बात करेंगे और इस राजवंश का नाम है चेदी राजवंश, जो कि कलिंग वाले इलाके में हुआ। अब देखिए ये पूरा का पूरा यहां पर आपको याद होगा कि इस पूरे इलाके में या पूरे भारत के इलाके में मौर्य साम्राज्य का शासन हुआ करता था। पूरे इलाके में मौर्य एम्पायर फैला हुआ था। तो दोस्तों दक्षिण उड़ीसा, साउथ उड़ीसा में एक छोटी सी जगह है जिसका नाम है कलिंग, और कलिंग में एक राजवंश का उदय हुआ जिसे कहा गया चेदी राजवंश। क्या कहा गया? चेदी राजवंश कहा गया या चेदी डायनेस्टी कहा गया। तो पहला छोटा सा प्रश्न यहां से बनेगा कि चेदी राजवंश का उदय भारत के किस इलाके में हुआ? तो चेदी राजवंश का उदय उड़ीसा वाले इलाके में हुआ था। स्पेसिफिकली हम बात करें तो दक्षिण उड़ीसा वाले इलाके में चेदी राजवंश का उदय हुआ और इसकी स्थापना इसकी स्थापना अभी देखेंगे आगे जाके। अशोक की मृत्यु के पश्चात संभवतः प्रथम शताब्दी में कलिंग में चेदी राजवंश का उदय हुआ और इसकी जानकारी हाथी गुम्फा अभिलेख से हमको मिलती है। किससे मिलती है? हाथी गुम्फा अभिलेख से हमें इसकी जानकारी मिलती है, जो कि उदयगिरी की पहाड़ियां, उदयगिरी के आसपास आपको ये इलाका देखने के लिए मिलेगा। खारवेल इस वंश का एक प्रतापी शासक था। खारवेल जैन धर्म का अनुयायी था और उसने जैन मुनियों के लिए उदयगिरी की पहाड़ियों में गुफा का निर्माण कराया था। ये हैं दोस्तों उदयगिरी की पहाड़ियां। अब देखो, दो तीन प्रश्न बनते हैं पर महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं। पहला प्रश्न यहां से यह बनेगा कि खारवेल का संबंध किस राजवंश से है? Kharavela is associated with which dynasty? तो आंसर कीजिएगा कलिंग के चेदी वंश से खारवेल का संबंध है। Kharavela is associated with the Chedi dynasty of Kalinga. दूसरा प्रश्न बनेगा कि खारवेल किस धर्म का अनुयायी था? Kharavela was the follower of which religion? तो आंसर कीजिएगा दोस्तों कि खारवेल जैन धर्म का अनुयायी था और चूंकि वह जैन धर्म का अनुयायी था तो उसने उदयगिरी की पहाड़ियों में गुफा का निर्माण कराया था। तो उदयगिरी की पहाड़ियां जो कि उड़ीसा वाले इलाके में स्थित हैं, वहां पर खारवेल ने जैन धर्म के लिए उदयगिरी की गुफाओं का निर्माण करवाया था। ये वही बात है जिस तरह से अशोक ने आजीवक संप्रदाय के लिए बराबर की गुफाओं में चार अलग अलग बराबर की पहाड़ियों में चार अलग अलग गुफाएं बनवाई थी, उसी प्रकार से खारवेल ने उदयगिरी की पहाड़ी में जैन धर्म के लिए गुफा बनाई। दूसरा प्रश्न ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, हाथी गुम्फा अभिलेख जो कि भुवनेश्वर उड़ीसा में है। तो हाथी गुम्फा अभिलेख कुछ इस प्रकार का ये अभिलेख है। इस अभिलेख में आपको याद रखना है भारतवर्ष का प्रथम उल्लेख किया गया था और ये भी हम पढ़ चुके हैं। तो बस इतनी बातें आपको चेदी राजवंश के बारे में याद रखनी है, ठीक है। बार बार मैं रिपीट करूंगा ताकि चीजें यहीं पर आपको याद हो जाएं। आगे बढ़ेंगे, अगले अध्याय पर आ रहे हैं और अगला अध्याय है भारत के यवन राज, ग्रीक स्टेट्स ऑफ इंडिया। ये हमारा सत्रहवां अध्याय है, ये हमारा 17 नंबर का चैप्टर है, ठीक है। तो इस अध्याय का नाम क्या है? भारत के ग्रीक राज्य या यवन राज्य, ठीक है, ग्रीक स्टेट ऑफ इंडिया। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि हमने डिस्कस किया था कि जब भारत पे मौर्य काल का शासन खत्म हुआ, जब इंडिया में मौर्य एम्पायर का टाइम पीरियड खत्म हुआ, तो मौर्य साम्राज्य के खत्म होने के बाद भारत में दो अलग-अलग कह सकते हैं शाखाओं ने शासन किया, दो अलग-अलग ब्रांचेस ने शासन किया। एक तरफ अगर हम ये मैप बनाएं तो एक तरफ था पूर्वी भारत का इलाका, ईस्टर्न इंडिया का इलाका, और पूर्वी भारत वाले इलाके में भारतीय शासक शासन कर रहे थे, इंडियन रूलर यहां पर रूल कर रहे थे, जिसमें पुष्यमित्र शुंग का नाम आता है, कण्व वंश का नाम आता है, आंध्र सातवाहन का नाम आता है, वाकाटक और चेदी वंश का नाम आता है। तो इनके बारे में हमने सारी बातें पढ़ ली। इसी समय दोस्तों जब भारत में एक ओर भारतीय शासक शासन कर रहे हैं, इंडियन रूलर यहां पर रूल कर रहे हैं, तो इसी समय जो उत्तर पश्चिम भारत का इलाका है, जिसको हम नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस भी कह सकते हैं, तो भारत के उत्तर पश्चिम भाग पर और कुछ हिस्सों में मध्य भाग तक यहां पर विदेशी आक्रमण हो रहे थे, यहां पर फॉरेन अटैक हो रहे थे। और इन विदेशी शासकों में से अधिकांश शासक ग्रीक से संबंधित थे। तो अब हम जिनके बारे में बात करेंगे, ग्रीक शासकों के बारे में बात करेंगे, भारत के यवन राज्यों के बारे में बात करेंगे। और इनका क्षेत्र क्या होगा, तो क्षेत्र भी आपको याद रखना है कि इनका क्षेत्र उत्तर पश्चिम भारत और साथ ही साथ मध्य भारत होगा। ठीक है, नॉर्थ वेस्ट इंडिया और सेंट्रल इंडिया के आसपास दोस्तों ये रूल करने वाले हैं। सर कौन-कौन से शासक आएंगे, तो इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे हिंद यूनानी शासकों की, इंडो ग्रीक रूलर्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे। हिंद यूनानियों के बाद हम बात करेंगे शक शासकों के बारे में, सीथियन रूलर्स के बारे में बात करेंगे। फिर तीसरे नंबर पर हम बात करेंगे पहलव शासक, जिनको पार्थियन कहा जाता है। और चौथे नंबर पर हम बात करेंगे कुषाण शासकों के बारे में। तो ये चार टॉपिक हम कवर करने वाले हैं, इंडो ग्रीक, सीथियन, पार्थियन और कुषाण के बारे में हम बात करेंगे। ठीक, चलिए तो आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं हिंद यूनानी शासकों के बारे में, इंडो ग्रीक शासकों की हम बात करेंगे। I wish आपके दिमाग में एक पिक्चर बन रही है, समझना टॉपिक को, ऐसा नहीं कि रट रहे हो, समझना टॉपिक को कि भारत में दो लोग एक साथ रूल करने वाले हैं।
ईस्टर्न इंडिया पर, पूर्वी भारत पर ये शासक रूल कर रहे हैं, इनके बारे में हम पढ़ चुके हैं। अब हम जा रहे हैं उत्तर पश्चिम और मध्य भारत पर, नॉर्थ वेस्ट और सेंट्रल इंडिया की बात करेंगे, जहां पर विदेशी आक्रमण होंगे और विदेशी आक्रमण के बाद इंडो ग्रीक देखने मिलेंगे, उनके बाद सीथियन, उनके बाद पार्थियन और उनके बाद आपको कुषाण रूलर्स देखने के लिए मिलेंगे। चलिए टॉपिक को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं हिंद यूनानी शासकों के बारे में। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इंडो ग्रीक रूलर्स के बारे में। दो मिनट ध्यान से टॉपिक को समझना कि आखिरकार जो ग्रीक के शासक हैं वो भारत आए कैसे। समझा देते हैं आपको कुछ बातें हैं। देखो, आपको याद होगा जब भारत के मगध वाले इलाके में नंद वंश का शासन चल रहा था और नंद वंश में भी जब यहां पर घनानंद का शासन चल रहा था तो इसी समय सिकंदर का भारत पर आक्रमण हुआ था। इसी समय सिकंदर का इंडिया पर अटैक हुआ था। लेकिन सिकंदर भारत के कुछ क्षेत्रों को जीतने के बाद वापस चला जाता है और जब सिकंदर वापस जाता है तो ये पूरा का पूरा इलाका अपने सेनापति, बहुत बड़ा इलाका सेल्यूकस निकेटर को सौंप करके जाता है। और सेल्यूकस निकेटर क्या करता है, पूरे के पूरे मध्य एशिया में, पूरे के पूरे सेंट्रल एशिया में, साथ ही साथ जो आपका ईरान इराक ये पूरा का पूरा जो इलाका है, वहां एक बहुत बड़े साम्राज्य की स्थापना करता है, वहां एक बहुत बड़ा एम्पायर बनाता है जिसमें भारत का कुछ हिस्सा शामिल रहता है। फिर क्या होता है सर, ठीक है, यहां तक तो बात समझ में आ गई। तो सेल्यूकस निकेटर ने क्या किया कि पश्चिम और मध्य एशिया में एक विशाल साम्राज्य का स्थापना कर दी। उसने एक बहुत बड़े एम्पायर को यहां पर बना लिया, बहुत बड़े एम्पायर को यहां पर एस्टेब्लिश कर लिया। अब इसके बाद होता यह है कि जब वो इतने बड़े साम्राज्य की स्थापना करता है तो उसके उत्तराधिकारी अच्छे नहीं होते हैं, उसके जो सक्सेसर हैं वो इस काबिल नहीं होते हैं कि वो इतने बड़े साम्राज्य को संभाल पाए। तो सर क्या होता है, तो इसके बाद होता यह है कि एंटीओकस द्वितीय के शासनकाल में बहुत सारे स्वतंत्र प्रांतों का स्थापना हो जाती है। बहुत सारे क्या बन जाते हैं, आपको देखने के लिए मिलेंगे कि छोटे-छोटे स्वतंत्र शासक देखने के लिए मिलेंगे। जैसे इसने सेल्यूकस निकेटर ने इतना बड़ा साम्राज्य बनाया, तो जब एंटीओकस सेकंड का टाइम आता है तो यही साम्राज्य छोटे-छोटे पार्ट में टूटने लगता है और अलग-अलग शासक यहां आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो इसी समय क्या होता है दोस्तों, जो बैक्टीरिया वाला, जो बैक्टीरिया मतलब अफगानिस्तान वाला इलाका होता है, वहां पर डियोडोट्स प्रथम ने बैक्टीरिया नाम के एक राज्य की स्थापना कर ली। ठीक है, तो समझ रहे हो ना, मतलब ये इतना बड़ा राज्य था, यहां पर ये अफगानिस्तान वाला इलाका है, तो अफगानिस्तान वाले इलाके के आसपास जो डियोडोट्स प्रथम नाम का एक व्यक्ति था, उसने बैक्टीरिया नाम के एक राज्य को स्थापित कर लिया, बैक्टीरिया नाम का स्टेट यहां पर बनाया, और यही बैक्टीरिया के लोग भारत पर आक्रमण करने वाले हैं। तो दो तीन बातें मैं फिर से रिवाइज करा देता हूं कि कैसे इंडो ग्रीक रूलर्स इंडिया आएंगे। तो याद रखना, सबसे पहले सबसे पहले एक बहुत बड़ा राज्य है जिसको किसने बनाया है, सेल्यूकस निकेटर ने बनाया है। इसके बाद ये जो राज्य है ये कुछ पार्टों में डिवाइड हो जाएगा, ये अलग-अलग भागों में टूट जाएगा, और इसी में से एक राज्य जो कि अफगानिस्तान के पास बना है, इसका नाम है बैक्टीरिया। और बैक्टीरिया के जो शासक होंगे, बैक्टीरिया के जो रूलर होंगे, वो भारत पर आक्रमण करेंगे, वो इंडिया पर अटैक करेंगे। ठीक, तो अब हम किसको पढ़ने वाले हैं, तो अब हम पढ़ने वाले हैं बैक्टीरिया के शासकों की बात करने वाले हैं, बैक्टीरिया के रूलर्स को दोस्तों अब हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, आइए यहां पर पढ़ते हैं और उनके बारे में बात करते हैं। चलिए, तो अब हम देखते हैं कि कौन-कौन से इंडो ग्रीक शासक इंडिया पर आएंगे। सबसे पहला जो एक रूलर रहेगा वो डियोडोट्स वन रहेगा, फिर डियोडोट्स टू रहेगा, फिर यूथेडेमस आएगा, फिर डिमिट्रियस आएगा, फिर मिनांडर आएगा, फिर हर्मिक्स आएगा। सर क्या ये सब हमको याद रखना है? नहीं, आपको इसमें से सिर्फ मिनांडर का नाम याद रखना है, जिसको हम मिलिंद के रूप में भी जानते हैं। तो सीधा-सीधा प्रश्न यहाँ पर यह भी बन जाता है कि मिनांडर किस वंश से संबंधित था? Menander was associated with the which dynasty?
तो याद रखना, मिनांडर का संबंध इंडो ग्रीक रूलर से था। मिनांडर का जो संबंध था वो हिंद यवन शासकों से था। आइए यहां पर बात करते हैं। तो देखिए 190 बीसी में, 190 बीसी में डिमिट्रियस ने अफगानिस्तान, पंजाब और सिंध पर कब्जा कर लिया। इस डिमिट्रियस की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। और इसने अपनी राजधानी शाकल या सियालकोट को बनाया, ठीक है। शाकल या सियालकोट को इसने अपनी राजधानी बनाया। मिनांडर सबसे प्रतापी हिंद यूनानी या बैक्टीरिया यूनानी शासक है और इसने नागसेन के द्वारा बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी और नागसेन के साथ एक शास्त्रार्थ हुआ था और इस शास्त्रार्थ को मिलिंद पन्हो नाम की एक किताब में रखा गया है। तो अब दो तीन बातें यहां पर याद रख लीजिए। देखिए, सबसे पहला प्रश्न इंडो ग्रीक रूलर के बारे में कि इनकी राजधानी क्या थी, इनकी कैपिटल क्या थी। तो इनकी राजधानी का नाम आपको याद रखना है शाकल, जो कोई सियालकोट वाला इलाका है। सबसे इंपॉर्टेंट रूलर, तो सबसे महत्वपूर्ण शासक होगा मिनांडर। कौन होगा? मिनांडर होगा। और मिनांडर को दोस्तों एक और नाम से जाना जाता है, इसे जाना जाता है मिलिंद के नाम से, मिलिंद भी कहा जाता है। अब हुआ ये कि मिनांडर की मुलाकात एक बौद्ध भिक्षु से होती है, एक बौद्ध भिक्षु से इसकी मुलाकात होती है और बौद्ध भिक्षु का नाम है नागार्जुन। क्या नाम है? नागार्जुन नाम है। और नागार्जुन और मिनांडर के बीच में बहुत सारे प्रश्न किए जाते हैं, एक प्रकार से शास्त्रार्थ किया जाता है। जीवन क्या है, ईश्वर क्या है, इन सभी के बारे में दोनों के बीच में एक बहुत बड़ा डिबेट होता है। और उस डिबेट के बाद, उस डिबेट के बाद आपको याद रखना है, नागार्जुन के द्वारा मिनांडर को, मिनांडर को बौद्ध धर्म की दीक्षा दी जाती है। तो यह प्रश्न भी पूछा जाएगा कि उस हिंद यूनानी शासक का नाम लिखिए या नाम बताइए जिसने बौद्ध धर्म की दीक्षा ग्रहण की, जो बुद्ध हो गया। तो याद रखना उसका नाम मिनांडर है और मिनांडर को नागार्जुन ने बौद्ध धर्म की दीक्षा दिलाई थी। सर, जब मिनांडर और नागार्जुन के बीच में एक डिबेट हो रहा था, मिनांडर और नागार्जुन के बीच में जो एक पूरा का पूरा संवाद हुआ, उस संवाद को एक किताब में लिखा गया, उसको एक बुक में लिखा गया और उस किताब को कहा जाता है मिलिंद पन्हो। क्या कहा जाता है? मिलिंद पन्हो कहा जाता है, या कुछ जगह उसी किताब का नाम है मिलिंद प्रश्न। और मिलिंद कहां से आया? तो मिनांडर को ही मिलिंद के नाम से भी जाना जाता है। तो ये बातें यहां पर आप याद रखेंगे, महत्वपूर्ण बातें हैं। नागार्जुन द्वारा बौद्ध धर्म की दीक्षा दिलाई गई और मिलिंद पिन्हो या मिलिंद प्रश्न यह एक किताब है जिसमें मिनांडर और नागसेन के बीच प्रश्न उत्तर को रखा गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगले टॉपिक पर आते हैं। अगला है कि जब भारत पर ग्रीक अटैक हुआ, जब भारत पर यूनानी आक्रमण हुआ, तो क्या इसका भारत पर कुछ प्रभाव हुआ, क्या इंडिया पर इसका कुछ इंपैक्ट हुआ? ये अगला प्रश्न निकल करके आता है। देखिए दोस्तों, होता यह है कि जब भी दो अलग-अलग सभ्यताओं के लोग मिलते हैं, जब भी दो अलग-अलग कल्चर के लोग मिलते हैं, डेफिनेटली उनके बीच में कल्चरल एक्सचेंज होता है, उनके बीच में सांस्कृतिक आदान-प्रदान होता है। जब एक शहर का व्यक्ति ग्रामीण परिवेश में जाता है तो निश्चित तौर पे ग्रामीण परिवेश की संस्कृति को वो प्रभावित करेगा। जब ग्रामीण व्यक्ति शहर में आता है तो वहां भी उसकी संस्कृति का प्रभाव होगा। तो भारत में जो कल्चर आज हम देखते हैं वो एक पूरी दुनिया में, एक्चुअली पूरी दुनिया में जो संस्कृति आज हम देखते हैं वो एक मिश्रित संस्कृति है, वो एक मिक्स्ड कल्चर है। और ये कल्चर एक्सचेंज कैसे होता है? तो पुराने जमाने में संस्कृति का आदान प्रदान दो तरीकों से हुआ करता था। पहला तरीका ये होता था व्यापार के माध्यम से। मान लीजिए कि अरब के व्यापारी भारत आ रहे हैं, भारत के व्यापारी अरब जा रहे हैं, तो वो कुछ नए खान-पान के तरीके सीख करके आएंगे, नया पहनावा सीख करके आएंगे, नई भाषा सीख करके आएंगे, नई जीवन शैली, लाइफ स्टाइल सीख करके आएंगे। तो ये पहला तरीका है। दूसरा तरीका ये होता था कि जब भी एक दूसरी संस्कृति का व्यक्ति भारतीय संस्कृति पर हमला करता था या अटैक होता था इंडिया पर, तो अटैक होने के बाद वो यहाँ पर बस जाते थे, वो यहाँ पर रेसिडेंट भी करने लगते थे। तो इसी के द्वारा भी कल्चरल इन्फ्लुएंस होता था, इसके द्वारा भी दोस्तों क्या होता था, सांस्कृतिक आदान प्रदान होता था। और यूनानियों के साथ भारत के संबंध सिकंदर के समय से स्थापित हो चुके हैं। नंद वंश का शासक धनानंद जब सिकंदर का आक्रमण हुआ था और जब चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की तो चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा सेल्यूकस निकेटर को हराया गया था और सेल्यूकस निकेटर ने अपनी पुत्री का विवाह चंद्रगुप्त के साथ किया था। मेगस्थनीज और भी दूसरे राजदूत लगातार भारत आते रहे हैं और इंडस वैली के समय से हमारा ट्रेड ऑलरेडी चल रहा था। तो इन सब चीज़ों का इन्फ्लुएंस क्या हुआ, इन सब चीज़ों का प्रभाव क्या हुआ, ये अब हमें डिस्कस करना है। तो पहला प्रभाव ये हुआ कि भारत में सोने के सिक्के जारी किए और भारत में सोने के सिक्के जारी करने का जो श्रेय दिया जाता है वो हिंद यवन शासकों को दिया जाता है, इंडो ग्रीक रूलर्स को दिया जाता है। तो ये प्रश्न अक्सर पूछा जाता है कि भारत में सोने के सिक्के सर्वप्रथम किसने जारी किए, तो यूनान के लोगों ने जारी किए। ठीक है, इंडो ग्रीक जो रूलर्स थे उनके द्वारा जारी किए गए। ठीक, ये पहले प्रश्न है। दूसरी चीज आपको याद रखना है कि साथ ही साथ सिक्कों पर नाम लिखवाना भी शुरू कर दिया।
क्वाइन पर जो रूलर होते थे उनके नाम लिखना भी शुरू हो गए। याद रखना, भारत में अब तक पंच मार्क सिक्के चल रहे थे, भारत में अब तक आहत सिक्के चल रहे थे। अब आपको देखने के लिए मिलेगा कि जो सिक्के जारी किए जा रहे हैं उन सिक्कों पर शासक का नाम भी लिख दे रहे हैं, उन पर रूलर के नाम को भी लिख दिया जा रहा है। तो ये इन्फ्लुएंस है। तीसरा, भारत में हेलेनिस्टिक कला का आरंभ हुआ और हेलेनिस्टिक कला आगे जाकर के गांधार कला में परिवर्तित हो गई। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से बनेगा। इस प्रश्न को जरा मैं आपके सामने प्रेजेंट करता हूं। पहला प्रश्न तो यह बनेगा कि हेलेनिस्टिक कला का संबंध कहां से है? The Hellenistic form of art is associated with. तो आंसर कीजिएगा कि इसका संबंध यवन शासकों से है, ग्रीक रूलर के साथ ये जुड़ा हुआ है। जब ये हेलेनिस्टिक कला भारत आई तो भारतीय कला और हेलेनिस्टिक कला के मिलने से, इंडियन आर्ट और हेलेनिस्टिक आर्ट के मिलने से एक नया आर्ट बना जिसे कहा जाता है गांधार आर्ट, जिसे कहा जाता है गांधार कला। सर, गांधार आर्ट का संबंध किससे है? तो Gandhara art is associated with the sculpture. Gandhara कला का संबंध मूर्ति कला के निर्माण से है। तो यहां से भी दोस्तों एक प्रश्न बन सकता है। ठीक है, आगे चलते हैं। और भारत में पर्दे का प्रचलन प्रारंभ हुआ और पर्दे को यवनिका के रूप में जाना जाता था। तो ये प्रश्न भी कई बार कर लिया जाता है, पर्दे को यवनिका के रूप। ये हो जाएगा यूनानी आक्रमण का भारत पर प्रभाव। भारत में सोने के सिक्के आने लगेंगे, सिक्कों पर शासकों का नाम आ जाएगा, हेलेनिस्टिक कला का प्रारंभ हो जाएगा, वह आगे जाकर के गांधार कला में बदल जाएगी और भारत में पर्दे का प्रचलन शुरू हो जाएगा और पर्दे के लिए यवनिका शब्द का इस्तेमाल किया गया है। फैक्ट्स मत भूलना, सारे फैक्ट मैं बार-बार इसीलिए बोल रहा हूं कि अगर कंसेप्ट होता तो एक बार में समझ में आ जाता, पर फैक्ट अगर दो से तीन बार मैंने यहां पर रिवाइज कर लिए, बाद में आप घर जाके पढ़ोगे, कल आप इसका टेस्ट लगाओगे, तो ये चीजें निश्चित तौर पर आपको याद रहेंगी। तो बहुत अच्छे से पढ़ना है। आइए आगे बढ़ते हैं, अगले टॉपिक को शुरू करते हैं। ठीक, तो ये अब बढ़ेंगे दोस्तों अध्याय नंबर 18 पर, चैप्टर नंबर 18 की बात करेंगे और शक शासक को डिस्कस करेंगे, सीथियन के बारे में हम बात करेंगे। तो याद रखें, वो मैप याद रखना है कि हम फॉरेन रूलर्स की बात कर रहे हैं। सबसे पहले हमने इंडो ग्रीक को डिस्कस कर लिया और इंडो ग्रीक के बाद जो दूसरे विदेशी आक्रमण भारत में होगा वो शक शासक हैं और इनको सीथियन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इनको सीथियन भी कहा जाता है। तो दो तीन सवाल निकल के आते हैं कि सर आखिरकार शक शासक भारत में कहां से आए थे, आखिरकार सीथियन रूलर्स इंडिया में कहां से आए थे, किस प्रकार से इन्होंने चीजों को आगे बढ़ाया, ये प्रश्न हमें डिस्कस करने। तो पहली चीज, यूनानियों के बाद मध्य एशिया से पांच शाखाओं में भारत पर शक का आक्रमण हुआ। तो देखिए पूरी कहानी समझिए। ये दोस्तों मध्य एशिया वाला इलाका है जो आप मैप में देख रहे हैं। ये पूरा का पूरा इलाका मध्य एशिया का इलाका है, ये पूरा का पूरा इलाका सेंट्रल एशिया वाला इलाका है। तो सेंट्रल एशिया से टोटल पांच शाखाओं में, पांच अलग-अलग ब्रांचेस में जो शक शासक हैं वो भारत पर आते हैं, जो शक रूलर हैं वो इंडिया पर आते हैं। तो जिस तरह से आर्यों का आगमन भारत में अलग-अलग शाखाओं में हुआ था, और जब आर्य भारत में अलग-अलग शाखाओं में आए, अलग-अलग ब्रांचेस में आए, तो यहाँ पर उन्होंने छोटे-छोटे कबीले स्थापित कर लिए। यही कबीले आगे जाकर के जनपद बने, वो महाजनपद बने, और महाजनपद के बाद भारत में मौर्य साम्राज्य देखने के लिए मिला। तो उसी प्रकार से ये जो सेंट्रल एशिया वाला इलाका है, यहां से पांच डिफरेंट ब्रांचेस में शक शासक भारत आए। जो इनकी पहली शाखा थी, जो इनकी फर्स्ट ब्रांच थी, वह तो अफगानिस्तान वाले इलाके में बस गई, तो अब हमें इससे कोई मतलब नहीं। लेकिन दोस्तों जो बाकी की चार शाखाएं थीं, जो बाकी की चार ब्रांचेस थीं, वो भारत आई। ठीक है, भारत आई और भारत में भी ये दो भागों में बट गई, ये दो पार्ट में बट गई। देखिए शक शासक अपने आप को क्षत्रप कहते थे। क्या कहते थे? क्षत्रप कहते थे। तो ये प्रश्न भी बन सकता है कि कौन से शासक अपने आप को क्षत्रप कहते थे, तो शक शासक अपने आप को क्षत्रप कहते थे। और भारत आने के बाद ये दो क्षत्रपों में बट गए। एक कहलाया उत्तरी क्षत्रप, जिसे नदर्न क्षत्रप कहा गया, और दूसरा कहलाया पश्चिमी क्षत्रप, जिसे वेस्टर्न क्षत्रप कहा गया। और उत्तरी क्षत्रप मतलब भारत के उत्तरी इलाके में रहेंगे दोस्तों, ये ये कहां रहेंगे? भारत के उत्तरी इलाके में रहेंगे। तो उत्तरी इलाकों में दो शाखाएं गईं, एक तक्षशिला में और दूसरी मथुरा में। वहीं पश्चिमी इलाके में, इस वाले इलाके में दो शाखाएं गईं, एक नासिक में और दूसरी गई उज्जैन में। और जो उज्जैन वाली शाखा है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट ब्रांच रहेगी, सबसे प्रमुख शाखा रहेगी, और यहीं का प्रमुख शासक रहेगा रुद्रदामन। तो यहां पर दोस्तों रुद्रदामन का नाम आ गया है। तो रुद्रदामन एक शक शासक था, Rudradaman was the Shaka ruler. और दूसरा प्रश्न निकल के आएगा कि रुद्रदामन किस शक शाखा से आता था, तो याद रखना Rudradaman was associated with the Ujjain branch of Scythian ruler. इतनी चीजें याद रखना, एक बार मैं रिपीट कर रहा हूं, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करके भी समझ सकते हैं। ऐसे समझिए कि पांच अलग-अलग ब्रांचेस थी, एक ब्रांच कहां पर पहुंच गई? अफगानिस्तान पहुंच गई। दूसरी ब्रांच तक्षशिला पहुंच गई, तक्षशिला वाले इलाके में। तीसरी ब्रांच कहां पर पहुंच गई? मथुरा वाले इलाके में पहुंच गई। चौथी ब्रांच कहां पर पहुंच गई? नासिक वाले इलाके में पहुंच गई। और पांचवी ब्रांच कहां पहुंची दोस्तों? उज्जैन वाले इलाके में पहुंची। जो ब्रांच तक्षशिला और मथुरा में पहुंची तो इसे कहा गया उत्तरी क्षत्रप। क्या कहा गया दोस्तों? उत्तरी क्षत्रप कहा गया। और जो शाखा, जो ब्रांच नासिक और उज्जैन वाले इलाके में पहुंची उसे कहा गया पश्चिमी क्षत्रप। क्या कहा गया? पश्चिमी क्षत्रप कहा गया। और क्षत्रप शब्द का उपयोग किसके लिए करते हैं? तो क्षत्रप शब्द का इस्तेमाल शक शासकों के लिए किया जाता है, सीथियन रूलर्स के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, याद रखना। अब एक और प्रश्न पूछेगा कि शकों की सबसे महत्वपूर्ण शाखा कौन सी थी? What was the most important branch of Scythian? तो याद रखना शक की जो सबसे महत्वपूर्ण शाखा होगी वो होगी उज्जैन, उज्जैन की शाखा। और उज्जैन में ही एक शासक निकल के आएगा रुद्रदामन, जिसके बारे में अब हम बात करेंगे। ध्यान रखना, कभी भी टाइटल मत भूला करो, क्योंकि टाइटल से सीधा प्रश्न आ जाता है कि खारवेल किस वंश का शासक था, ठीक है, या फिर प्रभावती गुप्त की शादी किस शासक से हुई थी। तो शासकों का नाम कभी नहीं भूलना है कि रुद्रसेन जो है भैया ये एक शक शासक था, सीथियन रूलर था, जो कि उज्जैन शाखा से संबंधित था, उज्जैन की ब्रांच से जुड़ा हुआ था। और एक, एक और बेसिक प्रश्न कि शक कहां से भारत आए, सीथियंस जो थे वो किस जगह से इंडिया आए? तो याद रखना सीथियन जो हैं वो मध्य एशिया से भारत आए थे, सेंट्रल एशिया वाले इलाके से दोस्तों ये इंडिया वाले इलाके में आए थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले पार्ट को शुरू करते हैं। ये हो गया, देख लिया हमने कि भारत में कैसे आए, इंडिया में कैसे आए। अब आगे बढ़ाते हैं टॉपिक को। तो अब थोड़ा थोड़ा इनके बारे में जान लेते हैं, कुछ बातें मथुरा के शासक के बारे में जान लेते हैं, कुछ नासिक के बारे में जान लेते हैं, और फिर हम मोस्ट इंपॉर्टेंट रूलर की बात करेंगे जो है उज्जैन के शक शासक, जो है उज्जैन के सीथियन रूलर। तो देखिए मथुरा के शक शासक जरा देखते हैं, सीथियन रूलर्स ऑफ मथुरा की हम बात करते हैं। मथुरा का प्रथम शक शासक राजुल या राजुल था, जबकि अन्य महत्वपूर्ण शक शासक सोढस हुआ। जैन ग्रंथ कालकाचार्य कथानक के अनुसार मथुरा के शक शासक पहले मालवा के क्षेत्र में रहते थे, जिन्हें सत्तावन ईसा पूर्व उज्जैन के शासक विक्रमादित्य ने पराजित किया और यहीं से भारत में विक्रम संवत की शुरुआत होती है और यहीं से विक्रमादित्य का बहुत बड़ा नाम भारत में होता है और आने वाले राजा विक्रमादित्य की उपाधि का इस्तेमाल करते हैं। तो दो बातें बता दूं कि एक ग्रंथ है, कौन सा ग्रंथ है? जैन ग्रंथ कालकाचार्य कथानक। तो जैन ग्रंथ कालकाचार्य कथानक, ठीक है, जैन ग्रंथ पढ़ लेते हैं। यहां पर एक जैन ग्रंथ है और जैन ग्रंथ का नाम क्या है? कालकाचार्य, कालकाचार्य कथानक। याद रखना, कई बार ये प्रश्न भी पूछे गए हैं कि इस ग्रंथ का संबंध किस धर्म से है। जैसे याद आ रहा होगा दिव्यावदान के बारे में प्रश्न पूछा गया था कि दिव्यावदान का संबंध किस धर्म से है, तो वो बौद्ध धर्म का ग्रंथ था। तो यहां से यह भी याद रखते चला करो कि कालकाचार्य कथानक का संबंध जैन धर्म के साथ है। तो इसमें यह कहा गया है कि जो मथुरा के, जो मथुरा के शक शासक थे, मथुरा के शक रूलर थे, ये पहले मालवा वाले इलाके में रहा करते थे, पर उज्जैन के एक बहुत प्रसिद्ध राजा हुए और राजा का नाम था विक्रमादित्य। क्या नाम था? विक्रमादित्य। और उज्जैन के प्रसिद्ध राजा विक्रमादित्य ने सत्तावन, यहां लिख रहा हूं मैं ये वाला पॉइंट, ठीक है, उज्जैन के प्रसिद्ध राजा विक्रमादित्य ने 57 बीसी, ये वर्ड याद रखना, बीसी मतलब बिफोर क्राइस्ट, हिंदी में हो जाएगा ईसा पूर्व, ठीक है, ईसा पूर्व शक शासकों को पराजित कर दिया, शक शासकों को हरा दिया। और जब इन्होंने इनको पराजित किया तो 57 बीसी में इन्होंने एक संवत की शुरुआत की जिसे कहा जाता है विक्रम संवत। क्या कहा जाता है? विक्रम संवत कहा जाता है। अभी आगे जब हम कुषाण की बात करेंगे तो कुषाण का एक शासक हुआ करता था, यही समझ लो ताकि ये कंफ्यूजन ना हो। देखिए भारत में दो संवत बड़े बड़े प्रचलित हैं, एक का नाम है विक्रम संवत, ठीक है, और दूसरा जो है दोस्तों इसे कहा जाता है शक संवत। शक संवत दोनों ही शक राजाओं को हराने के बाद बनाए गए। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। विक्रम संवत की शुरुआत 57 बीसी में हुई और इसकी शुरुआत विक्रमादित्य के द्वारा की गई, उज्जैन के प्रतापी राजा विक्रमादित्य। जबकि शक संवत की शुरुआत 78 एडी में, याद रखना यहां बीसी है जिसको हिंदी में ईसा पूर्व कहा जाता है और इसे हिंदी में ईसा कहा जाता है। इसके, इसका जो प्रारंभ है वो कनिष्क के द्वारा करवाया गया था, जो कि एक कुषाण शासक था, ठीक है, कुषाण वंश के राजा कनिष्क के द्वारा इसकी शुरुआत कराई गई थी। तो दोनों में अंतर याद रखना।
दोनों में डिफरेंस याद रखना। शक संवत 78 एडी में शुरू हुआ था, जबकि विक्रम संवत 57 बीसी में शुरू हुआ था। तो अगर आपसे कोई पूछे, अगर हम देखें कि 2020, ठीक है, <clears throat> 2021 आ गया, तो 2021 विक्रम संवत के हिसाब से क्या होगा, तो इसमें आपको प्लस करना पड़ेगा 57, तो कितना आ जाएगा eight five seven two zero, two zero seven eight हो जाएगा। लेकिन अगर शक संवत की बात करें तो इसमें से आपको माइनस करना पड़ेगा, ठीक है, माइनस करना पड़ेगा। तो एक की मानी ग्यारह, ग्यारह में से आठ के बचे तीन, दो की मानी बारह, बारह में से आठ के बचे चार, ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा नौ, तो 1943 के आसपास निकल करके आएगा। तो ये चीज भी आपको याद रखनी है। ऐसा प्रश्न भी एक बार पूछा गया है दूसरे एग्जाम में, इसीलिए मैंने आपको ये करके बता दिया। तो विक्रम संवत और शक संवत के बीच में डिफरेंस को याद रखिएगा, ठीक। तो ये मथुरा के शक शासक के बारे में बातें थी, ये मथुरा के सीथियन रूलर के बारे में कुछ बातें थी। अब हम बात करते हैं नासिक के शक शासकों के बारे में। नासिक के सीथियन रूलर को यहां पर हम डिस्कस करते हैं। तो देखिए, नासिक के शक शासकों को शहरात शक भी कहा जाता है और इनका प्रमुख शासक जो था वो नहपान था और गौतमी पुत्र सतकर्णी के द्वारा इसकी हत्या कर दी गई थी। किसके द्वारा? गौतमी पुत्र सातकर्णी के द्वारा इसकी हत्या कर दी गई थी। याद होगा जब हम सातवाहन शासक पढ़ रहे थे तो वहां हमने गौतमी पुत्र सतकर्णी की बात की थी, जिसे वर्ण व्यवस्था का रक्षक कहा गया था, जिसे वेदों का आश्रयदाता कहा गया था। तो गौतमी पुत्र सतकर्णी के द्वारा नासिक के शक शासक नहपान की हत्या कर दी गई। तो देखिए भैया, <clears throat> मथुरा के शक शासक को उज्जैन के विक्रमादित्य ने भगा दिया और जो नासिक के शक शासक हैं इनको सातवाहन गौतमी पुत्र सतकर्णी के द्वारा बाहर कर दिया। तक्षशिला वाले ऑलरेडी दूर हैं और एक हो गए अफगानिस्तान में। तो चारों शाखाएं क्लियर हो गई। अफगानिस्तान वाले से मतलब नहीं है, तक्षशिला वाले से भी ज्यादा मतलब नहीं है, मथुरा वाला एलिमिनेट हो गया और नासिक वाला भी हो गया एलिमिनेट। तो अब कौन बचता है दोस्तों? अब बचते हैं उज्जैन के शक शासक, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आइए इनके बारे में बात करते हैं। देखिए, उज्जैन के शक शासकों को कादर्मक शक भी कहा जाता है, इनको कादर्मक सीथियन भी कहा जाता है। और प्रथम शासक का नाम है चष्टन और सबसे महत्वपूर्ण शासक का नाम है रुद्रदामन और अंतिम शासक का नाम है रुद्रसिंह तृतीय, जिसको चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने मारा था। इतना याद नहीं रखना है, सिर्फ इतना याद रखना है कि सबसे महत्वपूर्ण शासक कौन है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट रूलर का नाम है रुद्रदामन। तो रुद्रदामन का संबंध उज्जैन के शक शासकों से है। He is associated with the Scythian rulers of the Ujjain. आइए इनके बारे में कुछ बातें जानते हैं। तो रुद्रदामन के बारे में कुछ बातें समझते हैं। तो रुद्रदामन की जो जानकारी है, रुद्रदामन की जो इंफॉर्मेशन है, वो पूरी जानकारी जूनागढ़ अभिलेख से मिलती है। किससे मिलती है? जूनागढ़ अभिलेख से मिलती है। जूनागढ़ अभिलेख के बारे में पहले ही हम कुछ बातें पढ़ चुके हैं कि जूनागढ़ अभिलेख गुजरात में जो है, जूनागढ़ अभिलेख संस्कृत भाषा का सबसे बड़ा अभिलेख है। ठीक है, ये पहला पॉइंट हो गया। जूनागढ़ अभिलेख से सुदर्शन झील की जानकारी मिलती है, सुदर्शन लेक की इंफॉर्मेशन मिलती है और जूनागढ़ अभिलेख में अशोक और चंद्रगुप्त मौर्य दोनों का नाम एक साथ लिखा गया है। ठीक, अगला, और इसने भी सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण करवाया था। तो यह भी आपको याद होगा कि भैया चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा, चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा सुदर्शन झील बनवाई गई, अशोक के द्वारा भी उसका पुनर्निर्माण कराया गया, रुद्रदामन के द्वारा भी, रुद्रदामन के द्वारा भी सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण करवाया गया, सुदर्शन लेक को रिकंस्ट्रक्ट कराया गया। तो यह भी एक प्रकार की क्रोनोलॉजी यहां पर बन जाती है। ठीक है, नोट याद रखें कि मालवा के शासकों में अंतिम शक शासक रुद्रसिंह तृतीय था, जिसे गुप्त शासक चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने मारकर पहली बार मालवा के क्षेत्र में चांदी के सिक्के चलवाए थे। यह प्रश्न भी कई बार बनता है कि मालवा के क्षेत्र में चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, ये गुप्त वंश का शासक है, के द्वारा चांदी के सिक्के कब चलवाए गए? तो याद रखना, जब चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने शक शासक रुद्रसिंह तृतीय को मारा, तो इसको मारने की खुशी में पूरे के पूरे मालवा क्षेत्र में चांदी के सिक्के चलवाए गए थे। पूरे के पूरे मालवा रीजन में सिल्वर कॉइन को चलवाया गया था। तो यहां से भी यह प्रश्न बन सकता है कि मालवा क्षेत्र में चांदी के सिक्के किसने चलवाए, तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के द्वारा मालवा क्षेत्र में चांदी के सिक्के चलवाए गए थे। ठीक, यहां तक क्लियर है? ओके, शक शासक भी खत्म हो गए, शक रूलर्स के बारे में भी हमने सारी बातें कर ली, सीथियंस के बारे में भी हमने सारी बातें कर ली। अब हम बात करेंगे पहलव वंश के शासकों की, अब हम बात करेंगे पार्थियन की, फिर हम 10 मिनट का ब्रेक लेंगे, फिर कुषाण की बात करेंगे, फिर गुप्त वंश की, गुप्त साम्राज्य की बात करेंगे। पहलव वंश की बात करते हैं जिनको पार्थियन कहा जा रहा है। इंपॉर्टेंट नहीं है, दो तीन बातें ही पढ़ लेना। ये मूल रूप से ईरान के निवासी थे, मूल रूप से ईरान के निवासी थे। सबसे शक्तिशाली शासक गोंडोफर्नीज था। इनकी राजधानी तक्षशिला थी। सेंट थॉमस नाम के पादरी ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए यहाँ पर आए थे, जिनको आगे जाकर के मार दिया था। बस इतनी ही बातें आपको याद रखनी है कि पार्थियन जो हैं, जो पहलव शासक हैं, वो ईरान वाले इलाके से भारत आए थे। सबसे शक्तिशाली जो पार्थियन रूलर था, पहलव शासक था, उसका नाम गोंडोफर्नीज है। और गोंडोफर्नीज के समय सेंट थॉमस नाम का पादरी ईसाई धर्म के प्रचार के लिए भारत आया था। ईसाई रिलीजन को प्रमोट, क्रिश्चियनिटी को प्रमोट करने के लिए इंडिया आया था। बस इतनी बातें आपको याद रखना है। अब 10 मिनट के बाद, 15 मिनट के बाद हम कुषाण शासकों की बात करेंगे। 10 मिनट का ब्रेक लेते हैं, फिर कुषाण शासकों के बारे में बात करेंगे, कनिष्क के बारे में बात करेंगे और फिर अगले टॉपिक पर हम चलेंगे। ठीक। भारत की पश्चिमी सीमा पर आक्रमण करने वाले शासकों में सबसे पहले इंडो ग्रीक रूलर, जिनको हमने पढ़ लिया, उसके बाद सीथियंस की बात की, शक शासकों को डिस्कस किया, फिर हमने पार्थियन या पहलव शासकों की बात की और दोस्तों अब हम बात करेंगे कुषाण शासकों की, कुषाण डायनेस्टी की। और कुषाण वंश को ही यूची वंश भी कहा जाता है या इन्हीं को तोखरी भी कहा जाता है। तो आइए डिस्कस करते हैं कुषाण वंश के बारे में। देखिए, कुषाण वंश की स्थापना कुजुल कडफिसेस के द्वारा की गई थी। प्रमुख शासकों में विम कडफिसेस का नाम आता है। सबसे महत्वपूर्ण शासक कनिष्क होता है, जबकि अंतिम शासक वासुदेव होता है। तो पहला प्रश्न यहीं से बन के आएगा कि कुषाण वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो याद रखना, कुषाण वंश की स्थापना कुजुल कडफिसेस के द्वारा की गई थी। और कनिष्क किस वंश से संबंधित है? तो Kanishka is associated with the Kushan dynasty. और आखिरी शासक कौन है? तो आखिरी शासक का नाम है वासुदेव। आइए टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहली बात कि आखिरकार कुषाण भारत आए कैसे? जैसे हमने डिस्कस किया कि इंडो ग्रीक रूलर ग्रीक वाले इलाके से बाहर भारत आए थे। जो शक शासक हैं वह सेंट्रल एशिया, मध्य एशिया वाले इलाके से भारत आए थे। जो पहलव शासक हैं वो ईरान वाले इलाके से भारत आए थे। उसी प्रकार से जो कुषाण शासक हैं उनका संबंध चीन के यूची कबीले से था। किससे जुड़े हुए थे? यूची कबीला ऑफ एंशिएंट चाइना, इससे कुषाण शासक जुड़े हुए थे। तो देखिए, चीन का जो यूची कबीला था तो इसकी पांच शाखाएं, कितनी शाखाएं दोस्तों? इससे पांच अलग-अलग ब्रांचेस चीन के बाहर गई। एक ब्रांच ईरान इराक पहुंच गई, एक मध्य एशिया के दूसरे इलाकों में पहुंच गई, एक साउथ एशिया साइड पहुंच गई। और उसी में से एक शाखा किसकी थी? कुषाण शासकों की थी, जो कहां पर आए दोस्तों? जो भारत में आए, जो इंडिया में आए। और इंडिया आने के बाद कुजुल कडफिसेस के द्वारा कुषाण वंश की स्थापना कर दी गई, कुषाण डायनेस्टी को एस्टेब्लिश कर दिया गया। कुषाण शासकों की भारत में दो राजधानियां थीं, दो अलग-अलग कैपिटल थी। पहली राजधानी का नाम था पेशावर और दूसरी राजधानी का नाम था मथुरा। एक राजधानी इन्होंने अपनी पेशावर को बनाया, जो इनकी प्रमुख राजधानी थी, मेजर कैपिटल थी, जबकि दूसरी राजधानी दोस्तों मथुरा थी। ठीक है, और इस मैप में आप देखिए तो इस तरह से कुषाण वंश का शासन भारत पर और भारत के बाहर वाले इलाके तक फैला हुआ था। तो कुषाण वंश सिर्फ इंडिया पर रूल नहीं कर रहा है, भारत के उत्तर पश्चिम और मध्य भाग पर यह शासन कर रहा है, इंडिया के नॉर्थ वेस्ट और सेंट्रल पार्ट पर यह रूल कर रहा है, लेकिन भारत के बाहर अफगानिस्तान वाले इलाके तक ये पहुंचा हुआ है। तो बहुत बड़े इलाके में कुषाण वंश का शासन हुआ करता था। दूसरी हम बात करेंगे विम कडफिसेस की। तो विम कडफिसेस के बारे में ज्यादा महत्वपूर्ण बातें नहीं है। पहली बात यह है कि इसने भी भारत में सोने के सिक्के चलवाए थे और इन सोने के सिक्कों के ऊपर शिव, नंदी और त्रिशूल की आकृति होती थी, जो यह बताते हैं कि विम कडफिसेस शैव धर्म का अनुयायी रहा होगा। और विम कडफिसेस ने एक उपाधि धारण की थी, इस उपाधि को कहा जाता है महेश्वर। तो बहुत इंपॉर्टेंट बातें नहीं है, बस इसने भी हिंद यूनान शासकों की तरह भारत में सोने के सिक्के चलवाए, इंडिया में गोल्ड कॉइन को चलवाया और सोने के सिक्कों के पीछे शिव, नंदी और त्रिशूल की आकृति थी, जो ये बताते हैं कि यह निश्चित तौर पर शैव धर्म का अनुयायी होगा, शैविज्म को ये फॉलो कर रहा था। तो कुजुल कडफिसेस, विम कडफिसेस। अब हम बात करेंगे सबसे महत्वपूर्ण शासक जिसका नाम है Kanishka. Kanishka is the most important ruler of the whole Kushan dynasty. Kanishka Kushan वंश का सबसे महत्वपूर्ण शासक है। इसके बारे में पहली चीज आपको यही याद रखना है कि कुषाण का, कनिष्क का राज्य अभिषेक 78 एडी में होता है, 78 एडी में होता है। और जब 78 एडी में कनिष्क का राज्य अभिषेक हुआ तो इसी के उपलक्ष्य में उसने शक संवत का आरंभ कराया, जो अब भारत का औपचारिक संवत है। तो अभी कुछ देर पहले हमने आपको अंतर बताया था कि भारत में दो संवत बहुत ज्यादा प्रचलित हैं। एक विक्रम संवत जिसकी शुरुआत सत्तावन ईसा पूर्व 57 बीसी में उज्जैन के शासक विक्रमादित्य के द्वारा की गई थी, और दूसरा है शक संवत जिसकी शुरुआत 78 ईसा में 78 एडी में कनिष्क के द्वारा की गई है। और भारत का औपचारिक संवत कौन सा है, ऑफिशियल संवत ऑफ इंडिया, तो यह आपको याद रखना है शक संवत है। देखिए, कनिष्क ने चाइना के शासकों की तरह एक उपाधि धारण की जिसे कहा गया देवपुत्र। बेसिकली ये जो भारत में कंसेप्ट है, अब आप देखोगे कि भारत में जितने शासक आएंगे वो देवीय सिद्धांत का पालन करेंगे, they will follow the principle of God. अब ये देवीय सिद्धांत क्या होता है? राजा अपने आप को ये बताने की कोशिश करेंगे कि वह देवताओं से जुड़े हुए हैं, वह देवता के पुत्र हैं या भगवान ने उनको यहां पर भेजा है। सर राजा ऐसा क्यों कर रहे हैं? देखो, राजा ऐसा इसलिए करेंगे ताकि जनता उनकी बात को ज्यादा माने। जैसे ही राजा ने यह कह दिया कि वह भगवान के द्वारा भेजे गए हैं या वह भगवान के शासन को पृथ्वी पर आगे बढ़ा रहे हैं, तो लोग उन पर और भी ज्यादा विश्वास करेंगे, और लोग अगर विश्वास करेंगे तो विद्रोह कम से कम होंगे। तो अब आप भारत में एक नया सिस्टम देखोगे कि भारत में लगातार जो राजा हैं वो देवताओं के साथ अपना नाम जोड़ना शुरू करेंगे। और इसका बढ़िया एग्जाम्पल है कि कनिष्क ने देवपुत्र की उपाधि को धारण किया। ठीक है, अब अगर हम बात करें कनिष्क के साम्राज्य की, कनिष्क के एम्पायर की, तो ये उत्तर भारत में तो था ही था। उत्तर भारत के अलावा मध्य एशिया तक कुषाण वंश के शासकों को कनिष्क ने फैला दिया। और चीनी सेनापति पेन चाओ ने, याद रखना एक चीनी सेनापति था पेन चाओ, उसने कनिष्क को हराया, लेकिन कनिष्क ने दोबारा उस पर हमला किया और दूसरी बार उसने चीन के सेनापति पेन चाओ को हरा दिया था। ठीक, और ये मगध से अश्वघोष और बुद्ध का भिक्षा पात्र लेकर के आ गया था पेशावर वाले इलाके में। आगे बढ़े तो कनिष्क के धर्म की बात करें तो कनिष्क बौद्ध धर्म की महायान शाखा का अनुयायी था और इसी के शासन काल में कुंडलवन कश्मीर में चौथी बौद्ध संगति का आयोजन किया गया। चौथी बौद्ध संगति के अध्यक्ष वसुमित्र थे और इसका परिणाम ये हुआ कि हीनयान और महायान का स्पष्ट विभाजन हो गया, clear division of Hinayana and Mahayana. तो देखें, पूछा जाता है कनिष्क किस धर्म का अनुयायी था, तो आंसर करेंगे कनिष्क बौद्ध धर्म का अनुयायी था।
जब कनिष्क का शासनकाल चल रहा था, जब कनिष्क का टाइम पीरियड चल रहा था, तो उसी समय चौथी बुद्धिस्ट काउंसिल या चतुर्थ बौद्ध संगति का आयोजन कहां पर किया जा रहा है? कुंडलवन कश्मीर वाले इलाके में किया गया, जिसकी अध्यक्षता वसुमित्र के द्वारा की गई और इसमें हीनयान और महायान का स्पष्ट विभाजन हो गया, जो कि बौद्ध धर्म के दो अलग-अलग संप्रदाय बनेंगे। ठीक, आगे बढ़े तो ये भी देखें कि भारत में महायान संप्रदाय द्वारा दो शैलियों में कुछ प्रतिमाओं का निर्माण किया गया और भारत में मूर्ति पूजा को आगे बढ़ाया जाएगा। देखिए, पहले ही हम ये डिस्कस कर चुके हैं कि भगवान बुद्ध पहले ऐसे ईश्वर हैं जिनकी मूर्ति पूजा का आरंभ किया जाएगा और यहां से आप देखोगे कि भारत में लगातार मूर्तियों का निर्माण होगा, इंडिया में लगातार स्कल्पचर बनेंगे। और मूर्ति बनाने के लिए भारत में दो कलाएं प्रसिद्ध थीं। एक कला है गांधार कला, गांधार आर्ट बोला जाता है, और दूसरी कला है दोस्तों मथुरा कला। तो देखिए, पहला प्रश्न तो यहां से यही बन जाता है कि गांधार और मथुरा कला का संबंध किससे है। तो याद रखें, गांधार और मथुरा कला का संबंध मूर्ति निर्माण से है, स्कल्पचर मेकिंग से दोनों का संबंध है। सर, दोनों में क्या कुछ अंतर है? तो आइए इनकी विशेषताओं पर गौर करते हैं। देखिए, जो गांधार कला है, एक बेसिक बात यही मैं आपको बता दे रहा हूं, जो गांधार कला है तो इसकी सबसे बड़ी विशेषता यह है कि ये भारतीय कला, इंडियन आर्ट और यूनानी कला के मिश्रण से बनी है। इंडो और यूनानी आर्ट के मिक्सर से दोनों को मिलाने के बाद इस कला का निर्माण हुआ है। जबकि जो मथुरा कला है ये भारत की स्वदेशी कला है। It is the indigenous, it is the indigenous form of art, art form of India. ठीक, तो गांधार कला में अगर आप देखें तो इसे इंडो ग्रीक शैली कहा जाता है। क्यों कहा जाता है, इसका कारण आप समझ गए होंगे। ठीक है, इसे ग्रीक बुद्ध शैली भी कहा जाता है और इसे यूनानी रोमन शैली भी कहा जाता है। हमने डिस्कस किया था कि जब हिंद यवन शासकों का भारत पर आक्रमण हुआ तो वो अपने साथ एक कला लेकर के आए जिसे हेलेनिस्टिक कला कहा गया। हेलेनिस्टिक कला जब भारतीय कला के साथ मिल गई तो उसने एक नई कला को जन्म दिया और इसे कहा गया गांधार कला। इस शैली का प्रमुख केंद्र गांधार था, अतः इसे गांधार कहा गया। इस शैली में बुद्ध की मूर्तियों का निर्माण किया गया। गांधार कला में गांधार कला में काले, नीले और हरे स्लेटी पत्थर का इस्तेमाल किया जाता है और इन मूर्तियों में भौतिकता ज्यादा होती है। देखिए भौतिकता और इसका मतलब समझिए, गांधार और मथुरा कला के बीच में एक बहुत बड़ा डिफरेंस समझिए। जो गांधार कला है वो डिजाइन पर और भव्यता पर बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं कि मूर्ति बहुत भव्य लगनी चाहिए, उसके पीछे जो है वो जूड़ा रहेगा, पीछे चक्र वगैरह भी बना देंगे, तो बहुत भव्य लगती हैं मूर्तियाँ। तो उनमें क्या होती है, वही कह रहे हैं कि भौतिकता ज़्यादा है। लेकिन जो मथुरा कला की मूर्तियां हैं वो आपको कंपैरेटिवली सिंपल देखने के लिए मिलेंगी और वो आध्यात्मिक पक्षों की ओर ज़्यादा ध्यान दे-, देती हैं, वो स्पिरिचुअल साइड की ओर ज़्यादा ध्यान देती हैं। तो कई बार क्या है, कंपैरिजन करने के लिए पूछ लिया जाता है कि भैया ज़्यादा भव्य मूर्तियां किसमें बनाई गई, तो याद रखिएगा ज़्यादा भव्य मूर्तियों का इस्तेमाल गांधार कला में किया गया। बुद्ध की सबसे ज़्यादा मूर्तियां गांधार कला में बनाई गई, हालांकि बुद्ध की पहली मूर्ति जो है वो मथुरा कला में ही बनाई गई थी। गांधार कला में काले, नीले और हरे पत्थर का इस्तेमाल किया जाता है। अब मथुरा कला के बारे में कुछ बातें बोलते हैं। इस कला का जन्म कनिष्क के समय मथुरा में हुआ था, अतः इसे मथुरा कला शैली कहा जाता है। इस शैली में बौद्ध, हिंदू और जैन धर्मों से संबंधित मूर्तियों का निर्माण किया गया और इसमें लाल बलुआ पत्थर का इस्तेमाल किया जाता है। तो अंतर देख लीजिए, यहाँ पर काले, नीले और हरे पत्थर का इस्तेमाल किया जा रहा है, यहाँ लाल बलुआ पत्थर रेड सैंड स्टोन का उपयोग किया जा रहा है। बुद्ध की पहली मूर्ति के निर्माण का श्रेय मथुरा कला को दिया जाता है। इस शैली की मूर्तियों में आध्यात्मिकता अधिक और भौतिकता कम दिखाई देती है। तो देखिए दो प्रश्न बनेंगे, बुद्ध की सबसे पहली मूर्ति किस कला में बनाई गई? मथुरा कला में। बुद्ध की सबसे ज्यादा मूर्तियां किस कला में बनाई गई? गांधार कला में बनाई गई। ठीक है, ये कुछ प्रश्न बन सकते हैं। गांधार कला में किस पत्थर का इस्तेमाल किया जाता है? काले, नीले और हरे पत्थर का इस्तेमाल किया जाता है। मथुरा कला में किस पत्थर का इस्तेमाल किया जाता है? लाल बलुआ पत्थर, रेड सैंड स्टोन का इस्तेमाल किया जाता है। ये पॉइंट दोस्तों यहाँ पर आपको याद रखना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगले पार्ट पर आते हैं। अब थोड़ा सा साहित्य की बात कर लेते हैं कि कनिष्क के समय में साहित्य और वास्तुकला में क्या प्रगति हुई, लिटरेचर और आर्किटेक्चर में क्या प्रगति हुई। तो कुषाण के समय सबसे शुद्ध सोने के सिक्के जारी किए गए। ये अलग-अलग प्रश्न बनते हैं। एक प्रश्न वो पूछेगा आपसे कि सबसे पहले सोने के सिक्के किसने जारी किए, तो वो हिंद यवन शासक हैं, वो इंडो ग्रीक रूलर है। दूसरा प्रश्न वो पूछेगा कि सबसे शुद्ध सोने के सिक्के किन शासकों ने जारी किए, purest form of gold coin. तो याद रखना इसका श्रेय कुषाण शासकों को जाता है, कुषाणों ने सबसे शुद्ध सोने के सिक्के जारी किए। दूसरा जो कनिष्क है, इसने क्या किया था, अपनी राजधानी पुरुषपुर, जिसे हम पेशावर के रूप में जानते हैं, वहां पर एक चैत्य, चैत्य भी एक गुफा प्रकार की होती है, उसका निर्माण कराया था, जिसे कनिष्क चैत्य कहा जाता है। साथ ही साथ बामियान, जो कि अफगानिस्तान वाले इलाके में आता है और चर्चा में भी था, तो बामियान में कनिष्क के द्वारा खड़ी हुई बौद्ध प्रतिमा को बनवाया गया था, जिसको अभी हार्व भी किया गया था। ये देखो, आप इस प्रतिमा को ध्यान से देखो, तो इस प्रतिमा को जो बामियान में ये जो प्रतिमा बनवाई है, कनिष्क के द्वारा बनाई गई प्रतिमा है। एक बहुत बड़ी चट्टान है, उस चट्टान को पहले काटा गया है और उस चट्टान के अंदर खड़ी हुई बौद्ध प्रतिमा बनाई गई है। पहली बार भारत में गौतम बुद्ध की खड़ी हुई प्रतिमाएं आपको कनिष्क के समय देखने के लिए मिलेंगी। तो ये भी एक फैक्ट यहां पर बनके निकल के आता है। और कश्मीर में कनिष्कपुर नाम का एक नगर बसाया था। तो कश्मीर में दो फैक्ट हो गए, एक तो कश्मीर के कुंडलवन में चतुर्थ बौद्ध संगति का आयोजन किया जा रहा है और वहीं पर आपको याद रखना है कि कनिष्कपुर नाम के एक नगर की स्थापना भी की जा रही है। अब कनिष्क के समय की विद्वानों की बात कर लेते हैं कि कनिष्क के समय कौन-कौन से स्कॉलर हुआ करते थे। तो देखिए, कनिष्क के समय जो राजवैद्य था उसका नाम था चरक, और चरक के द्वारा चरक संहिता नामक किताब लिखी गई। अश्वघोष जो कि कनिष्क का राजकवि था, उसने एक बहुत महत्वपूर्ण किताब लिखी जिसे कहा जाता है बुद्ध चरित, और बुद्ध चरित को बौद्ध धर्म की रामायण कहा जाता है। साथ ही साथ अश्वघोष के द्वारा सौंदरानंद नाम की एक किताब भी लिखी गई और यह किताब संस्कृत भाषा में उसके द्वारा लिखी गई। ओके, यह किताब संस्कृत भाषा में उसके द्वारा लिखी गई। अगला पॉइंट दोस्तों, वसुमित्र। तो वसुमित्र के द्वारा महाविभाष सूत्र लिखा गया और इनका प्रधान पुरोहित संरक्षित था। तो यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, देखो जिस तरह हमने पढ़ा था कि पुष्यमित्र शुंग के समय उसका राज्य वैद्य पतंजलि था और पतंजलि के द्वारा एक पुस्तक लिखी गई जिसे हम महाभाष्य के रूप में जानते हैं। उसी प्रकार कनिष्क के राजवैद्य का नाम चरक है और चरक के द्वारा जो किताब लिखी गई है उसका नाम है चरक संहिता। दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न, कनिष्क के राजकवि का नाम बताइए। तो कनिष्क के राजकवि का नाम अश्वघोष है और अश्वघोष के द्वारा दोस्तों बुद्ध चरित जिसे बौद्ध धर्म की रामायण कहा जाता है और सौंदरानंद नाम की किताब लिखी गई संस्कृत भाषा में। ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य यहां से निकल करके आते हैं। ठीक, इसके अलावा जिस समय कनिष्क का शासन चल रहा था उसी समय नागार्जुन भी भारत में थे। नागार्जुन को भारत का आइंस्टीन कहा जाता है और इनके द्वारा माध्यमिक सूत्र, शून्यवाद और प्रज्ञा पारमिता की रचना की जाती है। ठीक है, नागार्जुन के द्वारा माध्यमिका सूत्र, शून्यवाद और प्रज्ञा पारमिता की रचना की जाती है। और वात्सायन ने कामसूत्र की रचना इस समय भारत में की थी। वात्सायन के द्वारा कामसूत्र की रचना की जाती है। अन्य तथ्यों में याद रखें कि कुषाण रेशम मार्ग पर नियंत्रण रखने वाले पहले शासक थे। कुषाण शासकों के द्वारा सर्वाधिक सिक्के सर्वाधिक सिक्के जो जारी किए गए वो तांबे के सिक्के हैं और कुषाण वंश के अंतिम शासक का नाम वसुदेव है। ठीक है, और ये कुछ और तथ्य हैं कि कुषाण के काल में ईंट के कुओं का निर्माण होता था। शक और कुषाण शासकों ने भारत में अश्व सेना को बेहतर बनाया। भारत को मध्य एशिया के अल्ताई पहाड़ों से प्रचुर मात्रा में सोना प्राप्त होता था। कुषाण काल में भारत में बाल विवाह प्रथा का प्रचलन हुआ। मौर्य उत्तर काल के राजाओं ने देवता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। कुषाण शासक देवपुत्र कहलाते थे, जो उन्होंने चीन के शासक से सीखा था। और उज्जैन सबसे महत्वपूर्ण नगर था क्योंकि क्षिप्रा नदी से प्रचुर मात्रा में गोमेद और इंद्रगोप पत्थरों की प्राप्ति होती थी। तो भैया ये सारी महत्वपूर्ण बातें हैं जो कुषाण शासकों से जुड़ी हुई हैं, जो कुषाण और कनिष्क से जुड़ी हुई हैं। देखो याद रखें, अलग-अलग प्रश्न बनते हैं। कुछ प्रश्न यहाँ मैं आपको बना करके बता रहा हूं, फिर हमारे अगले टॉपिक की ओर हम बढ़ेंगे। पहला बेसिक प्रश्न यही बनेगा कि कुषाण वंश की स्थापना किसने की? आंसर कर दीजिएगा कुजुल कडफिसेस। दूसरा प्रश्न बनेगा कि कनिष्क का संबंध किस वंश से है? कुषाण वंश से है, कुषाण डायनेस्टी से है। कुषाण के, आ, कुषाण का जो शासन है या फिर कुषाण किस धर्म का अनुयायी था, सॉरी कनिष्क किस धर्म का अनुयायी था, तो Kanishka was the follower of Buddhism. अगला प्रश्न बनेगा कनिष्क का राजकवि कौन था? तो अश्वघोष। अश्वघोष के द्वारा बुद्ध चरित और सौंदरानंद की रचना की गई। बुद्ध चरित बौद्ध धर्म की रामायण कहलाती है। दूसरा प्रश्न, कनिष्क के राजवैद्य का नाम बताइए। चरक। चरक के द्वारा चरक संहिता की रचना की गई।
भारत का आइंस्टाइन किसे कहा जाता है? नागार्जुन। नागार्जुन के द्वारा कौन सी किताब लिखी गई? माध्यमिका सूत्र, जिसमें सापेक्षता का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी और साथ ही साथ शून्यवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया। और याद रखना, नागार्जुन बौद्ध धर्म के अनुयायी थे और वह बौद्ध धर्म की माध्यमिक शाखा से आते थे और बौद्ध धर्म में विज्ञानवाद को उन्होंने आगे बढ़ाया था। अगला प्रश्न ये आएगा कि कुषाण वंश के अंतिम शासक का नाम क्या है? Last ruler of the Kushan dynasty, याद रखिएगा वसुदेव कुषाण वंश के अंतिम शासक का नाम है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, कुछ और प्रश्नों की बात करते हैं जो बन सकते हैं। कुषाण शासकों के द्वारा सबसे ज्यादा किस धातु के सिक्के चलाए गए? Which coin were the, were the maximum by the Kushan ruler? तो याद रखना तांबे के धातु के कॉपर कॉइन चलाए गए। आप कहोगे सर ये तो गोल्ड कॉइन की बात है, नहीं, कंफ्यूज मत होना। देखो, कुषाणों ने सबसे शुद्ध सोने के सिक्के चलाए थे, purest form of gold coin Kushan ने चलाया था, लेकिन बहुत ज्यादा मात्रा में नहीं चलाए। अगर ये पूछा जाए कि कुषाण के समय कौन से सिक्के चल रहे थे, तो याद रखना कॉपर कॉइन उसके समय चल रहे थे। ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो आप याद रखेंगे कनिष्क और कुषाण के बारे में। ठीक, अब दोस्तों हमें अगले टॉपिक की बात करनी है और हमारा अगला टॉपिक है संगम काल। अगला हमारा टॉपिक है संगम पीरियड। अध्याय 20 की अब हम बात करेंगे, चैप्टर 20 को अब हम डिस्कस करेंगे। बताइए यहां तक सारी बातें क्लियर हैं क्या? यहां तक सारी बातें आप समझ पा रहे हैं? ओके ठीक, चलो तो आगे बढ़ते हैं। और अगला जो हमारा टॉपिक दोस्तों अब हम शुरू कर रहे हैं, तो गुप्त काल को पढ़ने से पहले हमें संगम, संगम काल के बारे में बात करनी होगी। देखिए ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक नहीं है, पर दो तीन प्रश्न यहां से बनकर के आते हैं। तो जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, जो भी मेजर फैक्ट हैं, उनको हम यहां पर डिस्कस करेंगे और फिर हम गुप्त काल के बारे में बात करेंगे, गुप्ता एम्पायर को हम डिस्कस कर रहे होंगे। ठीक है, जैसे संगम का अर्थ क्या होता है, पहला प्रश्न यही निकल के आता है कि आखिरकार संगम शब्द का अर्थ क्या होता है। तो देखिए संगम शब्द का मतलब होता है परिषद, जिसे काउंसिल कह सकते हैं, काउंसिल। ओके, तो सर कैसी परिषद है? तो देखिए संगम एक ऐसी परिषद है जिसमें तमिल कवि या तमिल लेखक आकर के बैठते हैं। तो जैसे मान लीजिए अलग-अलग तमिल राइटर हैं, अलग-अलग तमिल पोएट हैं। तो पहली बात तो तमिल शब्द याद रखिएगा कि संगम का मतलब तमिल से है। तो जैसे बहुत सारे पोएट हैं, बहुत सारे राइटर हैं, जब बहुत सारे पोएट और बहुत सारे राइटर एक जगह आकर के बैठते थे, वहां पर अलग-अलग किताबों को लिखते थे, तो उसी बैठक को, उसी जो परिषद, जो काउंसिल वहां पर होती थी, उसी काउंसिल को क्या कहा जाता था? संगम कहा जाता था। और इस परिषद के द्वारा जितने भी साहित्य को लिखा गया, साहित्य को कहा गया संगम साहित्य। और संगम साहित्य से हमें तीन राजाओं की जानकारी मिलती है या तीन अलग-अलग राजवंशों की जानकारी मिलती है, चेर, चोल और पांड्य। तो जो डायनेस्टी, जो हम संगम लिटरेचर की बात करते हैं तो तीन राजवंशों की जानकारी मिलेगी, चेर राजवंश, चेर डायनेस्टी, चोल डायनेस्टी और पांड्य डायनेस्टी। ये पांड्य है, पांड्य डायनेस्टी। ये जो चेर वंश है दोस्तों, चेर, तो ये आपको याद रखना है, ये केरल वाले इलाके में था। जो चोल वंश है आप देख रहे हैं, तो ये तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश वाले इलाके में फैला हुआ था। और जो पांड्य वंश है ये तमिलनाडु वाले इलाके में फैला हुआ था। इसी कारण से जितने भी संगम हुए, कितने संगम हुए? तीन संगमों का आयोजन किया गया, अर्थात तीन बार सभी तमिल कवि और तमिल लेखक आकर के एक जगह पर बैठे और इनका सभी का आयोजन पांड्य राजाओं के द्वारा किया गया। पांड्य राजाओं ने इन सभी चीजों का आयोजन किया था। तो देखिए तीन अलग-अलग, अ, पांड्य होंगे, तीन अलग-अलग। प्रथम जो संगम है वो मदुरा में हुआ, द्वितीय जो संगम है वो कपाटपुरम में हुआ और तीसरा जो संगम है वो मदुरा में हुआ। और तीनों को संरक्षण किसने दिया? तो तीनों को जो संरक्षण दिया वो पांड्य राजाओं के द्वारा दिया गया, पांड्य रूलर्स के द्वारा दिया गया। तो ये बहुत सारी बातें आपको नहीं पढ़नी है क्योंकि मुश्किल टॉपिक है, वैसे भी चीजें याद नहीं रहती हैं। चार या पांच फैक्ट हैं जो मैं आपको बताऊंगा, बस उन तथ्यों को याद कर लीजिएगा और इस टॉपिक को हम खत्म करके गुप्त साम्राज्य वाले टॉपिक पर आएंगे। जैसे पहला प्रश्न बनेगा, संगम का संबंध, संगम क्या है? पहला प्रश्न ये बनेगा कि इतिहास में संगम का अर्थ क्या है, what is the meaning of Sangam in the history. तो वहां आप आंसर कीजिएगा कि तमिल कवियों का जो सम्मेलन होता था, जो अलग-अलग तमिल पोएट होते थे, तमिल राइटर होते थे, उनका एक काउंसिल होता था और उसी काउंसिल को हम क्या बोल रहे हैं, संगम बोल रहे हैं। पहली बात। दूसरा, कितने संगमों का आयोजन किया गया? How many Sangams were organised? तो आंसर कीजिएगा तीन संगमों का आयोजन किया गया। पहला और तीसरा जो संगम है वो मदुरा में आयोजित किया गया और दूसरा जो संगम है वो कपाटपुरम में आयोजित किया गया। अगला प्रश्न, संगम किसके शासनकाल में आयोजित हुए? Sangam were organised at which dynasty? तो आंसर कीजिएगा पांड्य डायनेस्टी। पांड्य राजवंश के शासनकाल में अलग-अलग संगमों का आयोजन किया गया। संगम को, संगम में किन राजाओं के बारे में बात की तो बता देना, संगम में तीन वंशों की जानकारी मिलती है, चेर, चोल, पांड्य। चेर केरल वाले इलाके में है, चोल तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश वाले इलाके में है, जबकि पांड्य जो हैं वह खास तौर पर आपको तमिलनाडु वाले इलाके में देखने के लिए मिलेंगे। एक ग्रंथ का नाम है जो वो पूछता है एग्जाम में, एक ग्रंथ है दोस्तों तोलकापियम। ये याद रख लेना, ये पूछा जाता है कि तोलकापियम की रचना किसके द्वारा की गई। तो तोलकापियम जो है वो तमिल व्याकरण का एक ग्रंथ है और इसकी रचना तोलकापियर के द्वारा की गई। तो तोलकापियर रचनाकार का नाम है और तोलकापियम जो है वह पुस्तक का नाम है। तो दोनों चीजें यहां आपको दोस्तों याद रखना है। आइए आगे बढ़ते हैं। कुछ तथ्य यहां पर हैं, ज्यादा नहीं है, पांच छह तथ्य हैं, बाकी आपको पढ़ना है। तो इन तथ्यों पर जरा हम एक बार गौर कर लेते हैं। जैसे अगस्त ऋषि को दक्षिण भारत में आर्य संस्कृति के प्रसार का श्रेय दिया जाता है। अगस्त ऋषि याद रखें, पहले और दूसरे काउंसिल के अध्यक्ष हैं अगस्त ऋषि। तो अगस्त ऋषि को दक्षिण भारत में आर्य संस्कृति के प्रसार का श्रेय दिया जाता है। तमिल भाषा का प्रथम ग्रंथ अगत्तियम है जो कि अगस्त ऋषि के द्वारा ही लिखा गया था। तो अगस्त ऋषि दक्षिण भारत गए, साउथ इंडिया गए और साउथ इंडिया में जाकर के इन्होंने आर्य संस्कृति का प्रचलन किया और वहां जाकर के इन्होंने तमिल भाषा में पहली किताब लिखी जिसका नाम है अगत्तियम। क्या नाम है? अगत्तियम। उसके बाद तोलाक्किपियम जो कि तोलाक पियर के द्वारा लिखी गई है, बहुत महत्वपूर्ण किताब है। यह तमिल व्याकरण की किताब है। It is a book of Tamil grammar, ठीक है। और तीसरे संगम साहित्य में आठ संग्रह ग्रंथों में संकलित है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि तमिल प्रदेश में सबसे महत्वपूर्ण जो एक प्रकार से कहेंगे वर्ण है वो ब्राह्मण वर्ग है, और ब्राह्मण वर्ग के बाद जो दूसरा महत्वपूर्ण वर्ग है वो वेल्लार वर्ग है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा डिफरेंट है।
जब नॉर्थ इंडिया की बात करते हैं तो यहाँ आपको एक क्लियर वर्ण सिस्टम देखने के लिए मिलता है, स्पष्ट वर्ण व्यवस्था देखने के लिए मिलती है। लेकिन जब हम दक्षिण भारत की बात करते हैं, साउथ इंडिया को जब हम डिस्कस करते हैं, तो वहां पर सबसे महत्वपूर्ण ब्राह्मण वर्ग है, <clears throat> ठीक है, और दूसरे नंबर पर जो वर्ग है दोस्तों वो वेल्लार वर्ग है। वेल्लार, वेल्लार किसानों को कहा जाता था। तो कई बार ये प्रश्न भी बन जाता है कि दक्षिण भारत में किसान वर्ग को कहा जाता है, तो वेल्लार कहा जाता था, ठीक है। इनका मुख्य पेशा कृषि हुआ करता था। ओके, दो तीन फैक्ट और हैं, देखते हैं। संगम साहित्य में व्यापारी को वेनिगर कहा गया है, तो याद रखना जो कृषक है, किसान है, उसको वेल्लार कहा गया है, और जो व्यापारी है, जो व्यापारी है उसे वेनिगर कहा गया है, ठीक है। ओके, ये कुछ तथ्य आपको याद रखना। फिर आगे बढ़े, कुछ और वर्ग हैं जैसे पुलेयन, ये दस्तकारों का वर्ग है, एनियर शिकारियों की एक जाति है, मलवर ये लूटपाट करने वाली जाति है। पर ये इतना भी नहीं याद रखना है, सिर्फ वेनिगर याद रख लो, वेल्लार याद रख लो, ब्राह्मण सबसे महत्वपूर्ण थे ये याद रख लो, चावल मुख्य खाद्यान्न है तो ये समाज के निर्माण में खेती का कार्य कर रही थी। तो ये कुछ तथ्य हैं जो आप एक बार वहां से पढ़ सकते हैं, सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। संगम काल में ही मिस्र के एक नाविक हैपोलस ने मानसूनी हवाओं के सहारे बड़े जहाजों को समुद्र पार करने की विधि का पता किया। तमिल प्रदेश के महत्वपूर्ण देवता मुरुगन है और उन्हें बाद में सुब्रमण्यम के नाम से जाना गया। तो संगम काल के बारे में जो महत्वपूर्ण प्रश्न थे वो मैंने आपको बता दिए। चूंकि मुश्किल टॉपिक है, बहुत प्रश्न आते भी नहीं हैं, तो मेजर मेजर फैक्ट्स हमें कवर करना है और आगे बढ़ जाना है। चलिए दोस्तों अगले अध्याय की बात करते हैं और हमारा अगला अध्याय है गुप्त साम्राज्य। अगला हमारा चैप्टर है गुप्त एम्पायर। बताइए यहां तक सारी बातें क्लियर हैं साम्राज्य के बारे में? अब हम डिस्कस करेंगे गुप्ता एम्पायर के बारे में। ये आखिरी बड़ा टॉपिक है दोस्तों, this is the last last और द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि ancient history में हमें डिस्कस करना है। कल प्राचीन भारतीय इतिहास की आखिरी क्लास होगी। गुप्त साम्राज्य को हम आज डिस्कस करेंगे और कल हम प्राचीन भारतीय इतिहास को पूरा का पूरा खत्म कर देंगे। तो आइए शुरू करते हैं गुप्त एम्पायर के बारे में पढ़ना। तो देखिए, आप सभी जानते हैं कि गुप्त साम्राज्य को भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल कहा जाता है। इसे प्राचीन भारतीय इतिहास का गोल्डन एज या गोल्डन पीरियड कहा जाता है। ये तो हम सभी लोग जानते हैं, ठीक है, कि गुप्त साम्राज्य को प्राचीन भारतीय इतिहास का गोल्डन एज कहा जाता है या स्वर्ण युग कहा जाता है। गुप्त साम्राज्य के प्रमुख शासकों में पहला नाम आता है श्रीगुप्त का, जो कि गुप्त वंश के संस्थापक हैं, जो कि गुप्ता डायनेस्टी के फाउंडर हैं। श्रीगुप्त के बाद नाम आता है घटोत्कच का, लेकिन श्रीगुप्त और घटोत्कच ये दोनों ही सामंत के रूप में कार्य करते थे, तो इनको स्वतंत्र शासक नहीं कहा जाता, इनको इंडिपेंडेंट रूलर नहीं कहा जाता। गुप्त वंश के पहले स्वतंत्र शासक का नाम है चंद्रगुप्त प्रथम, तो इसे कहा जाता है कि यह गुप्त वंश के वास्तविक संस्थापक हैं। He is the real founder और actual founder of the Gupta dynasty. पर अगर exam में प्रश्न आता है कि गुप्त साम्राज्य की स्थापना किसने की, who established the Gupta empire, तो आंसर कीजिएगा श्रीगुप्त। अगर ये प्रश्न आता है कि गुप्त साम्राज्य के वास्तविक संस्थापक का नाम क्या है, real founder of Gupta empire, तो आंसर कीजिएगा चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त वन। और इसके बाद समुद्रगुप्त का नाम आएगा, जिसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है, नेपोलियन ऑफ इंडिया कहा जाता है। चंद्रगुप्त द्वितीय, कुमारगुप्त जिसने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई, स्कंदगुप्त, और आखिरी शासक का नाम होगा विष्णुगुप्त। तो देखो दो, दो तीन प्रश्न तो यहीं से बन गए, दो तीन प्रश्न तो यहीं से बन गए दोस्तों। ओके, पहला प्रश्न संस्थापक श्रीगुप्त, वास्तविक संस्थापक चंद्रगुप्त प्रथम और अंतिम शासक विष्णुगुप्त, ये हो जाएंगे भैया प्रमुख नाम। चलिए तो सबसे पहले एक छोटा सा परिचय ले लेते हैं कि आखिरकार गुप्त शासक कैसे आए और कैसे ये भारत में आगे बढ़े। तो पहली चीज याद रखें कि गुप्त शासक कुषाणों के सामंत हुआ करते थे और इन्हें वैश्य वर्ण का माना जाता है। तो जो गुप्त शासक हैं वो कुषाण शासकों के यहाँ सामंत का काम किया करते थे। और जैसा कि मैंने हमेशा आपको बताया है कि छोटे-छोटे जो सामंत होते हैं यही आगे जाकर के बड़े वंश की स्थापना करते हैं। बस इसमें एक प्रमुख या महत्वपूर्ण शासक आना चाहिए, जैसे नंदवंश या मगध, मगध आगे जाकर के मौर्य साम्राज्य बन गया। ऐसे जाकर के बड़े-बड़े साम्राज्यों की स्थापना होती है। तो जब कुषाण रूल कर रहे थे तो गुप्त शासक उनके यहाँ सामंत, सामंत का मतलब होता है एक प्रकार का जमींदार जिनके पास बहुत सारी जमीन हुआ करती थी और उसको वो देखभाल करते थे, सेना वगैरह दिया करते थे, तो इसको सामंत कहा जा रहा है। यह वैश्य वर्ण से संबंधित थे। गुप्त वंश की स्थापना श्रीगुप्त के द्वारा की गई थी, जिन्हें महाराजा की उपाधि दी गई है और ताम्रपत्र अभिलेख में इन्हें आदिराज कहा गया है। देखिए, जब हम कहते हैं कि श्रीगुप्त जो हैं वह गुप्त वंश के संस्थापक हैं, तो इसकी जो जानकारी है वह ताम्रपत्र अभिलेख से मिलती है। जो ताम्रपत्र एडिक्ट है उसमें श्रीगुप्त को गुप्त साम्राज्य का आदिराज कहा गया। आदिराज मतलब पहला राजा कहा गया है। तब इतिहासकारों ने यह माना कि भैया श्रीगुप्त के द्वारा ही गुप्त साम्राज्य की स्थापना की गई होगी, लेकिन वास्तविक जो इसकी स्थापना है वो चंद्रगुप्त प्रथम के द्वारा की गई। रियल फाउंडर चंद्रगुप्त फर्स्ट को कहा गया। तो अब हम बात करेंगे दोस्तों चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में। चंद्रगुप्त वन को अब हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे होंगे। तो पहला पॉइंट, गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक और प्रथम स्वतंत्र शासक, ये क्लियर हो गया होगा आपको। First independent ruler of the Gupta dynasty, इसमें कोई डाउट दोस्तों आपको नहीं होगा। दूसरी बात, इसने क्या किया था कि लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से इन्होंने विवाह किया था। एक लिच्छवी राजकुमारी थी कुमार देवी, उनसे चंद्रगुप्त प्रथम ने विवाह किया था और महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी। कौन सी उपाधि? महाराजाधिराज की उपाधि इन्होंने धारण की थी। गुप्त शासकों ने बहुत सारी उपाधियां धारण की हैं, उसी में एक उपाधि है महाराजाधिराज चंद्रगुप्त प्रथम। और जब तीन सौ उन्नीस, थ्री हंड्रेड नाइनटीन एडी में ये राजा बने, तो राजा बनने की खुशी में इन्होंने गुप्त संवत का प्रचलन शुरू कराया, गुप्त संवत का प्रचलन शुरू करवाया। तो देखिए फिर से एक प्रश्न ऐड हो गया। विक्रम संवत की शुरुआत उज्जैन के राजा विक्रमादित्य ने करवाई, शक संवत की शुरुआत कुषाण शासक कनिष्क ने करवाई, लेकिन गुप्त संवत का प्रारंभ गुप्त शासक चंद्रगुप्त प्रथम के द्वारा करवाई गई, जब 319 एडी में ये क्या बने, राजा बने। तो ये पॉइंट दोस्तों आपको याद रखना है। चांदी के सिक्कों का प्रचलन भी इन्होंने करवाया, जो सिल्वर कॉइन है वो चलवाना शुरू किए। चांदी के सिक्कों का प्रचलन भी इसी समय इसका आयोजन करवाया गया, या प्रचलन करवाया गया। आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करते हैं समुद्रगुप्त के बारे में। समुद्रगुप्त, तो समुद्रगुप्त के बारे में पहला पॉइंट ये है कि 335 ईस्वी अर्थात एडी में ये शासक बने। दो तीन उपाधियां हैं, पराक्रमांक की उपाधि है, कविराज की उपाधि है, क्योंकि इन्हें संगीत का बहुत ज्यादा शौक था और सिक्कों पर इनकी वीणा बजाती हुई फोटो भी दिखी है, तो संगीत का शौक होने के कारण इन्होंने कविराज की उपाधि भी धारण की थी। यह अश्वमेघ यज्ञ के अश्वमेघ यज्ञ इन्होंने करवाए थे, तो अश्वमेघ कर्ता कहा गया और परम भागवत की उपाधि इनको मिली हुई है। तो ये धारण करते थे, जो राजा है वो अलग-अलग उपाधियां धारण करते थे। जैसे चंद्रगुप्त प्रथम में महाराजाधिराज की उपाधि धारण कर ली, कनिष्क अपने आप को देवपुत्र बोलता था। उसी प्रकार समुद्रगुप्त जो है भैया, वह अपने आप को पराक्रमांक, अश्वमेघ कर्ता, परम भागवत और कविराज बोला करते थे। देखिए, जब नेपोलियन का इतिहास लिखा गया तो नेपोलियन का इतिहास एक व्यक्ति लिख रहा था जिसका नाम है विंसेंट स्मिथ। और विंसेंट स्मिथ ने जब रिसर्च कर रहा था तो उसने देखा कि भैया नेपोलियन के द्वारा 20 से भी सॉरी समुद्रगुप्त के द्वारा 20 से भी ज्यादा राज्यों को हराया गया। तो उसने क्या किया, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन बोला। तो अब समझ में आ रहा है कि नेपोलियन क्यों बोला। तो भारत का नेपोलियन इसलिए बोला कि भैया जिस तरह नेपोलियन ने जिस तरह नेपोलियन ने बहुत सारे राज्यों को जीता, तो उसी प्रकार से भारत का नेपोलियन किसे बोल दिया जा रहा है, समुद्रगुप्त को बोल दिया। और ये विसेंट स्मिथ ने ये बात कही, ठीक है, विसेंट स्मिथ के पूछ लेते हैं। इनके दरबारी कवि हरिसेन थे और हरिसेन के द्वारा प्रयाग प्रशस्ति की रचना की गई। तो प्रयाग प्रशस्ति जिसका संबंध समुद्रगुप्त से है, ये हमने पहले भी पढ़ा है। तो प्रयाग प्रशस्ति की रचना समुद्रगुप्त के दरबारी कवि हरिसेन के द्वारा की गई थी। अब यहां पर कुछ बातें याद रखना, कुछ बातें याद रखना कि कनिष्क के राजकवि का नाम क्या था। तो कनिष्क के राजकवि का नाम अश्वघोष था, जिसके द्वारा बुद्ध चरित, जिसे बौद्ध धर्म की रामायण कहा जा रहा है, और दूसरी कौन सी किताब है, सौंदरानंद, जो संस्कृत भाषा में लिखी गई, उसकी रचना की जाएगी। लेकिन समुद्रगुप्त के राजकवि का नाम हरिसेन है और इसके द्वारा प्रयाग प्रशस्ति की रचना की जाएगी, जिसका संबंध भी समुद्रगुप्त से है दोस्तों। अगला, सिक्कों पर वीणा बजाती हुई इसकी कुछ प्रतिमाएं मिलेंगी।
वीणा बजाती हुई कुछ प्रतिमाएं भी देखने के लिए मिलेंगी। और प्रयाग प्रशस्ति संस्कृत भाषा में लिखी गई है, ब्राह्मी लिपि में, और चंपू शैली, चंपू शैली में गद्य और पद्य, प्रोज और उसका दोनों का इस्तेमाल किया जाता है, गद्य और पद्य का इस्तेमाल किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, कुछ और बातें। समुद्रगुप्त का एक एरण अभिलेख भी है, एरण इंक्रिप्शन ऑफ समुद्रगुप्त है, जिसमें उसकी पत्नी दत्त देवी के बारे में बात की गई है। और एरण समुद्रगुप्त का एक भोग नगर था, मतलब उसको बहुत पसंद था। एरण वाला जो इलाका है वो समुद्रगुप्त को बहुत ज्यादा पसंद था। याद रखना, एरण जो है वो मध्य प्रदेश के सागर में आता है। एरण अभिलेख का संबंध भी समुद्रगुप्त से है, जहां उसकी पत्नी दत्त देवी के बारे में चर्चा की गई है। ठीक, तो समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन विसेंट स्मिथ ने कहा। बहुत ही प्रतापी राजा था। वीणा बजाते हुए सिक्कों पर इसकी आकृति का अंकन किया गया है। कविराज, परम भागवत, परम भागवत की उपाधि धारण करने वाला ये पहला गुप्त शासक होगा। ये सारी उपाधियां मिली हैं। प्रयाग प्रशस्ति इसके राजकवि हरिसेन के द्वारा बनवाई गई। अब अगला नाम आता है दोस्तों चंद्रगुप्त द्वितीय का, चंद्रगुप्त टू का। तो चंद्रगुप्त द्वितीय अगला नाम है जो अब हम डिस्कस यहां पर करेंगे। ठीक है, तो चंद्रगुप्त द्वितीय 380 ईस्वी में शासक बनता है और इसके काल को गुप्त काल का स्वर्ण काल कहा जाएगा। क्यों कहा जाएगा? क्योंकि इसके काल में साहित्य में बहुत ज़्यादा वृद्धि होती है, लिटरेचर में बहुत ज़्यादा वृद्धि होती है। बहुत महान महान लेखक चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में देखने के लिए मिलेंगे। तो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल को गुप्त काल का स्वर्ण काल कहा जा रहा है। इसकी बहुत सारी उपाधियां थी। पहली उपाधि थी विक्रमादित्य, जो कि शक शासकों को पराजित करने के बाद इसने धारण की थी। और जब इसने उज्जैन के शक शासकों को हराया था तब इसने मालवा वाले इलाके में, आपको याद रखना है, चांदी के सिक्के भी बंटवाए थे। फिर एक थी उज्जैन पूर्वाधीश्वर, चंद्र, परम भागवत, शकादि, ये सारी इसकी उपाधियां थी। दो राजधानियां थी, पहली राजधानी पाटलिपुत्र थी और दूसरी राजधानी उज्जैन थी। और उज्जैन में नौ रत्न थे दोस्तों, जो चंद्रगुप्त के नौ रत्न हैं या चंद्रगुप्त द्वितीय के नौ रत्न उज्जैन वाले इलाके में बैठा करते थे। आगे बढ़ें, आ, अपनी स्थिति को बेहतर बनाने के लिए नागवंश की राजकुमारी कुबेर नाग से इसने विवाह किया। कुबेर नाम से उसको एक पुत्री की प्राप्ति हुई जिसका नाम है प्रभावती गुप्त। प्रभावती गुप्त का विवाह वाकाटक शासक रुद्रसेन द्वितीय से किया। और जब रुद्रसेन द्वितीय की मृत्यु हो जाती है तो प्रभावती गुप्त ने ही वाकाटक साम्राज्य पर शासन किया था। ये पूरी कहानी मैं आपको बता चुका हूं। मैंने ये भी बताया था कि क्यों चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपनी बेटी प्रभावती गुप्त का विवाह रुद्रसेन द्वितीय से किया। इसका एक ही कारण था कि जो वाकाटक राज्य है वो शक और गुप्त शासक राज्यों के बीच में एक बफर स्टेट का काम करता था। यही कारण था कि ये काम किया गया। इनके दरबार में चीनी यात्री फाहियान, चीनी यात्री फाहियान चंद्रगुप्त द्वितीय के समय भारत आया था। महत्वपूर्ण प्रश्न, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न कि चीनी यात्री फाहियान किसके समय भारत आया? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के समय भारत आया, और ये हमने पहले भी पढ़ा हुआ है। और इनके दरबार में नौ विद्वान थे जिनको नवरत्न कहा जाता था, और ये जो नवरत्न हैं ये उज्जैन वाले इलाके में बैठा करते थे। तो देखिए महत्वपूर्ण प्रश्न बन रहे हैं। चंद्रगुप्त द्वितीय exam के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रभावती से शादी, प्रभावती इनकी बेटी है जिनकी शादी वाकाटक नरेश से की जा रही है, नाम है रुद्रसेन द्वितीय। चीनी यात्री फाहियान इनके दरबार में आ रहा है। नौ अलग-अलग विद्वान हैं और नौ अलग-अलग विद्वान भी चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में हैं। नौ विद्वानों को नवरत्न कहा जा रहा है और इसी के काल को गुप्त काल का स्वर्णकाल भी कहा जा रहा है, golden age of Gupta period कहा जा रहा है। आगे देखें तो राजकवि का नाम शाब है और एक सचिव यहाँ पर थे वीरसेन नाम के, इनके एक सचिव थे। और शक विजय के बाद मालवा में चांदी के सिक्कों का प्रचलन करवाया। तो ये भी हमने देख लिया था कि जब उज्जैन के शक शासकों को जीत लिया गया तब इसके उपलक्ष्य में पूरे के पूरे मालवा में चांदी के सिक्कों को चलवाया गया और साथ ही साथ विक्रमादित्य की उपाधि भी धारण की गई। कुछ नहीं नोट हैं फाहियान के बारे में, हम पढ़ चुके हैं, फिर से पढ़ लीजिए कि चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में चीनी यात्री आया था, फो यू की नाम की एक किताब लिखी थी, स्थल मार्ग से भारत आया था जबकि जल मार्ग से यह भारत लौटा था। इसने कहा था कि जो मध्य देश है वो ब्राह्मणों का देश है और चंडालों का पहली बार जो वर्णन किया गया, चंडालों का पहली बार वर्णन फाहियान ने किया। फाहियान अपनी किताब में लिखता है कि वैसे तो वर्ण व्यवस्था इतनी ज्यादा बुरी नहीं है, लेकिन सिर्फ एक समुदाय है चांडाल। जब भी चांडाल किसी भी शहर में आते हैं तो लोग अपने दरवाजों को बंद कर लेते हैं और उनकी परछाइयों से भी दूर भागते हैं। लोगों का मानना है कि जब चांडाल सड़क पर आते हैं तो सड़क भी अपवित्र हो जाती है। तो यहाँ पर अनटचेबिलिटी की बात की जा रही है, छुआछूत के बारे में हल्की जानकारी फाहियान के द्वारा यहाँ पर दी जा रही है। और दूसरी बात, फाहियान ने यह भी कहा कि पाटलिपुत्र में कौड़ी जो होती है, कौड़ी, कौड़ियों का उपयोग किया जाता था मुद्रा के रूप में, करेंसी के रूप में। तो करेंसी के रूप में कौड़ियों का उपयोग किया जा रहा है, यह बात भी फाहियान के द्वारा कही गई।
अगली थोड़ा सा नवरत्नों के बारे में बात कर लेते हैं। तो चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में नौ प्रमुख विद्वान हुआ करते थे, जिनमें कालिदास, धन्वंतरी, वराहमिहिर, अमरसह, छड़कक, शंकु, वेताल भट्ट, घटकपर और वरुचि का नाम आता है। ठीक है, तो इसमें से सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है ये तीन आपको याद रखना है, ये तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कालिदास सबसे प्रमुख नवरत्न थे, याद रखेंगे। धन्वंतरी चिकित्सक थे और वराहमिहिर खगोल शास्त्री और ज्योतिष के जानकार थे। ये तीन सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हैं जिनका नाम पूछा जाता है। और एक प्रश्न, एक प्रश्न यहां से यह भी बनता है कि जो कालिदास हैं उनका संबंध किसके शासनकाल से था? तो कालिदास का संबंध चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल से था। चंद्रगुप्त द्वितीय के समय ये नवरत्न थे दोस्तों, और ये सारे के सारे लोग उज्जैन में बैठा करते थे। दो तीन बातें और याद रखेंगे कि विशाख दत्त के द्वारा देवकी चंद्रगुप्तम के अनुसार समुद्रगुप्त के बाद एक रामगुप्त नाम का शासक भी बना था। यहां पर पता है ये नोट मैंने क्यों लिखवाया, एक तो कुछ लोग ये कहते हैं कि समुद्रगुप्त के बाद रामगुप्त शासक बना, फिर वो एक पूरी कहानी है कि उस चंद्रगुप्त के द्वारा मार दिया गया, वो एक स्टोरी है, सही है या नहीं है नहीं पता। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनेगा कि विशाख दत्त एक तो मुद्रा राक्षस के रचयिता है, मुद्रा राक्षस के अलावा एक देवी चंद्रगुप्तम नाम की किताब भी इन्होंने लिखी है। किसकी रचना की है? देवी चंद्रगुप्तम नाम की एक महत्वपूर्ण किताब की रचना भी विशाख दत्त के द्वारा की गई है। ये नोट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले पार्ट को हम शुरू करते हैं और अब हम बात करते हैं कुमार गुप्त प्रथम के बारे में। <clears throat> Kumar गुप्त प्रथम को डिस्कस करते हैं। ओके, <clears throat> Kumar गुप्त, तो कुमार गुप्त के बारे में कुछ बातें यहां पर याद रखें कि कुमार गुप्त को महेंद्रादित्य भी कहा जाता है और इसे शकादित्य भी कहा जाता है। अलग-अलग उपाधियां हैं, तो बहुत सारी उपाधियां हैं, जैसे कि चंद्रगुप्त प्रथम महाराजा धीराज कहला रहे हैं, समुद्रगुप्त जो हैं वो पराविक्रमांक कहला रहे हैं, उनको परम भागवत कहा जा रहा है, कविराज कहा जा रहा है। फिर चंद्रगुप्त द्वितीय अपने आप को विक्रमादित्य कह रहे हैं, जब उन्होंने शक शासकों को जीत लिया, चंद्र की उपाधि भी उन्हें दी गई है। तो उसी प्रकार से जो कुमार गुप्त हैं इन्हें शकादित्य या महेंद्रादित्य कहा जा रहा है। ये उपाधियां हैं जो अपने आप ले लेते थे। और अभिलेख, गुप्त शासक के अभिलेख, अगर नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कहलाई। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि गुप्त शासक कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा बिहार में नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की जाएगी, जो कि भारत में बौद्ध शिक्षा का, बुद्धिस्ट एजुकेशन का एक बहुत बड़ा केंद्र बनेगा। देश विदेश से अलग-अलग लोग नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ने के लिए आएंगे। ठीक है, फिर स्कंदगुप्त के बारे में कुछ बातें जान लेते हैं। कुमारगुप्त हो गया, अब स्कंदगुप्त की बात करते हैं। तो स्कंदगुप्त को क्रमादित्य कहा जा रहा है। अब ये सब याद नहीं रखना, ठीक है, एक आध दो प्रश्न आएंगे तो देख लेंगे अपन। शक्रोपम कहा जा रहा है, क्रमादित्य और शक्रोपम। ठीक है, इसने सुदर्शन झील का पुनरुद्धार कराया। तो सुदर्शन झील के साथ बहुत सारे लोगों का नाम जुड़ गया। किस किस का नाम जुड़ा? चंद्रगुप्त मौर्य स्थापना करवाई थी, अशोक, अशोक का नाम, अशोक के बाद रुद्र दामन, ठीक है, रुद्र दामन के बाद स्कंदगुप्त का नाम भी यहां पर जुड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। तो चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक, रुद्रदामन और स्कंदगुप्त, तो और इन सब की जानकारी कहां से मिल रही है? ये पूरी जानकारी हमें रुद्रदामन के जूनागढ़ या गिरनार अभिलेख से मिल रही है, जो कि संस्कृत भाषा का सबसे बड़ा अभिलेख है। ठीक है, और पर्णदत्त को सौराष्ट्र का गवर्नर बनाया और इसके समय हूण आक्रमण होना शुरू हो जाएंगे और मिलावट वाले सिक्के जो हैं स्कंदगुप्त के समय जारी कर दिए जाएंगे। सर आप कहोगे कि ये मिलावट वाले सिक्कों की बात आप क्यों बता रहे हो? ये बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि जब किसी भी राज्य में सिक्कों की गुणवत्ता खराब होती है, क्वालिटी ऑफ कॉइन खराब होता है, तो इसका मतलब वहां की जो अर्थव्यवस्था है, वहां की जो इकोनॉमी है वो डिक्लाइन कर रही है, धीरे-धीरे वो नीचे की ओर जा रही है और यह किसी भी साम्राज्य के पतन का कारण होता है, किसी भी एम्पायर के आप कह सकते हैं डिक्लाइन का एक बहुत बड़ा रीजन होता है। तो ये कुछ पॉइंट है यहाँ आपको याद रखना है। कुमारगुप्त, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना, स्कंदगुप्त, सुदर्शन झील का निर्माण और इसके समय हूण आक्रमण होना शुरू हो जाएंगे। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं भानुगुप्त के बारे में। भानुगुप्त, भानुगुप्त के बारे में आपको पता होगा इंपॉर्टेंट क्या है। भानुगुप्त के बारे में इंपॉर्टेंट ये है कि भानुगुप्त का एक एरण अभिलेख मिलता है। तो एरण से समुद्रगुप्त का भी अभिलेख मिल रहा है और एरण से भानुगुप्त का अभिलेख भी मिल रहा है, जो कि 510 एडी के आसपास है। और भानुगुप्त के एरण अभिलेख से पहली बार सती प्रथा की जानकारी मिलती है। लिखा गया है कि भानुगुप्त का एक सेनापति था जिसका नाम था गोपराज, और गोपराज जो है जब हूण आक्रमण भारत पर हुआ तो हूण आक्रमण के समय गोपराज मारा गया और जैसे ही गोपराज मरे तो उनकी पत्नी जो क्या है दोस्तों सती हो गई। तो सती प्रथा का जो पहला साक्ष्य है वो भानुगुप्त के एरण अभिलेख से मिलता है, जो 510 एडी के आसपास लिखा गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर। और अंतिम शासक का नाम क्या है दोस्तों? अंतिम शासक का नाम है विष्णुगुप्त। बताइए यहां तक क्या आपको बातें समझ में आई? ये हमने गुप्त काल के सभी राजाओं के बारे में बात कर ली, सारे इंपॉर्टेंट रूलर्स को हमने डिस्कस कर लिया। बताइए कि यहां तक क्लियर है? चलिए तो आगे बढ़ते हैं, <clears throat> आगे बढ़ते हैं, अगले पॉइंट को डिस्कस करते हैं। ठीक, चलो <clears throat> यार एक, एक छोटी सी बात बोलूं मतलब आप लोगों से, मतलब देखो आ, इन चीज़ों को ना बहुत ध्यान से पढ़ना। अभी ये जो समय आपको मिल रहा है, लगभग निन्यानवे दिन का समय हमारे पास बचा हुआ है, 99 डेज का टाइम बचा हुआ है। देखो पिछली बार जब प्रीलिम्स आया था तो उतना ज़्यादा समय हमें नहीं मिला था। अब हमारे पास समय है, समय है तो हमारे पास स्ट्रैटेजी भी है, ध्यान से भी, ध्यान भी देना चीज़ों पर। होता क्या है कि जब नोटिफिकेशन आता है तो अभी 10 दिन 15 दिन आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी, आपका पेस बहुत अच्छा रहेगा। फिर धीरे धीरे आप डिक्लाइन करोगे कि हमारे पास अभी और दिन बचे हुए हैं, अलग अलग बहाने आएंगे, अलग अलग कन्फ्यूज़न आएंगे, कुछ लोग कुछ किताबों को पढ़ेंगे फिर उसको छोड़ देंगे। यार फिर से बता रहा हूँ कि देखो इम्पॉर्टेंट ये है कि आप अभी से जो निन्यानवे दिन का समय है, कोशिश ये करें कि अपने मन पर जितना नियंत्रण आप कर सकते हैं, बोलते हैं ना इंद्रियों पर नियंत्रण करना सीख जाइए। कम भटकना है आपको, बार बार परेशान नहीं होना है। जब अगर आप मेरे साथ इतिहास पढ़ रहे हैं तो अब इतिहास की टेंशन लेना आपको छोड़ देना चाहिए। अगर किसी, मतलब मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, किसी भी टीचर से आप इतिहास पढ़ रहे हैं, किसी किताब से आप इतिहास पढ़ रहे हैं, या फिर कहीं से भी आप हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, दूसरे टॉपिक पढ़ रहे हैं, तो फिर आपको परेशान नहीं होना है कि आप मेरा लेक्चर भी देखो, किसी और का लेक्चर भी देखो, नहीं, ये नहीं करना। देखो मैं फिर से कह रहा हूँ, ये वो समय नहीं है जब आप एक विषय की चार किताबें पढ़ें, ये वो समय है जब एक विषय को चार या पांच बार पढ़ें। मैं हमेशा से एक स्टेटस बोलते आया हूँ, ब्रूसली ने एक बहुत अच्छी बात कही थी जो हमेशा मैंने रिपीट की है आप लोगों के सामने। ब्रूसली का कहना था कि मुझे उस इंसान से डर नहीं लगता जिसे एक हज़ार प्रकार की अलग-अलग किक आती है। मुझे उस इंसान से डर लगता है जिसने एक किक की प्रैक्टिस एक हज़ार या दस हज़ार बार कर ली है। और फिर वही याद रखना, मूवी है चांदनी चौक टू चाइना, उसमें आखिरी वाला मूवमेंट याद है ना, जब अक्षय कुमार जीतता है तो वो उसी मूव से जीतता है जो बचपन से करते हुए आ रहा है, कि वो जाने अनजाने में करते आ रहा था, वो आटा आपको ऐसे से मारता था और उसी चीज़ का, उसी किक का उपयोग करके वो फाइट सीखता है। तो अभी जो आपकी कहानी है ये वो समय नहीं है जब आप जाकर के नई नई तरकीबों को सीखेंगे, मार्केट में जाएंगे, बहुत सारी किताबें उठाएंगे। नहीं, ये वो समय है मेरे दोस्त जब आपके पास जो मटेरियल है उस मटेरियल पे वर्क कीजिए, ठीक है। ये समय नई तलवारें खरीदना का नहीं है, ये समय है जो तलवार आपके पास है उसकी धार को पैना बनाइए, नई तलवार लेकर मत आइए, ठीक है। रिवीजन इज मस्ट. मैं जब कह रहा हूँ मैं 15 डेज में हिस्ट्री करा दूंगा, हिस्ट्री खत्म हो गई, अब आपको हिस्ट्री के लिए परेशान नहीं होना है। प्रश्न आएगा आएगा, नहीं आएगा नहीं आएगा। मैंने ये तो नहीं कहा ना, कभी भी कोई नहीं कह सकता कि जो मैं पढ़ा रहा हूं वहां से प्रश्न आएगा, मैं नहीं कह रहा। आप मुझे बता दो, क्या आप अपने आप से कह सकते हो कि जो किताब आप पढ़ रहे हो उसी से प्रश्न आएगा? आप भी ये बात नहीं कह सकते। तो ये सारी बातें आपके या मेरे हाथ में नहीं है कि क्या आएगा क्या नहीं आएगा। आप और मैं आयोग में तो है नहीं है, या फिर ऐसा भी नहीं है भैया कि आप और हम उनके जमाई राजा लग रहे हैं कि वो हमको प्रश्न बताएंगे। हमारे हाथ में सिर्फ और सिर्फ मेहनत करना है। मेहनत करो, रिजल्ट और exam के सिलेक्शन के बारे में ज़्यादा मत सोचो, ठीक है। बहुत अच्छे से रिवीजन करना है आपको, सिर्फ रिवीजन पे ध्यान देना है। एमसीक्यू लगाइए, पढ़िए, आगे बढ़िए, बार बार रिवाइज कीजिए। और कोशिश ये करना मेरे दोस्त कि जो निन्यानवे दिन का समय आपके पास बचा है, 99 डेज का जो टाइम आपके पास बचा है, इसमें कम से कम दिन आपके खराब हों। ये बात मैं बार बार बोलूंगा। देखो, खराब तो होंगे दिन, ये तो तय है, किसी के 5 दिन खराब होंगे, किसी के 10 दिन खराब होंगे, पर कोशिश ये करना कि 10 या 15 दिन से ज़्यादा आप खराब ना करो, ताकि ले दे के एटलीस्ट 75 दिन तो आप पढ़ाई कर लो। और मैं तो ये भी कहूँगा कि इसको जितना कम कर सकते हो करो। इसको अगर आप 90 कर सकते हो तो मज़ा आ जाएगा। अगर 90 दिन आपने पढ़ाई कर ली और 9 दिन बस आपने खराब किए, आप सोचो आप कितना आगे बढ़ चुके हो। तो कोशिश इस प्रकार से करना, पढ़ाई में ब्रेक लो, दोस्त से बात करो, ठीक है, अगर गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है उनसे ही बात करो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, पर उसको भी समझा देना कि भैया टेंशन मत देना यार दिमाग में, ठीक है, वैसे दिमाग में भी भसड़ मची हुई है exam की, तो अच्छी बात करता है तो करो, बुरी बात कर रही नहीं मत करो, फिर ऐसे ब्रेकअप कर लो भी 3 महीने के लिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अच्छे लोगों से बात करो, बस दिमाग अच्छा रखो और ज़्यादा ज़्यादा अपने आप को ना सब विचार महान मत कहलाओ हर जगह, अरे मैं पीएससी की तैयारी करूँ, पीएससी पीएससी की तैयारी, ऐसे में क्या है आपको लोग खा जाएंगे।
आराम से पढ़ाई करो और आगे बढ़ो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, बढ़िया तरीके से पढ़ो। और अब हम डिस्कस करते हैं गुप्त काल की राजनीतिक व्यवस्था के बारे में, गुप्त काल के पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में अब हम बात करते हैं। ओके, और मैंने बताया ना लास्ट क्लास में कि अभी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड से बात करना भी तो सर रात में बात कर लिया, सर रात में एक दो घंटे बात कर लिया, बढ़िया रहेगा, ठीक है सर। बिल्कुल जब टाइम बिल्कुल ही ख़राब हो रहा तब बात कर लिया, ऐसा नहीं कि बिल्कुल लगे हुए हैं अभी। कुछ लोग अभी भी को चैट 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 कर रहे हैं बाजू में, यूट्यूब ऐसा बाजू में रख के दो दो फोन रखे होंगे, ऐसा मत करो यार। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं और अब डिस्कस करते हैं गुप्त काल के राजनीतिक व्यवस्था के बारे में, political system of the Gupta period. देखो यहाँ पर क्या दिया, इसका सेल खत्म हो गया। तो देखिए गुप्त काल में इस प्रकार से प्रशासन का विभाजन किया गया था। इस प्रकार से प्रशासन का सबसे ऊपर देश था, देश देश के नीचे राज्य हुआ करते थे, राज्यों को भुक्ति कहा जाता था और भुक्ति का प्रशासन उपरिक के द्वारा चलाया जाता था। जो प्रांत हैं वो अलग-अलग जिलों में बटे हुए थे, जिले को विषय कहा जाता था और इसका प्रधान विषयपति होता था। जो विषय है वह पेठ, पेठ मतलब एक प्रकार का ब्लॉक मान लीजिए, एक प्रकार का विकास खंड मान लीजिए, और जो पेठ है वह भी अलग-अलग ग्रामों में बटा हुआ था। तो सबसे बड़ी इकाई देश है, ठीक है, और सबसे छोटी इकाई दोस्तों ग्राम देखने के लिए मिलेगी। ये दो बातें आपको याद रखना है, यहां से प्रश्न नहीं बनते हैं, बस ये याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगली चीज केंद्रीय प्रशासन की बात करते हैं, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन को हम जरा यहां पर डिस्कस करते हैं। तो केंद्रीय प्रशासन में ये तो क्लियर है कि शासन का प्रमुख कौन होता था, राजा होता था। तो जितनी भी व्यवस्थाएं हैं भारत में वो राजतंत्रात्मक व्यवस्थाएं हैं, वो मोनार्कियल सिस्टम है, तो उसमें प्रमुख कौन होगा जी, राजा होगा। अगली चीज राजत्व का देवीयकरण, डिवाइन। तो बेसिकली यहां पर क्या था, मोनार्की के डिवाइन प्रिंसिपल को अपनाया गया। Sir divine principle of monarchy क्या होता है, राजत्व का देवीय सिद्धांत क्या होता है? देखो डिवाइन प्रिंसिपल ऑफ मोनार्की का सिद्धांत यही है कि राजा अपने आप को भगवान कह रहा है, वो कह रहा है कि मुझे भगवान ने यहां पर भेजा है, मुझे ईश्वर ने यहां पर भेजा हुआ है, इसी को हम बोल रहे हैं डिवाइन फिलोसफी। ओके, तो ये चीज आपको याद रखनी है। अगली चीज, गुप्त काल के जो प्रमुख मंत्री हैं उनमें एक नाम है कुमार आमात्य का, जो कि सबसे बड़ा प्रशासनिक अधिकारी होता था। दूसरा है महादंडनायक, जो कि युद्ध और न्याय का अधिकारी था। तीसरा है दंडपाशिक, पुलिस अधिकारी हुआ करता था। महासंधि विग्रह, जो विदेश मंत्री हुआ करता था, फॉरेन मिनिस्टर हुआ करता था। महाबल अधिकृत सेना का अधिकारी था ये। ओके, अग्रहारिक ये दान विभाग का सर्वोच्च अधिकारी था। देखो जहां से प्रश्न आएगा वो याद रखो। एक तो याद रखो यहां से महासंधि विग्रहक, और दूसरा यहां से याद रखो कुमार आमात्य। बस ये दो इंपॉर्टेंट है। कुमार आमत्य जो है वो हाईएस्ट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर है, और जो महासंधि विग्रहक है उसे आप याद रखना, he is a foreign minister, वह विदेश मंत्री है। ठीक है, वो कैसा मंत्री है? वह विदेश मंत्री है, he is a foreign minister. तो ये बातें यहां याद रखना। आगे बढ़ते हैं, केंद्रीय प्रशासन के बाद अगला टॉपिक है प्रांतीय प्रशासन का, अगला टॉपिक है प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन का। तो प्रांतीय प्रशासन को भुक्ति कहा जाता था। राज्यों को क्या कहा जाता था? राज्यों को भुक्ति कहा जाता था, भुक्ति, ओके। और राज्य का प्रमुख उपरिक होता था, और ये जो उपरिक है ये जनरली युवराज हुआ करते थे। देखिए जैसा हमने मौर्य काल में देखा था ना कि मौर्य काल में जो प्रांत हुआ करते थे, तो मौर्य काल में भी प्रांतों का प्रमुख कौन हुआ करता था? जनरली जो राजकुल के व्यक्ति हैं, जैसे कि राजा का बेटा हो गया, भतीजा हो गया, ऐसे लोग ही कौन हुआ करते थे? प्रांतों के प्रमुख हुआ करते थे। और मौर्य साम्राज्य में प्रांतों की संख्या पांच थी, लेकिन गुप्त काल में माना जाता है कि बहुत सारे प्रांत थे और इनकी संख्या नहीं बताई गई है। गुप्त काल में प्रांतों को भुक्ति कहा जा रहा है और इनके प्रशासक को उपरिक कहा जा रहा है। इनका जो प्रमुख है वो कौन है? उपरिक है। आगे बढ़ते हैं, एक नोट याद रखें कि गुप्त काल में कायस्थ नामक एक नए वर्ग का उदय हुआ, जिनका पहली बार उल्लेख याज्ञवल्क्य स्मृति में किया गया था और इनका कार्य लेखा जोखा होता था। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है मेरे दोस्त, ये प्रश्न आ चुका है, दोबारा भी आ सकता है। प्रश्न ऐसा बनेगा कि कायस्थ वर्ग की उत्पत्ति किसके शासनकाल में हुई, कायस्थ किसके टाइम पर आए, तो गुप्त काल में कायस्थ वर्ण पिक्चर में आएगा और कायस्थ जो है उनका पहली बार उल्लेख याज्ञवल्क्य स्मृति में किया गया था। तो याज्ञवल्क्य स्मृति में कायस्थ वर्ग का उल्लेख किया जाएगा जो लेखा जोखा का काम करेंगे। और लेखा जोखा का जो काम है, जो ऑडिटिंग का काम है, डॉक्यूमेंटेशन का काम है, ये पहले सिर्फ ब्राह्मण वर्ग के द्वारा किया जाता था, फिर धीरे-धीरे ये कायस्थ वर्ग के द्वारा किया जाने लगेगा। आगे बढ़ते हैं और अब हम गुप्त काल के समाज के बारे में बात करते हैं। गुप्त के टाइम में किस प्रकार की सोसाइटी थी, इस बारे में जरा हम बात करते हैं। तो देखिए, गुप्त काल में वर्ण व्यवस्था का प्रचलन था और वर्ण व्यवस्था जन्म आधारित हो चुकी थी। तो ये तो हम पहले ही जानते हैं, उत्तर वैदिक काल में ही हमने ये देख लिया था कि वर्ण व्यवस्था जन्म आधारित हो चुकी है। तो गुप्त काल में तो निश्चित तौर पर वर्ण व्यवस्था जन्म आधारित ही होगी, कर्म आधारित ये नहीं होगी दोस्तों। अगला, फाहियान ने चांडालों का उल्लेख किया था और एक प्रकार से छुआछूत की प्रथा देखने के लिए मिलती है, अनटचेबिलिटी की प्रैक्टिस देखने के लिए मिलती है। याद रखें, हर एक समुदाय के साथ ऐसा नहीं था, हर एक वर्ण के साथ ऐसा नहीं था, लेकिन जो चांडाल वर्ण था उनके साथ छुआछूत की प्रथा का उल्लेख फाहियान ने किया है। अगला, ब्राह्मणों को ग्राम दान किया जाता था। इंटरेस्टिंग है सर, ये इंटरेस्टिंग क्यों है? क्योंकि जब हमने सातवाहन के बारे में पढ़ा था तो सातवाहन शासक वो थे जिन्होंने ब्राह्मणों को भूमि दान देने की प्रथा शुरू की थी। और नानघाट अभिलेख याद होगा आपको, नानघाट याद आपको याद होगा, तो नानघाट अभिलेख में पहली बार यह कहा गया था कि ब्राह्मणों को भूमि दान की जा रही है, जो लैंड है वो डोनेट की जा रही है किसको? ब्राह्मण्स को। लेकिन गुप्त काल में ब्राह्मणों को गांव के गांव दान कर दिए गए, तो ग्राम दान की प्रैक्टिस देखने के लिए मिलती है। शूद्रों की स्थिति में सुधार हुआ और नारद स्मृति में पंद्रह प्रकार के दासों की सूची मिलती है। तो इसका मतलब ये है मेरे दोस्त कि गुप्त काल में दास प्रथा का प्रचलन था। गुप्त पीरियड में दास सिस्टम या स्लेवरी जो है वो प्रैक्टिस में लगातार की जा रही थी, ठीक है। और स्त्रियों की स्थिति की बात करें तो स्त्रियों को पुराण सुनने का अधिकार मिल गया था। पर्दा प्रथा, सती प्रथा और नियोग प्रथा, बाल विवाह, ये सारी चीजें चल रही थी। बाल विवाह हमने देख लिया, कनिष्क के समय से प्रारंभ हो गया था। स्त्रियों की दयनीय स्थिति थी, स्त्री को पुरुष निजी संपत्ति मानते थे और देवदासी प्रथा का प्रचलन यहां पर था। ये जो शब्द है ना, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट वर्ड है। ये अनफॉर्चुनेटली आज भी हमारे समाज में चल रहा है, अनफॉर्चुनेटली आज भी हमारे समाज में चल रहा है कि स्त्रियों को एक संपत्ति के रूप में उपयोग किया जाता है, एक प्रॉपर्टी के रूप में उपयोग किया जाता है। और ये सारी चीजें आपको देखने के लिए मिलेंगी, चाहे उनके शिक्षा की बात करें, उनको फ्रीडम, उनको पता है, हमारे सोचिए कि आज भी भारत में लड़कों को अधिकार है कि वो अपनी शादी जहां चाहे वहां कर सकते हैं, पर वही जब एक बात लड़की पर आती है तो ये सारे अधिकार उसके लिए कम हो जाते हैं, ठीक है। एक माँ बाप लड़कों से उतनी उम्मीद नहीं करता कि वो समाज में इज्जत की बात करेगा। लड़का शराब भी पी रहा है, सिगरेट भी पी रहा है, लेकिन लड़की पर बहुत पाबंदियां लगाई जाती हैं, उसे प्रॉपर्टी की तरह रखा जा रहा है, प्रॉपर्टी की तरह उसका इस्तेमाल किया जा रहा है। तो पुराने जमाने में जब सती का प्रचलन हुआ तो पुरुषों का यह मानना था कि अगर मैं मर जाऊं तो मेरे बाद तुरंत में जो मेरी पत्नी है वो भी मेरे साथ मर जाए। लेकिन अगर पत्नी मर जाए तो क्या पति मरता था? नहीं। पति दूसरी शादी कर सकता था, समाज में कोई पाबंदियां नहीं थी, लेकिन पत्नी के दोबारा विवाह करने पर भी आपत्तियां थी। तो शुरू से ही जो एक मानसिकता है, ये बहुत ही घटिया मानसिकता है जो अनफॉर्चुनेटली आज भी है और पूरी की पूरी सोसाइटी हमारी डबल स्टैंडर्ड पर चलती है, दोहरे आयामों पर चलती है। पुरुषों के लिए मानदंड अलग है, अगर एक पुरुष दूसरी शादी करे तो कभी भी उसके कैरेक्टर पर सवाल नहीं किया जाता, लेकिन अगर एक स्त्री बाहर बात भी कर ले चली जाए तो उसके कैरेक्टर पर हम क्वेश्चन करते हैं। ये सारी चीजें दिखाती हैं कि हमारे यहाँ आज भी समाज में स्त्रियों को संपत्ति के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है और ये चीज गुप्त साम्राज्य में देखने के लिए मिलेगी। तो गुप्त में स्त्रियों की स्थिति बेहतर नहीं थी, हालांकि उन्हें पुराण सुनने का अधिकार था, लेकिन पर्दा प्रथा, सती प्रथा, नियोग प्रथा, बाल विवाह, देवदासी प्रथा, स्त्री को संपत्ति मानना, ये सारी चीजें जो हैं वो गुप्त काल में प्रारंभ हो चुकी थी। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगला जो पॉइंट है, इसके बाद आज का टॉपिक खत्म हो गया। तो ये आपको हो गया सर ये <clears throat> okay. तो जैसा कि मैंने बताया, आज हमारी आखिरी क्लास है, आज हमारी लास्ट क्लास है ancient history की, प्राचीन भारतीय इतिहास की। कल से हम मध्यकालीन इतिहास पढ़ना शुरू करेंगे, मिडेवल इंडियन हिस्ट्री पढ़ना शुरू करेंगे। दोस्तों, पिछली क्लास में हमने काफ़ी सारे टॉपिक डिस्कस कर लिए थे, जैसे हमने मौर्य उत्तर काल के साम्राज्य, पोस्ट मौर्य पीरियड के जितनी भी डायनेस्टीज पढ़ी थी उनके बारे में हमने पढ़ लिया था। शुंग वंश, सातवाहन वंश, कण्व वंश, चेदी वंश। उसके बाद हमने ग्रीक आक्रमणकारियों को पढ़ा, हमने यवन आक्रमण को पढ़ा और यवन आक्रमण में हमने हिंद यूनानी शासक, इंडो ग्रीक रूलर्स के बारे में पढ़ा। उसके बाद हमने शकों के बारे में पढ़ा जिनको सीथियन कहा जा रहा है, पहलव जिनको पार्थियन कहा जा रहा है, और कुषाण वंश के बारे में हमने पढ़ा। इतना पढ़ने के बाद फिर हम गुप्त साम्राज्य पर आ गए थे। गुप्त डायनेस्टी को पढ़ना हमने शुरू किया था या गुप्त एम्पायर की बात करना हमने शुरू किया था। गुप्ता एम्पायर में लगभग सारी चीज़ों को हम पढ़ चुके थे। हमने सभी राजाओं को डिस्कस कर लिया था, चाहे वो श्रीगुप्त हों जो इसके संस्थापक हैं, चंद्रगुप्त प्रथम जो वास्तविक संस्थापक हैं, समुद्रगुप्त जिनको भारत का नेपोलियन कहा गया है, चंद्रगुप्त द्वितीय जिनके दरबार में नवरत्न रहा करते थे, कुमारगुप्त जिन्होंने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई, स्कंदगुप्त और आखिरी शासक थे विष्णुगुप्त। इनके बारे में सारी बातें हमने पढ़ ली थी। इसके बाद दोस्तों आपको याद होगा हमने गुप्त काल के प्रशासन के बारे में भी पढ़ लिया था, गुप्त एज के एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में भी पढ़ लिया था, साथ ही साथ हमने गुप्त काल की सामाजिक व्यवस्था को भी देख लिया था, उसके सोशल स्ट्रक्चर को भी देख लिया था। आज की जो हमारी क्लास होगी उसमें हम गुप्त काल की अर्थव्यवस्था, साहित्य, वास्तुकला, धर्म, गुप्ता एज का लिटरेचर, इकोनॉमी, वहां पर आर्किटेक्चर और रिलीजन, इन टॉपिक के बारे में बात करेंगे। फिर इसके बाद कुछ छोटे-छोटे टॉपिक बच जाते हैं, जैसे गुप्त साम्राज्य के बाद एक वर्धन साम्राज्य आता है जिसमें हर्षवर्धन शामिल है। उसके बाद इतिहास में छोटे-छोटे राजवंशों का उदय होता है, उन छोटे राजवंशों को हम पढ़ेंगे और प्राचीन भारत का इतिहास दोस्तों खत्म हो जाएगा। फिर कल की क्लास, कल हम रात में 10 बजे इसका एक पूरा टेस्ट भी लगा लेंगे, Complete Ancient History का टेस्ट कल रात 10 बजे होगा। आज रात 10 बजे जो टेस्ट है वो उसका टॉपिक मैंने डाल दिया है, मौर्य उत्तर काल से लेकर के पुष्यवर्धन या वर्धन साम्राज्य तक का टेस्ट रात में 10 बजे लिया जाएगा। चलिए टॉपिक को शुरू करते हैं और अगले टॉपिक की बात करते हैं। तो अगला जो हमारा टॉपिक है जो हमें डिस्कस करना है आज, तो यहां से डिस्कस करना है गुप्त काल की अर्थव्यवस्था। ये हमारा टॉपिक रहेगा, गुप्त एज की इकोनॉमी के बारे में हमें बात करना है। तो देखो एक बात याद रखना, प्राचीन काल में जितने भी शासन काल हुए, जितने भी बड़े-बड़े साम्राज्य हुए, सभी साम्राज्यों की आय का प्रमुख स्रोत, मेजर सोर्स ऑफ इकोनॉमी क्या था? भूमि कर हुआ करता था, लैंड रेवेन्यू हुआ करता था, वही आय का सबसे बड़ा स्रोत था। तो निश्चित तौर पे गुप्त साम्राज्य में भी आय का सबसे बड़ा स्रोत क्या होगा? भूमि कर ही होगा, लैंड रेवेन्यू ही होगा। अब कुछ बातें यहां पर देखिए। सबसे पहली चीज, भू राजस्व चूंकि सबसे बड़ा सोर्स है, लैंड रेवेन्यू सबसे बड़ा सोर्स है इनकम को आगे बढ़ाने का, तो ये एक बटे चार से लेकर के एक बटे छह भाग हुआ करता था। मतलब अगर टोटल प्रोडक्शन हम 100 माने तो 100 का वन बाय फोर लगभग 25% आ जाएगा और वन बाय सिक्स भी कुछ कुछ कंडीशन में हुआ करता था, विच इज लाइक रफली अगर हम कैलकुलेट करें तो शायद सिक्सटीन के आसपास जाएगा ना, 16% के आसपास चला जाएगा। तो ये भू राजस्व हुआ करता था। गुप्त काल में विष्ठि या बलात् श्रम आय का एक स्रोत माना जाता था। आर्थिक उपयोगिता के आधार पर भूमि को 5 भागों में बांटा गया था। कितने प्रकार की भूमि होती थी? तो 5 प्रकार की भूमि होती थी। 5 प्रकार का लैंड गुप्तन पीरियड में हुआ करता था। कौन-कौन से? क्षेत्र। क्षेत्र ऐसी भूमि को कहा जाता था जिस पर हम कृषि कर सकते हैं, ठीक है। वास्तु ऐसी भूमि को कहा जाता था जिस पर हम निवास कर सकते हैं। चारागाह ऐसी भूमि को कहा जाता था जिस पर पशुओं का चारा के लिए उपयोग किया जाता था। सिल जिसमें जुताई नहीं हो सकती, और आपहृत जो जंगली भूमि है उसे आपहृत कहा जाता था। अब देखो, अगर आप।